Good morning everyone. So welcome to the new mock test जो कि आपसे बिल्कुल एग्जाम से पहले लिया जा रहा है। और आज के जो Mock Test है इसके अंदर जो कट ऑफ रखी गई है वो 94.5 की है। फुल फ्लेज Mock Test आपका रहने वाला है और अभी तक आपने जो Mock Test दिए हैं उसमें अच्छा परफॉर्म किया है। कीप परफॉर्मिंग that way. अपने मार्क्स को ज़रूर यहाँ पर नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, लेकिन हाँ, एग्ज़ाम को शुरू करने से पहले आपको इंश्योर करना है कि आप अपना एक टारगेट सेट करें। कट ऑफ 94 की है, that's fine, but आपका अपना भी एक टारगेट होना चाहिए कि आप कितना यहाँ पर स्कोर करने वाले हैं और फिर कोशिश करिएगा अपने उस टारगेट को अचीव करने का। आपका जो नेक्स्ट Mock Test है वो संडे को सेम टाइम सेम चैनल पे मिलेगा आपको। सो एक टेस्ट आपका आज हो रहा है, सेम टाइम पर एक टेस्ट आपका कल होगा। But at the same time all India free mock test जो है वो भी आपको कल अवेलेबल हो जाएगा exam dot netmock dot com के ऊपर, तो उसे भी अटेम्प्ट करेगा। हम टारगेट करके चल रहे हैं कि पर वीक आपके 3 Mock Test कराए जाएं ताकि जब तक अक्टूबर टेंथ आता है आपकी तैयारी अच्छे से हो जाए। किन लोगों को ये Mock Test देने चाहिए? जो लोग इस साल एग्जाम देने जा रहे हैं उनको तो देना ही है। 2022 के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी इस एग्जाम को दे सकते हैं अगर उनको लगता है कि कुछ हद तक उनकी तैयारी हुई है, कुछ बेसिक आइडिया उनको है, क्योंकि यहाँ पर उनको एक आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एग्जाम में उनसे क्या एक्सपेक्ट किया जाता है। So all the best, attempt करिए अच्छे से और अच्छा स्कोर करके नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा।
चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन के ऊपर। The first question talks about fly ash. Fly ash can be used in which of the following activities. आपको बताना है कौन सा इसमें से इसका एक एप्लीकेशन एरिया है। Why this question? Because UPSC जो है वो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछता है। तो क्या पीपीसी के मैन्युफैक्चरिंग में इसका यूज़ किया जा सकता है, रोड कंस्ट्रक्शन के अंदर और सॉइल के अंदर एसिडिटी को कम करने के लिए क्या इसका इस्तेमाल किया जा सकता है? ये टाइम पीरियड आपका शुरू हो गया है 10 सेकंड का, तो कोशिश करें 10 सेकंड के अंदर आप यहाँ पर आंसर करने की, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने अभी एक एडवाइजरी जारी करी है अकॉर्डिंग टू विच जो पावर प्लांट्स होंगे जहां पर फ्लाई ऐश प्रोड्यूस होती है वो यहां पर फ्लाई ऐश को एंड यूजर तक पहुंचाएंगे through a transparent bidding process. तो यहाँ पे क्या होगा, एक ट्रांसपेरेंट बिडिंग प्रोसेस जो है इसका इस्तेमाल किया जाएगा और उसके थ्रू जहां पर भी फ्लाई ऐश की जरूरत होती है उन लोगों को, उन यूजर्स को ये पहुंचाई जाएगी। इसका इस्तेमाल सीमेंट के मैन्युफैक्चर करने में किया जाता है, बिल्कुल ठीक है। रोड को बनाने में, रोड कंस्ट्रक्शन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है और साथ ही साथ सॉइल के अंदर एसिडिटी को कम करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये तो हो गया इसके एप्लीकेशन एरिया। फ्लाई ऐश आखिर होता क्या है? Fly ash is basically nothing but a fine grey powder. Grey colour का एक पाउडर लाइक सब्सटेंस होता है, ठीक है, और कलर भी यहाँ पर पूछा जा सकता है। So it is nothing but the fine grey powder. और ये जब हम कोल फायर्ड पावर स्टेशंस होते हैं जहां पर पावर जनरेशन कोल की सहायता से किया जाता है, बाय प्रोडक्ट के तौर पर। बाय प्रोडक्ट क्या होता है? जब कोई चीज किसी दूसरी चीज को आप प्रोड्यूस कर रहे हैं लेकिन इंसिडेंशियली वो एक और चीज को ही प्रोड्यूस करता है। फॉर एग्जाम्पल आप शुगर केन से क्या करते हैं, शुगर केन से आप शुगर प्रोड्यूस करते हैं।
लेकिन एज ए बाय प्रोडक्ट आपको मोलेसेस भी मिल जाता है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दूं, यहाँ पर आप कर रहे हैं यूपीएससी की तैयारी और यूपीएससी की तैयारी करते करते यूपीएससी तो क्रैक हुआ, लेकिन आप दूसरे एग्जाम भी दे रहे थे, आपका पीसीएस भी क्रैक हो गया, बैंकिंग भी क्रैक हो गया और एसएससी भी क्रैक हो गया। तो ये क्या है, ये बाय प्रोडक्ट्स, ठीक है। इसकी तैयारी आप नहीं कर रहे थे, ये सोच के तैयारी नहीं कर रहे थे, लेकिन साथ में ये एग्जाम भी क्रैक हो गए। बहुत बार आपने देखा भी होगा अपने सीनियर्स के साथ, अपने साथ भी, कि ये चीजें हो जाती, ठीक है। So this is the by product. It consist primarily of क्या क्या होता है इसके अंदर, oxide of silicon, aluminium, iron, calcium, ये सब चीजें पाई जाती है। कुछ इसके अंदर टॉक्सिक केमिकल जैसे कि लेड, आर्सेनिक और कैडमियम जो है वो भी पाए जाते हैं, ठीक है। जो इसका यूसेज है वो मैंने आपको बता दिया है। तो इन सब एरियाज में इसका इस्तेमाल किया जाता है। करेक्ट आंसर जो है आपका डी हो जाएगा। चलिए यहां से फ्लाई ऐश से आगे बढ़ते हुए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, जो कि पेटेंट लॉस को लेकर है। पूछा कि पेटेंट लॉस को लेकर बताएं करेक्ट क्या है, क्या सही है। India's patent law operate under the first to file principle. इसमें फर्स्ट टू फाइल प्रिंसिपल का इस्तेमाल किया जाता है और पेटेंट्स जो है वो 20 साल तक वैलिडिटी इसकी रहती है। तो मतलब यहाँ पर जो टाइम पीरियड है वो 20 साल का दिया जाता है। अभी रिसेंटली सेंटर ने पेटेंट अमेंडमेंट रूल्स 2021 को लेकर आए हैं सेंटर गवर्नमेंट, और यहाँ पर कहा गया है कि इनोवेशन और क्रिएटिविटी को बढ़ावा दिया गया है एजुकेशन सेक्टर के अंदर, और पेटेंट को फाइल करने की जो फीस होती थी उसे 80% तक रिड्यूस कर दिया गया है एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के लिए और इवन स्टार्टअप्स के लिए भी। यहाँ पर बात करी जाए तो yes, first to file principle को इसमें इस्तेमाल किया जाता है। फर्स्ट टू फाइल प्रिंसिपल होता है कि मान लीजिए जैसे हमारे एक सब्सक्राइबर हैं जिनका नाम है मुकेश, और मान लीजिए दिस अनदर सब्सक्राइबर जिनका नाम है विजय। फॉर एग्जाम्पल दोनों ही एक पर्टिकुलर चीज के लिए पेटेंट को फाइल करते हैं, तो यहाँ पर मुकेश ने भी फाइल किया और उसी चीज के लिए विजय ने भी फाइल किया, लेकिन यहाँ पर राइट उसी को मिलेगा जो पहले आएगा। तो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व कह लीजिए आप इसको, या फर्स्ट टू फाइल प्रिंसिपल कह लीजिए। तो यहाँ पर इसको, इस प्रिंसिपल को, इस सिद्धांत को फॉलो किया जाता है, ठीक है। इंडिया का जो पेटेंट एक्ट है 1970 का, ये फॉलो किया जाता है। 2003 के अंदर पेटेंट रूल्स जो थे इनको चेंज किया गया, जैसे कि अब 2021 के अंदर किया गया। तो टाइम एंड अगेन जो रूल्स होते हैं उनको बदला जाता है जब भी रिक्वायरमेंट होती है। पेटेंट्स जो हैं 20 साल के लिए वैलिड होते हैं from the date of filing the application, subject to annual renewal fee. तो हर साल इसके अंदर रिन्यूअल फी जो है वो भी देनी पड़ती है। इंडिया के जो पेटेंट लॉ है वो फर्स्ट फाइल प्रिंसिपल के ऊपर फॉलो करते हैं। तो 20 साल का कार्यकाल यहाँ पे कहें कि टेन्योर होता है, टाइम पीरियड होता है, जिसको कि आपको हर साल रिन्यू कराना पड़ता है। चलिए ये तो हो गई पेटेंट की बात, जहां पर हमने कहा कि पेटेंट का जो टाइम पीरियड है वो 20 साल का है। जीआई टैग जब देते हैं किसी प्रोडक्ट को, क्या मुझे कोई कमेंट सेक्शन बता सकता है, क्योंकि ये चीज़ हमने बहुत बार डिस्कस करी है। सो लेट्स चेक कि आप याद कर पा रहे हैं, चीज़ों को नहीं कर पा रहे हैं, रख पा रहे हैं या नहीं रख पा रहे हैं। जीआई टैग कितने साल के लिए दिया जाता है ये कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हुए चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, जो कि लाईफाई को लेकर है, technology, science and technology section से। तो लाईफाई वाईफाई टेक्नोलॉजी को लेकर आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही है।
LiFi has less interference issues in data transmission as compare to WiFi. तो लाईफाई के अंदर इंटरफेरेंस कम होती है, वाईफाई रेडियो वेव्स को यूज करता है, whereas LiFi uses visible light to transmit data. और ये लाईफाई किसको यूज करता है वो भी यहाँ पर बताया, लाइट को। तो सोचिए इसके बारे में क्या आंसर होगा। मैं एक बार आपका टाइम पीरियड जो है शुरू कर देता हूँ 10 सेकंड का, फिर हम डिस्कस करेंगे क्या लाईफाई के अंदर कम इंटरफेरेंस होती है, ज्यादा इंटरफेरेंस होती है, आपको बताना है। न्यूज में क्यों था? क्योंकि इंडिया ने हाईएस्ट एल्टीट्यूड इंस्टीट्यूट जो लद्दाख के अंदर है वहां पर लाईफाई नेटवर्क को इंट्रोड्यूस किया। क्यों? क्योंकि उतनी ऊंचाई के ऊपर जो वाईफाई है उसमें इंटरफेरेंस काफी ज्यादा होती है, तो उसे यूज नहीं किया जा सकता था। इवन ऑप्टिकल फाइबर का इस्तेमाल करना भी उतनी ज्यादा हाइट के ऊपर मुश्किल होता है, ऐसी टेरेन के अंदर जहां पर लद्दाख लोकेट करता है मुश्किल हो जाता है। तो इसी वजह से लाईफाई जिसमें लेस इंटरफेरेंस होती है उस डिवाइस को इस्तेमाल किया गया, उस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया गया है। और वाईफाई जो है वो तो रेडियो वेव्स की सिद्धांत पे काम करता है, लेकिन ये प्रिंसिपल हायर एल्टीट्यूड में लद्दाख रीजन, जैन के रीजन में काम नहीं करता, क्योंकि वहां पर बहुत ज्यादा रेडियो वेव्स का इस्तेमाल होता है और इंटरफेरेंस इसी वजह से काफी ज्यादा होती है। लाईफाई जैसे वाईफाई आपका होता है वायरलेस फिडेलिटी इसे कहा जाता है फुल फॉर्म, इसी तरीके से लाईफाई को कहा जाता है लाइट फिडेलिटी। ये भी एक वायरलेस कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी ही है, लेकिन इसके अंदर रेडियो वेव्स की जगह पे किसका इस्तेमाल किया जाता है? लाइट वेव्स का। जैसे हम रेडियो वेव्स का इस्तेमाल वाईफाई में करते हैं, यहाँ पर लाइट का इस्तेमाल करते हैं। जो वाईफाई है वो रेडियो वेव्स का, लाईफाई लाइट का, ताकि जो डेटा है उसको ट्रांसमिट किया जा सके। लाईफाई को ज्यादा रिलायबल माना जाता है और यहाँ पे इंटरफेरेंस ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल इसके अंदर होता है। ये ज्यादा सिक्योर भी होता है कंपेयर टू वाईफाई। दोनों स्टेटमेंट्स ठीक होने की वजह से आंसर आपका क्या हो जाएगा? C will be the correct answer. चलिए वाईफाई लाईफाई के बारे में आइडिया होना चाहिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ के ऊपर, जो कि अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट को लेकर पूछना है। बताएं कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। Earth observation satellites are only placed in geostationary orbit. इन्हें जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में ही रखा जाता है। और जियोफेन जो है एक कॉन्स्टेलेशन है किसका? अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट का, जो कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी को बिलोंग करता है। 10 सेकंड का टाइम मैंने शुरू कर दिया है आपका। अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स जो है उनकी इंपॉर्टेंस बढ़ती जा रही है और इवन इंडिया के लिए तो उनकी इंपॉर्टेंस और भी ज्यादा है, क्योंकि हमारे नेबर जो है वो काफी नेगेटिव है। For example Pakistan is there, China is there. तो यहाँ पर उनके द्वारा जो प्रोड्यूस करे गए चैलेंजेस हैं उनको टैकल करने के लिए स्पेस सेक्टर में हमारी पकड़ अच्छी होनी चाहिए और इसके लिए अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जो है वो हमारे पास होनी चाहिए। अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जो है वो आपकी इमेजरी इंटेलिजेंस, जिसको कि शॉर्ट में कहा जाता है आई मिंट, इम मतलब इमेज, I N T मतलब intelligence, image intelligence, photo reconnaissance, S A R synthetic aperture radar, electro optical functioning, इन सब चीजों की जरूरत पड़ेगी इंडिया को। ठीक है, तो यहां पर इसी को लेकर ही काम जो है वो किया जा रहा है। अगर हम बात करें स्टेटमेंट्स की, जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स होती हैं ये जियो स्टेशनरी ऑर्बिट के अंदर भी रखी जा सकती है, लेकिन सन सिंक्रोनस ऑर्बिट के अंदर भी रखी जा सकती है। और वैसे भी ओनली दिया था तो आपको समझ में आ जाना चाहिए था कि 80% पॉसिबिलिटी है कि स्टेटमेंट गलत होगी, तो ये स्टेटमेंट तो आपकी गलत हो जाती है। अगर हम बात करें जियोफेन की, तो चाइना ऑपरेट करता है जियोफेन सीरीज ऑफ कॉन्स्टलेशन जो कि अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, और इसको काउंटर करने के लिए इंडिया जो है उसके पास भी इस तरीके का एक सिस्टम होना चाहिए। ठीक है, तो ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी का नहीं है, किसका है? चाइना का। दोनों स्टेटमेंट गलत है, आपसे पूछा था करेक्ट कौन से, तो करेक्ट इसमें से एक भी नहीं है। So answer will be D. चलिए चलते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को देखते हैं। Consider the following statement with reference to scheme of development of infrastructure judiciary facilities. तो यहां पर जुडिशरी के लिए फैसिलिटीज को लेकर पूछा है कि बताएं करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। 10 सेकंड का टाइम शुरू कर देता हूं। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने प्रपोज किया है नेशनल जुडिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर कॉर्पोरेशन, ताकि जुडिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ट्रायल कोर्ट्स के अंदर लेकर आया जा सके। नाउ यहाँ पर पहली जो स्टेटमेंट है, it was launch during the twelfth five year plan 2012 से 17। पहली बात तो ये चीज ध्यान रखिएगा, इसे 1993 में लॉन्च किया गया था और रिसेंटली अभी इसे 2026 तक एक्सटेंड किया गया, इसी वजह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Now to develop judicial infrastructure funds जो है उनकी जरूरत पड़ेगी, और ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के अंतर्गत आती है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम वो स्कीम होती है जिसके अंदर दोनों लोग पैसा दे रहे होते हैं, सेंटर भी उस चीज को स्पॉन्सर कर रहा होता है, स्टेट भी उस चीज को स्पॉन्सर कर रहा होता है। लेकिन बहुत बार देखें जुडिशरी के एरिया के अंदर स्टेट जो है वो ज्यादा पैसा अलग से नहीं दे पाते हैं, तो ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम नहीं है, it is a centrally sponsored scheme. Answer क्या हो जाएगा? D will be the correct answer. चलिए चलते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, और नेक्स्ट टॉपिक जो है आपका क्वेश्चन नंबर 6, उस पर जाने से पहले जो लोग 2022 के लिए तैयारी कर रहे हैं मिशन यूपीएससी 2022 जो एक 500 डेज का प्रोग्राम है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको बताया है कि क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड हैं। इसके अलावा जो चीज़ें इसमें नहीं थी वो भी अब ऐड करी जा रही हैं, जैसे कि वर्ल्ड हिस्ट्री को इसमें ऐड किया जाएगा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी सेक्शन को भी इसमें ऐड किया जाएगा, और वेरियस एरियाज जो अभी तक ऐड नहीं किए गए थे वो भी इसमें अवेलेबल रहने वाले हैं। So it is one stop solution for you. अगर आप अपना 100% देने के लिए तैयार हैं इस कोर्स के लिए, then you can join it. लेकिन आप डेली बेसिस पे जो आपको असाइनमेंट्स होते हैं वो करने पड़ेंगे, उसके बाद जो है आपकी तैयारी अच्छी से होगी, because we have covered the NCERTs, we have covered the standard books जो आपका मटेरियल है, और डेली बेसिस पे MCQ प्रैक्टिस जो वो भी होती है। शेड्यूल इनबिल्ट इसमें रहता है तो उसमें भी परेशानी नहीं होती है। तो आप इसको exam dot netmock dot com पर जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 6, जो कि प्रसाद स्कीम को लेकर है। पूछा गया प्रसाद स्कीम को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका यहाँ पर सही है। ये एम करता है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, किस चीज के लिए? पिलग्रिमेज के लिए, यात्राओं के लिए, जो आपकी तीर्थ यात्राएं होती हैं, हेरिटेज साइट्स के लिए हो सकता है। It is centrally sponsored scheme implemented by union ministry of tourism. तो टूरिज्म मिनिस्ट्री के द्वारा इसे लेकर आया गया है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सोचिए इसके बारे में क्या आंसर होगा, क्योंकि रिसेंटली एक मंत्रालय जो है उन्होंने फाउंडेशन स्टोन रखा है for the development of Parshuram Kund.
परशुराम कुंड कहां पर रखा गया? अरुणाचल प्रदेश के अंदर, और ये जो आपकी प्रसाद स्कीम है उसके अंतर्गत ही रखा गया। परशुराम कुंड कहां पर रखा गया? अरुणाचल प्रदेश। कई बार डायरेक्टली ये क्वेश्चन भी आ सकता है। स्टेटमेंट वन आपकी करेक्ट हो जाती है क्योंकि national mission on pilgrimage rejuvenation spiritual heritage augmentation drive, जिसकी फुल फॉर्म है प्रसाद की, ठीक है। So national mission on pilgrimage pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive, इसे लॉन्च किया गया था 2014-15 के अंदर, और विजन यही था कि कैसे इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाए, किस चीज के लिए, पिलग्रिमेजेस के लिए, हेरिटेज टूरिज्म के लिए, और टूरिज्म मिनिस्ट्री के द्वारा ही इसे लेकर आया गया है। और ये हमारी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम नहीं है, it's a central sector scheme. तो यहाँ पर पहली जो स्टेटमेंट है वो तो ठीक हो जाती है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है। यहाँ पे यूनियन मिनिस्टर टूरिज्म भी ठीक हो जाता है, लेकिन सिर्फ इस एक शब्द की वजह से स्पॉन्सर्ड ये गलत हो जाता है क्योंकि it's a central sector scheme, मतलब पूरा सेक्टर ही सेंटर का है, मींस पूरा पैसा ही सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? A will be the correct answer. चलिए तो ध्यान रखिएगा प्रसाद स्कीम के बारे में भी। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर जो कि जी फोर ग्रुपिंग को लेकर है। पूछ रहे बताएं इसमें से कौन कौन सी जी फोर की कंट्रीज हैं। मैं आपका टाइम पीरियड शुरू कर देता हूँ। जी फोर कंट्रीज जो है, अगर आपको पता चल जाए कि वो किस चीज के लिए आवाज उठा रही है तो ये बताना मुश्किल नहीं होगा कि इसमें कौन कौन सी कंट्रीज होगी। जैसे कि जी फोर कंट्रीज कह रही है कि यूएनएससी के अंदर रिफॉर्म चाहिए। यूएनएससी के अंदर रिफॉर्म की डिमांड वही कंट्री करेगी जो यूएनएससी के अंदर परमानेंट मेंबर नहीं है। तो इसमें से कौन कौन सी यूएनएससी के अंदर परमानेंट मेंबर नहीं है बताएं? वन थ्री फोर। तो यही लोग आवाज उठाएंगे तो करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर भी वन थ्री फोर होगा, क्योंकि चाइना तो ऑलरेडी इसके अंदर परमानेंट मेंबर है और चाइना चाहती है कि ना ही जापान की एंट्री हो, ना ही इंडिया की एंट्री हो, ना ही ब्राजील की एंट्री हो, ना ही किसी और कंट्री की एंट्री हो। इसी वजह से जी फोर ग्रुपिंग बनाई गई थी जिसमें इंडिया, ब्राजील, जापान तो थे ही, साथ में जर्मनी भी था इसमें, जिसमें कहा गया कि अब यूएनएससी को रिफॉर्म करने की जरूरत है, परमानेंट मेंबर्स काफी टाइम से परमानेंट बने हुए हैं, उनको यहाँ पर चेंज करने की जरूरत है। यूएनएससी को 2005 में बनाया गया था, ये ध्यान भी रखिएगा। चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन से आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं जो कि बॉक्साइट को लेकर है। पूछ रहा है बॉक्साइट को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है, कौन सा कथन आपका गलत है। पहली स्टेटमेंट कहती है bauxite are the world's primary source of magnesium. Magnesium का ये प्राइमरी सोर्स है, हो सकता है। India is the largest producer of bauxite, ये भी हो सकता है। और उड़ीसा जो है इंडिया के अंदर एक लीडिंग बॉक्साइट का प्रोड्यूसर है। सोचिए क्या आंसर होगा। लोकल और एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट जो है वो यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं अगेंस्ट द बॉक्साइट माइनिंग जो कि माली हिल कोरापुट के अंदर करी जा रही है, उड़ीसा के अंदर। कोरापुट कहाँ है? उड़ीसा के अंदर। तो इसका प्रोटेस्ट काफी सारे एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट कर रहे हैं जिसकी वजह से ये न्यूज में था। बॉक्साइट जो है it is a rock formed from a reddish clay material जिसको कि लेटराइट सॉइल कहा जाता है, और मोस्ट कॉमनली आपको ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन में मिल जाएगी।
बॉक्साइट और जो है दुनिया के प्राइमरी सोर्स है एल्यूमिनियम के लिए, ना कि मैग्नीशियम के लिए, तो पहली स्टेटमेंट गलत हो जाती है, ध्यान रखिएगा। Bauxite ore is the world's primary source of aluminum. It is primarily comprised of aluminum oxide इसमें मिल जाएंगे, सिलिका, आयरन ऑक्साइड, टाइटेनियम मिल जाएगा, ध्यान रखिएगा। और अगर हम इंडिया की रैंकिंग की बात करते हैं, India is ranked fourth in the world in terms of bauxite reserve. तो हम दुनिया के पहले नहीं है, चौथे नंबर पे है, ध्यान रखिएगा। हमसे पहले भी काफी सारी कंट्रीज हैं जो हमसे ज्यादा बॉक्साइट जो है प्रोड्यूस करती है, ठीक है। तो India is ranked fourth in the world in terms of reserve. Reserve के मामले में हम चौथे नंबर पे हैं और प्रोडक्शन के मामले में हम पांचवें नंबर पे हैं, ठीक है। ये चीज ध्यान रखिएगा। सबसे बड़ा कौन सा है प्रोडक्शन के अंदर? ऑस्ट्रेलिया, ना कि इंडिया। बट हाँ, इंडिया के अंदर रिजर्व जो है वो सबसे ज्यादा आपको उड़ीसा में मिलेंगे। तो आंसर क्या होगा? बी। नो, ध्यान से अगर, अगर आपने बी आंसर दिया ये समझ के करेक्ट थ्री है तो मैं बी ही आंसर करूंगा, तो माइनस टू अपने आप को दे दीजिएगा मार्क्स। क्यों? क्योंकि गलत यहाँ पर बताना है और आपने अगर क्वेश्चन को नहीं समझा तो उसकी पेनल्टी है माइनस टू। कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा किस किस को माइनस टू मिला है या किस किस ने इसे मिसरीड किया है। यहाँ पे आपको इनकरेक्ट बताना था तो पहली दो स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, तो आंसर क्या हो जाएगा? A will be the correct answer. चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हुए चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन को देखते हैं जो कि डोंग के बारे में रिसेंटली न्यूज में देखा गया है। ये किस स्टेट का वाटर मैनेजमेंट सिस्टम है? दस सेकंड मैंने आपके शुरू कर दिए हैं। Local communities managed to sustain their water supply using indigenous system. Dong जो है एक इंडिजिनस सिस्टम है एक पर्टिकुलर लोकेशन का, तो यहाँ पर लोकल कम्युनिटीज ने इसका इस्तेमाल करते हुए काफी ज्यादा पानी जो है उसको सस्टेनेबल तरीके से यूज किया है और ये पाया जाता है आपका असम के अंदर। ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। डोंग जो है एक decade old traditional water management system है जो कि बोडो कम्युनिटी इस्तेमाल करती है, ठीक है, रूरल आसाम के अंदर, और यहाँ पे वाटर को विलेजेस के अंदर चैनलाइज किया जाता है। ये जो स्ट्रक्चर्स हैं they are popular on the Pagladia river, जो कि इंडो भूटान बॉर्डर जो कि आसाम के साथ लगता है वहां पर आपको मिलेगा। चलिए तो क्वेश्चन नंबर नाइन से आगे बढ़ते हुए चलते हैं लास्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि लोहित रिवर को लेकर है। पूछा गया लोहित नदी के बारे में बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। ये जो है अरुणाचल प्रदेश में आपको मिल जाएगी, लेकिन ओरिजिनेट कहाँ होती है? आसाम के अंदर हो सकता है। ये ब्रह्मपुत्र की एक ट्रिब्यूटरी है, मतलब इसका पानी जो है वो ब्रह्मपुत्र के अंदर इवेंचुअली चला जाता है। सोचिए इसके बारे में क्या आंसर होगा, फिर करते हैं डिस्कशन। कहाँ की रिवर है, कहाँ से बहती है, ये आपको बताना है। तो अगर आपको मैं बताऊं लोहित रिवर जो है ये ओरिजिनेट होती है तिब्बत से, ठीक है, तो आसाम इज इनकरेक्ट। तिब्बत से ये ओरिजिनेट होती है और जैसे ही आपने इस चीज को बता दिया होता तो यूजिंग द एलिमिनेशन मेथड आप सबसे पहले ऐसे ऑप्शंस को एलिमिनेट करते हैं जहां पर थ्री दिया, तो थ्री यहाँ दिया है, ये तो गलत हो गया क्योंकि थ्री तो आंसर में हो ही नहीं सकता, आपको करेक्ट बताना है।
थ्री यहाँ दिया है उसको भी आपने एलिमिनेट कर दिया, और थ्री ऑल ऑफ द अबव में भी होते तो इसको एलिमिनेट कर दिया। बाय डिफॉल्ट आपका आंसर हो गया ए। और यूपीएससी के अंदर आपको काफी सारे ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जहां पर एक क्रूशियल स्टेटमेंट तो आपने एलिमिनेट कर दिया, बाकी स्टेटमेंट्स के बारे में आपको नॉलेज है या नहीं है कि वो ब्रह्मपुत्रा में जाती है, किसी और नदी में जाती है, क्या वो अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है नहीं पाई जाती, आप सीधा ही आंसर को मार्क कर सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखिएगा, एलिमिनेशन मेथड को जरूर यूज करिएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि यहाँ तिब्बत से निकलती हुई ये आपकी अरुणाचल से होती हुई असम में जाती है और फाइनली ब्रह्मपुत्र के अंदर अपने पानी को रिलीज कर देती है। ब्लैक बक्स को लेकर पूछे बताएं करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, तो जो टॉपिक है आप उसको अंडरलाइन करें और जो चीज़ पूछी गई है करेक्ट या इनकरेक्ट उसको आप सर्कल में डालें। तो कहा है it is categorise as critically endangered species, तो ये आईयूसीएन के हिसाब से क्रिटिकल एंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है और ये हरियाणा पंजाब का स्टेट एनिमल भी है। मैं आपका जो दस सेकंड का टाइम पीरियड है वो शुरू कर देता हूँ यहाँ पर, आप सोचिए इसके बारे में, क्योंकि अभी रिसेंटली न्यूज़ में था एक बिहार, बिहार जो है वो प्लान कर रहा है एक कंजर्वेशन ड्राइव को लॉन्च करने की जो ब्लैक बक है उनको बचाने के लिए। ठीक है, तो जो स्टेट ऑफ बिहार है वहां पर ये ड्राइव शुरू करी जा रही है, इस वजह से ये न्यूज़ में था। लेकिन हाँ, ये बात तो बिल्कुल ठीक है कि हरियाणा, पंजाब एंड इवन आंध्र प्रदेश का भी ये एक स्टेट एनिमल है। तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है। लेकिन पहली स्टेटमेंट की बात करें तो आईयूसीएन के हिसाब से अगर बात करी जाए ब्लैक बक जो है इसे लीस्ट कंसर्न कैटेगरी के अंदर रखा गया है। ठीक है, तो पहली स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है, आंसर क्या हो जाएगा, B will be the correct answer. Grassy plains में ये रहना पसंद करते हैं, जो लाइट फॉरेस्ट एरियाज होते हैं, ज़्यादा घने फॉरेस्ट में नहीं रहते हैं, डेंसली जो डेंस फॉरेस्ट होते हैं वहाँ पर नहीं रहते हैं, जहाँ पर पेरिनियल वाटर सोर्सेज अवेलेबल हो, लाइटली फॉरेस्टेड एरियाज हैं, ग्रासलैंड वाले रीजन्स हैं, वहाँ पर रहना पसंद करते हैं। और शेड्यूल वन में आते हैं ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के हिसाब से, ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, B will be the correct answer. चलते हैं यहाँ से ब्लैक बक से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट टॉपिक को देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा जो है इंडियन फिशरी सेक्टर को लेकर है। पूछा कि इंडियन फिशरी सेक्टर को लेकर बताएं करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, कौन सा कथन यहाँ पर आपका सही हो जाता है। India is the world's biggest fish producer and exporter, दुनिया का सबसे बड़ा बिगेस्ट फिश प्रोड्यूसर है और एक्सपोर्टर भी है कौन, Bharat. Fisherman are also eligible to avail short term credit through Kisan credit card. तो फिशरमैन जो है वो एलिजिबल है किस चीज के लिए, शॉर्ट टर्म क्रेडिट लेने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड के थ्रू। तो दस सेकंड का जो टाइम है मैं शुरू कर देता हूं यहाँ पर, आप सोचिए इसके बारे में। एक रिपोर्ट आई है अभी environmental performance of blue food के द्वारा, जिसे पब्लिश किया गया है और ब्लू फूड असेसमेंट के तौर पे इसे लेकर आया गया है as a part of BFA. जो ब्लू फूड असेसमेंट है, ब्लू फूड कौन सा होता है, जो मरीन सेक्टर का फूड होता है, उसको लेकर रिपोर्ट जो है वो यहाँ पर लाई गई थी। इंडिया जो है, भारत की अगर आप कोस्ट लाइन देखेंगे it is 7516 square kilometre रादर इसको किलोमीटर कहना ज्यादा सही रहेगा, बिकॉज यहाँ पर हम किसकी बात करें, हम लेंथ की बात करें, ठीक है, हम एरिया की बात नहीं कर रहे हैं। तो 7516 किलोमीटर जो है हमारी यहाँ पर कोस्ट लाइन है, काफी बड़ी कोस्ट लाइन है इंडिया के पास, जो हमारे लिए एडवांटेजियस एक लोकेशन भी और स्ट्रेटेजिक लोकेशन के तौर पे भी हमारे लिए काफ़ी हमें हेल्प करती है। और इसकी वजह से जो कोस्टल रीजन है यहाँ पे फिश प्रोडक्शन जो है, फिश कैचिंग जो है वो भी ज़्यादा होता है। India is the second biggest aquaculture and fish producer, तो दुनिया में दूसरे नंबर पे है। और अगर हम एक्सपोर्ट की बात करते हैं तो we are the fourth biggest sea food exporter, तो पहले नहीं है, दूसरा और चौथा स्थान है हमारा यहाँ पर एक्वाकल्चर के अंदर और एक्सपोर्ट के अंदर। अगर बात करी जाए फिशरमैन को लेकर, यहाँ पर पहली स्टेटमेंट तो आपकी इनकरेक्ट होगी, लेकिन जो सेकंड स्टेटमेंट आपकी है, इंडिया अलाउ करता है 100% एफडीआई इन एक्वाकल्चर ऑटोमेटिक रूट के थ्रू, मतलब सरकार का इंटरफेरेंस नहीं रहता है, एफडीआई 100% इसमें आ सकती है। और गवर्नमेंट ने यहाँ पर जो किसान क्रेडिट कार्ड है इसकी फैसिलिटी भी यहाँ पर दी हुई है। तो सेकंड स्टेटमेंट ठीक होने की वजह से आंसर क्या हो जाएगा, B will be the correct answer. ध्यान रखिएगा। चलते हैं यहाँ से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पॉलिटिकल पार्टीज को लेकर है, पूछा जा रहा है पॉलिटिकल पार्टीज को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। पहली स्टेटमेंट कहती है इनकम टैक्स एक्ट 1961 का जो है वो क्या करता है, वो टैक्स एग्जम्पशन देता है पॉलिटिकल पार्टीज को for income by way of voluntary contribution, जो भी कंट्रीब्यूशन मिलता है वहां पर टैक्स एग्जम्पशन उनको मिलता है, हो सकता है। Under the representation of people act 1951 का आरपीए 1951 जो है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास पावर है to D register political parties जो कि इनएक्टिव रहती है। 10 सेकंड में शुरू कर देता हूं आपके, सोचिए इसके बारे में क्या आंसर होगा। आप जानते हैं काफी सारी पॉलिटिकल पार्टीज सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज इस वजह से बनती है ताकि उनको टैक्स एग्जम्पशन मिल सके। तो आपको पहली स्टेटमेंट को लेकर हिंट मिल चुका है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है उसके पास पार्टीज को रजिस्टर करने की पावर तो है, लेकिन डी रजिस्टर करने की पावर उसके पास नहीं है, ठीक है। और इसी वजह से जब भी किसी पार्टी को डी रजिस्टर करना होता है वो यहाँ पर किसी एक पर्टिकुलर बॉडी को, जिसके बारे में आप, आपको बताने वाला हूं, उनको एक लिस्ट भेजते हैं, ठीक है। रिकमेंडेटरी लिस्ट जो है, प्रपोजल जो है वो भेजा जाता है, और वो भेजा जाता है किसको, लॉ मिनिस्ट्री को, ठीक है। तो लॉ मिनिस्ट्री के हाथ में ये चीज रहती है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया सिर्फ रजिस्टर कर सकता है। तो यस, एग्जम्पशन के लिए, टैक्स एग्जम्पशन के लिए बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज बनती हैं। सेक्शन 13 ए जो है इनकम टैक्स एक्ट 1961 का, वो टैक्स एग्जम्पशन जो है वो प्रोवाइड करता है रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी को for income from house property, income by way of voluntary contribution, income from capital gains and income from other sources. इसी वजह से बहुत सारे लोग सिर्फ ल-, यहाँ पे इलेक्शन लड़ने के लिए नहीं, यहाँ पे सिर्फ इनकम टैक्स को बचाने के लिए ही पॉलिटिकल पार्टी बनाते हैं, लेकिन उस प्रैक्टिस को रोकने की बात करी गई है। लेकिन हाँ, ईसीआई के पास पावर तो है रजिस्ट्रेशन करने की, और ये इसे रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के द्वारा ही दी गई है, but it does not have the power to deregister parties that are inactive. जो पार्टीज इनएक्टिव है, मतलब ज्यादा काम नहीं कर रही है, लाइमलाइट में नहीं है, इलेक्शंस नहीं लड़ रही है, तो वहां पर सिर्फ नाम को ही बताया जा सकता है, प्रपोज किया जा सकता है लॉ मिनिस्ट्री को, बाकी लॉ मिनिस्ट्री के हाथ में रहेगा। ईसीआई जो है वो सिर्फ एक प्रपोजल भेजेगा लॉ मिनिस्ट्री को, seeking the power to deregister such parties that don't contest two consecutive elections पार्लियामेंट्री हो या असेंबली वाले, ठीक है। तो लॉ मिनिस्टर जो है उनको प्रपोजल भेजा जाता है ताकि फर्दर उनको ऐसी पार्टीज को रोका जा सके। आंसर क्या हो जाएगा? A will be the correct answer. चलिए चलते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए medical device sector in India को लेकर पूछा गया, बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। ये जो स्कीम है, this scheme is for promotion of medical device parks that is launched by Ministry of Health and Family Welfare हो सकता है। Medical devices are regulated under Drugs and Cosmetics Act 1940। दो स्टेटमेंट्स दी हैं, सोचिए इसके बारे में। जो स्कीम है उसका प्रमोशन किसके द्वारा किया जा रहा है? Scheme for promotion of medical device park Ministry of Health and Family Welfare के द्वारा लॉन्च किया गया है, हो सकता है। या फिर मेडिकल डिवाइसेस जो है उसको किसके द्वारा रेगुलेट किया जाता है? Recently scheme for promotion of medical device park जो है इसे रिसेंटली नोटिफाई किया गया, इसी वजह से ये न्यूज में थी, और ये नोटिफाई किया गया Ministry of Chemical and Fertiliser के द्वारा। इस वजह से जो मंत्रालय का नाम है वो गलत दिया है, तो पहली स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाती है। तो स्कीम जो है लेकर आई गई है और यहाँ पर इसके लिए जो फाइनेंशियल आउटले दिया गया, फाइनेंशियल आउटले 400 करोड़ का है और टाइम पीरियड 2024 से 25 तक का है। So first statement is incorrect. What about the second statement? Medical devices are regulated under Drugs and Cosmetic Act. तो yes, Drugs and Cosmetics Act के अंदर मेडिकल डिवाइसेस जो होते हैं उनको भी रेगुलेट किया जाता है। In India at present only notified medical devices जो हैं उनको ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 के अंतर्गत रखा गया है, ये ध्यान रखिएगा। DCGI, Drug Controller General of India जो है, it is the key official within the CDSCO जो रिस्पॉन्सिबल है किस चीज के लिए? Approval of manufacturing of certain drugs, जिसमें वैक्सीन जो होती हैं वो भी इंक्लूडेड होती हैं। सेकंड स्टेटमेंट ठीक है, पहली गलत है, आंसर क्या हो जाएगा? B will be the correct answer. चलिए यहां से आगे बढ़ते हुए चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, जो कि एक एक्सपेरिमेंट को लेकर है। पूछा गया experiment Xenon one T Lux Zeppelin Panda या पैंडेक्स एक्सटी रिसेंटली न्यूज में देखे गए थे। ये किस चीज को लेकर हैं? पांच ऑप्शंस आपके सामने दिए हैं। ये सेल्फ हीलिंग रोबोट्स हैं, creating synthetic life forms, dark matter को डिटेक्ट करना है, जीन एडिटिंग करनी है, किस एरिया से रिलेट करते हैं। एक इंटरनेशनल टीम ऑफ रिसर्चर जो है उन्होंने पहला एक direct detection of dark energy का मॉडल बनाया है। बेसिकली एक्सपेरिमेंटेशन किया जा रहा है जेनॉन वन टी के द्वारा। It is the world's most sensitive dark matter experiment, सबसे ज्यादा सेंसिटिव डार्क मैटर एक्सपेरिमेंट है जो कि इटली की इटली की एक अंडरग्राउंड लैब है वहां से वर्क कर रहा है। तो डार्क मैटर को डिटेक्ट करने के लिए है, आंसर क्या हो जाएगा? C. Dark matter dark energy क्या होते हैं इसके बारे में पता होना चाहिए। बेसिकली साइंटिस्ट कहते हैं कि जिस तरीके से हमारा पूरा जो यूनिवर्स है वो एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है वो डार्क मैटर की वजह से, और जिस तरीके से हमारा पूरा यूनिवर्स एक्सपेंड कर रहा है वो डार्क एनर्जी की वजह से कर रहा है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? C will be the correct answer. चलिए चलते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर चलते हैं। उससे पहले जो लोग नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी कर रहे हैं, you can go for mission UPSC 2022।
500 डेज का प्रोग्राम है जो 2022 के स्टूडेंट्स को काफी ज्यादा हेल्प कर सकता है डे बाय डे तैयारी करने के लिए। आपके जो 500 डेज हैं वो कैपिटलाइज हो जाएंगे इस प्रोग्राम के थ्रू। अगर आप शॉर्ट टर्म तरीके से क्रैश कोर्स के तरीके से तैयारी करना चाहते हैं then you can go for 200 day series. इसके थ्रू भी आप एक क्रैश कोर्स के थ्रू तैयारी कर सकते हैं अपकमिंग एग्जामिनेशन 2022 के लिए। चलिए चलते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर 6 को देखते हैं। सौभाग्य स्कीम। सौभाग्य स्कीम काफी बार न्यूज में देखी जाती है। आपको बताना है क्या ये एलपीजी कनेक्शन से रिलेट करती है, नेशनल न्यूट्रिशन मिशन से रिलेट करती है, इलेक्ट्रिसिटी से रिलेट करती है या फिर नन ऑफ द अबव। 10 सेकंड का टाइम मैं आपका शुरू कर देता हूं, सोचिए इसके बारे में क्या आंसर होगा, फिर करते हैं डिस्कशन। सौभाग्य स्कीम के 4 साल पूरे हो चुके हैं, इसी वजह से ये न्यूज में थी और सक्सेसफुली 2.82 करोड़ हाउस होल्ड जो है उनको यहां पर इलेक्ट्रीफाई किया गया है जब 2017 में इसको लॉन्च किया गया था। 4 साल के अंदर 2.5 करोड़ से ज्यादा हाउस होल्ड को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करी गई है, जो अपने आप में काफी बड़ी अचीवमेंट है। सौभाग्य स्कीम जो है प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना, क्या फुल फॉर्म है? सहज बिजली हर घर योजना, इसकी फुल फॉर्म है। इसे लॉन्च किया गया था फ्री इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन देने के लिए टू ऑल द हाउस होल्ड, चाहे वो एपीएल हो या बीपीएल हो, ठीक है, रूरल एरियाज में हो, पुअर फैमिलीज हो या अर्बन एरियाज में, ठीक है। तो ये किस चीज से रिलेट करता है? इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन को प्रोवाइड करने से, ये ध्यान रखिएगा। Electricity connection to household include release of electricity connection by drawing a service cable from the nearest pole. पास का जो आपके घर के पास खंबा होता है, पोल होता है, वहां से इलेक्ट्रिसिटी जो है जो है शिफ्ट करी जाती है, ठीक है। और यहाँ पर जो वायरिंग है पूरा single light point with LED bulb and mobile charging point, वो भी यहाँ पर दी जाती है, ठीक है। इस स्कीम का आउटले जो रखा गया था 16,320 करोड़ रखा गया था और ग्रोस बजटरी सपोर्ट जो था वो भी 12,320 करोड़ इसके अंदर दिया गया था। चलिए चलते हैं सौभाग्य स्कीम के सक्सेस के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 7, जो कि बैटल ऑफ हाइफा को लेकर पूछना है। बताएं बैटल ऑफ हाइफा को लेकर कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। इसे 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान लड़ा गया था। हो सकता है हाइफा एक जगह है, एक लोकेशन है जो कि इसराइल के अंदर लोकेट करती है। 10 सेकंड शुरू कर देता हूं। रिसेंटली हमारा देश जो है हमने रिमेंबर किया है bravery of regiments from Indian princely state. Princely state कौन कौन से? जोधपुर, मैसूर और आपका इसराइल। तो जो हमारा देश है उसने रिमेंबर किया है क्योंकि ये जो प्रिंसली स्टेट्स थे इन्होंने यहां पर बैटल ऑफ हाइफा के अंदर अपना पार्टिसिपेशन दिया था। क्या था ये बताता हूं। बैटल जो हुई थी ये हुई थी 2 महीने पहले वर्ल्ड वॉर 1 जब खत्म हुई थी, 1918 के अंदर वर्ल्ड वॉर 1 खत्म हुई थी, उससे 2 महीने पहले बैटल ऑफ हाइफा हुई थी। हाइफा एक स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट लोकेशन मानी जाती थी अलाइड पावर्स के लिए। आप जानते हैं अलाइड वर्सेस एक्सिस पावर्स थी तब लड़ाई करने के लिए। तो एक तरफ तो कंट्रीज थी जैसे कि आपके पास यूएस है, आपके पास फ्रांस है, ब्रिटेन है, रशिया है, ये एक तरफ थे और दूसरी तरफ थी आपकी ऑटोमन एम्पायर। और यहाँ पर दोनों के बीच में जंग हुई और हाइफा जो पॉइंट था वो काफी इंपॉर्टेंट था और इसे प्रोटेक्ट करना काफी जरूरी था। तो एक तरफ ब्रिटिशर्स जो थे वो लड़ रहे थे और ब्रिटिशर्स को सपोर्ट यहाँ पर किया गया था जोधपुर और मैसूर के द्वारा, और उसके बाद ऑटोमन सोल्जर्स को यहाँ पर डिफीट कर दिया गया था। So it did not happen at the time of World War two but World War one. पहली स्टेटमेंट गलत हो जाती है, लेकिन हाँ, Haifa is a place that is located on the Mediterranean coast of Israel. और इस हाइफा बैटल के अंदर 1350 जर्मन और ऑटोमन प्रिजनर्स जो थे उनको यहाँ पर कैप्चर किया गया था। और यहाँ पर जो जोधपुर, मैसूर, इवन हैदराबाद भी था, उनकी कैवलरीज के द्वारा सपोर्ट किया गया था। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? B will be the correct answer. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 7 से आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर 8 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 है, she was one of the co founders of Paris Indian Society, she was the first Indian to hoist the Indian national flag on foreign soil and also wrote Madan's Talwar in response to execution of Madan Lal Dhingra. हम किस पर्सनैलिटी की बात यहाँ पर कर रहे हैं? तो ये जो पर्सनैलिटी है इन्होंने क्या किया था, इन्होंने पेरिस इंडियन सोसाइटी बनाई थी और इंडियन फ्लैग को फॉरेन सॉइल के ऊपर होस्ट किया था और मदन तलवार जो है वो एक टेक्स्ट भी जो है इनके द्वारा लिखा गया था। So we are talking about Bhikaji Cama. Answer क्या हो जाएगा? डी। इसको करने का तरीका क्या है? देखिए उषा मेहता, एनी बेसेंट के बारे में हमने काफी चीजें पढ़ी है। उषा मेहता जी के बारे में क्यों? क्योंकि ऑलरेडी यूपीएससी के अंदर इसके ऊपर एक क्वेश्चन आ चुका है। अगर हमने जब इनके बारे में चीजें पढ़ी, इनमें से कोई चीज करी होती इनके द्वारा, पेरिस इंडियन सोसाइटी बनाई होती, इंडियन फ्लैग को होइस्ट किया होता, या ये टेक्स्ट लिखा होता, तो हमने उषा मेहता जी के बारे में ये चीज पहले ही पढ़ ली होती, जो हमने नहीं पढ़ी। क्यों? क्योंकि ये चीज थी नहीं। रेडियो के कॉन्टेक्स्ट में एक अंडरग्राउंड रेडियो इनके द्वारा चलाया जाता था, वही हमने इनके बारे में पढ़ा, तो इनको हम एलिमिनेट कर सकते थे। एनी बेसेंट के बारे में भी हमने काफी सारी चीजें पढ़ी हैं, उनकी होम रूल लीग के बारे में भी हमने काफी सारी चीजें पढ़ी हैं, लेकिन अगर उन्होंने इसमें से कोई काम किया होता तो हमने उनके बारे में भी जरूर पढ़ा होता। कुछ दिन पहले हमने कादम्बिनी गांगुली जी के बारे में भी पढ़ा था और वहां पर इसमें से कोई भी चीज हमने नहीं पढ़ी उनके बारे में, तो ये भी एलिमिनेट हो जाता है। तो एलिमिनेशन मेथड यूज करके अगर आपको नहीं भी पता कि ये भीकाजी कामा की बात हो रही है, आप एलिमिनेशन मेथड को यूज करते हुए इसे करेक्ट मार्क कर सकते हैं। अभी मैडम भीकाजी कामा जो है इनकी 160वीं बर्थ एनिवर्सरी थी और इसी वजह से इनको याद किया गया है। भीकाजी कामा जो है इनका जन्म 1861 में हुआ था, एक काफी इन्फ्लुएंशियल रिच फैमिली के अंदर। और यहाँ पर मेन काम जो इनके द्वारा किया गया था 1896 के अंदर, जो प्लेग जो है वो उसका एक ब्रेकआउट बॉम्बे के अंदर देखा गया था, तो इन्होंने काफी सारे लोगों की सहायता करी थी और इवेंचुअली ये खुद भी उस प्लेग से सफर कर रहे थे। ठीक है, तो लोगों की हेल्प करते करते प्लेग इनको भी हो गया। इवेंचुअली इनको यूरोप के अंदर शिफ्ट करना पड़ा। वहां पर दूसरे रेवोल्यूशनरी जैसे कि लाला हरदयाल, श्यामजी कृष्ण वर्मा जी, उनसे इनकी मुलाकात हुई और वहां पर ही फिर आगे जाके इन्होंने पेरिस इंडियन सोसाइटी जो है वो भी बनाई और मदन तलवार करके एक जो टेक्स्ट था वो भी लिखा। चलिए ध्यान रखिएगा, D is the correct answer. चलते हैं मैडम भीकाजी कामा से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट टॉपिक को देखते हैं, which is question number 9, जो कि एक पर्टिकुलर रिपोर्ट को लेकर है। पूछा गया जो state of global climate report है ये किसके द्वारा रिलीज करी जाती है? जर्मन वॉच इंटरनेशनल डब्ल्यूएमओ के द्वारा, यूएनएफसीसीसी के द्वारा, या फिर नन ऑफ द अबव। 10 सेकंड का टाइम आपके पास है, सोचिए। वर्ल्ड मेटीरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है रिसेंटली उन्होंने एक रिपोर्ट निकाली है और यहाँ पर आंसर मैंने आपको बता ही दिया है, B is the correct answer. ज्यादा इसमें सोचने वाली बात थी नहीं, तो यहाँ पे आपको क्विकली आंसर करना था। डब्ल्यू एम ओ जो है एक स्पेशलाइज एजेंसी है, किसकी? यूएन की, यूनाइटेड नेशन की एजेंसी है और इसके 193 मेंबर स्टेट्स और टेरिटरीज मेंबर भी हैं। ये एक यूएन सिस्टम के अथॉरिटेटिव वॉइस है on the state and behaviour of earth atmosphere. इसका इंटरैक्शन लैंड ओशन के साथ, वेदर क्लाइमेट के बारे में जानकारी देना, ये सभी चीजें इनके द्वारा दी जाती है और रिपोर्ट जो है वो नाम भी मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। आंसर क्या हो जाएगा? B will be the correct answer. चलिए आज के लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहां से आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर 10 जो है मेडिकल डिवाइस पार्क स्कीम के बारे में पूछा गया। Medical device park scheme is notified by, किसके द्वारा मेडिकल डिवाइस पार्क स्कीम जो है इसको नोटिफाई किया गया है? क्या मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के द्वारा, ministry of chemical fertiliser, PMO के द्वारा, NITI Aayog? Now this question will check कि क्या आप पूरे लेक्चर को ध्यान से देख रहे हैं या नहीं, क्योंकि अगर लेक्चर को ध्यान से देख रहे हैं, मैंने पीछे ही इसका आंसर बताया है क्योंकि one of the statement mention this thing, उसमें आंसर गलत दिया था, मंत्रालय अलग था, लेकिन मैंने आपको करेक्ट मंत्रालय बताया था। अगर ये क्वेश्चन आपका गलत है इट मींस कहीं ना कहीं कॉन्सेंट्रेशन के अंदर, क्योंकि हम इस तरीके के क्वेश्चन भी करते हैं जिससे आपका कॉन्सेंट्रेशन है कि नहीं है, आपकी मेमोरी किस तरीके से काम कर रही है, जो कि इंपॉर्टेंट चीजें यूपीएससी एग्जाम को क्रैक करने के लिए, तो इसके बारे में पता चलता है। देखिए अगर नहीं भी कर पाए, आपको याद नहीं भी आ रहा है, even then it is okay, कोई बात नहीं। जो चीज हमारे पास आज अवेलेबल नहीं है या फिर जो चीज उतनी ज्यादा अवेलेबल नहीं है जितनी होनी चाहिए, हम उसको हमेशा इंप्रूव कर सकते हैं। सो डोंट थिंक कि जब आप यूपीएससी की प्रिपरेशन करना शुरू करेंगे everything should be with you, आपके पास सारी चीजें अवेलेबल होंगी, मेमोरी बिल्कुल आपकी टॉप नॉच होगी, कॉन्सेंट्रेशन बिल्कुल टॉप नॉच होगा, ऐसा नहीं होने वाला है। लेकिन हाँ, हम उसको इंप्रूव जरूर कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 4 की पहली स्टेटमेंट में मैंने आपको बताया था मेडिकल डिवाइस सेक्टर को लेकर, और वहां पर मैंने आपको किस चीज के बारे में बताया था, कौन सा मंत्रालय था, ministry of chemical and fertiliser. तो बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैंने आपको 400 करोड़ के आउटले के बारे में भी बताया था and I also told you कि 2024-25 तक ये प्लान जो है हमारा चलने वाला है। ठीक है, चलिए हुनरबाज अवार्ड को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। पहली स्टेटमेंट कहती है it is given to all candidates who were trained under DDU GKY। तो एक प्रोग्राम के अंदर जिनको ट्रेन किया गया था उन्हीं को दिया जाता है, और ये जो अवार्ड है ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा दिया जाता है। 10 सेकंड का टाइम मैं शुरू कर देता हूँ, टाइम बाउंड मैनर में आपको आंसर करना है। रिसेंटली न्यूज में था क्योंकि एक पर्टिकुलर मंत्रालय जो है उन्होंने 75 दिव्यांगजन जो हैं उनको हुनरबाज अवार्ड से नवाजा है, और ये था ministry of rural development and national institute of rural development and Panchayati Raj. तो सेकंड स्टेटमेंट जो आपकी है कि कौन से मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है वो तो करेक्ट हो जाता है। The awards are given to the candidates who were trained through Deendayal Upadhyay Grameen Kaushal Yojana, ठीक है, and rural self employment training institutes scheme जो कि मिनिस्ट्री की है।
75 दिव्यांगजन्स जो कि 15 स्टेट से आते हैं उनको ये अवार्ड दिया गया है, जो कि D D U J K Y और साथ ही साथ आर सेटी। आर सेटी क्या है? This is rural self employment training institute के द्वारा ट्रेंड किए गए हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, not given to all candidates. और यहाँ पे D D U J K Y के साथ आर सेटी जो है ट्रेनिंग वहां से भी ली गई है। तो पहली स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट हो जाती है। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? B will be the correct answer. ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कई बार एक शब्द की वजह से भी पूरी स्टेटमेंट जो है गलत हो जाती है और वही चीजें आपको यहाँ पर देखनी है जो एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स होती हैं उनको यहाँ पर आपको देखना है। चलिए ध्यान रखिएगा, this is the first question. चलते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। Consider the following statement regarding Pradhan Mantri formalisation of micro food processing enterprise. So topic को करना है हमें अंडरलाइन और then यहाँ पे देखना है कि पूछा है कि आपको इनकरेक्ट बताना है। There is no provision of financial support to beneficiary under this scheme. इसके अंदर कोई भी फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं दिया जाएगा, लेकिन हाँ हो सकता है दूसरे तरीके से हेल्प करी जाए। ODOP is one of the component of PMFME, one district one product जो है ये एक कंपोनेंट है किसका? PMFME का। चलिए यहाँ पे टाइम पीरियड में शुरू कर देता हूँ आपका, फिर करते हैं डिस्कशन इसको लेकर। अभी रिसेंटली सीड कैपिटल मॉड्यूल जो है इसे लॉन्च किया गया है under the Pradhan Mantri formalisation of micro food processing enterprise की। ठीक है, तो सीड कैपिटल मॉड्यूल जो है वो लेकर आया गया है। अगर हम बात करें यहाँ पर PMFME scheme की, it aims to enhance the competitiveness किस चीज की? एग्जिस्टिंग इंडिविजुअल माइक्रो एंटरप्राइज की जो कंपेटिटिवनेस है उसको इंक्रीज करने की बात इसके अंदर करी जाती है in the unorganised food processing industry and promote formalisation of the sector. ठीक है, तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर को इंप्रूव करना है, फॉर्मलाइजेशन सेक्टर को प्रमोट करना है, उसको लेकर बात करी गई है। साथ ही साथ अगर हम बात करें एक सीड कैपिटल मॉड्यूल जो है उसको लॉन्च किया गया Deendayal Antyodaya Yojana national urban livelihood mission के अंतर्गत। इसमें एक एमआईएस पोर्टल जो है उसको भी लेकर आया गया है। अर्बन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की हेल्प यहाँ पर करी जाने वाली है और इसके अंदर जो सीड कैपिटल असिस्टेंस रखा गया है 40,000 पर सेल्फ हेल्प ग्रुप रखा गया है। ठीक है, अगर हम पहली स्टेटमेंट को देखें तो यहाँ पर लिखा है कि क्या फाइनेंशियल सपोर्ट यहाँ पे नहीं दिया जाएगा? नहीं, ये स्टेटमेंट तो गलत हो जाती है। 40,000 पर self help group financial assistance का प्रावधान रखा गया है। लेकिन हाँ, जो सेकंड स्टेटमेंट है वो ठीक हो जाती है क्योंकि one district one product ODOP it is one of the important और सिग्निफिकेंट कंपोनेंट PMFME scheme के अंदर। तो इसके अंदर वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट का जो कंपोनेंट है वो स्कीम के अंदर रखा गया और इस कंपोनेंट के अंदर एटलीस्ट वन प्रोडक्ट जो होगा उसे प्रमोट किया जाएगा हर डिस्ट्रिक्ट में से। तो आप भी पता लगाइएगा कि आपके डिस्ट्रिक्ट में से कौन से प्रोडक्ट को यहाँ पर इस स्कीम के अंतर्गत प्रोत्साहन दिया जाता है। क्या आंसर बी होगा? जिन लोगों ने बी आंसर किया है वो अपने आप को यहाँ पर माइनस टू दे दीजिएगा क्योंकि यहाँ पर आपने मिसरीड किया है, गलत अज्यूम किया है, क्योंकि यहाँ पे इनकरेक्ट आंसर करना था। आंसर will be ए। कितने लोगों को माइनस टू मिला है प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, because misreading की जो पेनल्टी है वो माइनस टू।
चलिए चलते हैं यहाँ से। ये एक इन्फोग्राफिक मैंने ऐड किया ताकि जब आप रिवाइज करें तो ये जो वेरियस कंपोनेंट है स्कीम के वो अच्छे से जल्दी से रिवाइज कर पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो कि आई ए ई ए को लेकर है। पूछा गया आई ए ई ए को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका यहाँ पर सही है। ठीक है, तो यहाँ पे टॉपिक और क्या पूछा है वो देखिए। आई ए ई ए को सेटअप किया गया था एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे और ये जो है यूएन के फ्रेमवर्क के बाद आती है। इंडिया जो है आई ए ई ए का एक फाउंडिंग मेंबर है। अभी रिसेंटली हुआ क्या है, C A G controller and auditor general of India जो है उनको सिलेक्ट किया गया है as an external auditor of I A E A. एक एक्सटर्नल ऑडिटर के तौर पे ये काम करेंगे आई ए ई ए की। ये न्यूज़ थी और हमारे लिए खुद भी ये काफ़ी फख्र की बात है कि हमारे यहाँ से जो सी ए जी हैं एंड डेफिनेटली जो सी ए जी होते हैं सिविल सर्विसेज में से ही लार्जली बनाए जाते हैं, सो यहाँ पर ये रोल जो है वो आप ही लोगों को निभाना होता है। आई ए ई ए को सेटअप किया गया था एटम फॉर पीस ऑर्गेनाइजेशन के नाम से उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर within the United Nation family. Agency work with its member state, multiple partners इसके होते हैं and it was establish as an autonomous organisation. दो ये यूएन से इंडिपेंडेंट तौर पे काम करती है, ये भी ध्यान रखिएगा। इवन दो इसकी जो रिपोर्टिंग है, आई ए ई की जो रिपोर्टिंग है वो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली को भी होती है and United Nation Security Council को भी इसकी रिपोर्टिंग होती है, लेकिन इसे एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बनाया गया था, के तौर पे बनाया गया था और इंडिपेंडेंटली बनाया गया था, established as an independent organization of UN through its own international treaty IAEA statute. इसका एक अपना IAEA statute है जिसके तौर पे और जिसके थ्रू इसे बनाया गया था। IAEA reporting even though UN, UNG और यूएनएससी दोनों को करता है, तो यस ये एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है outside the frame of UN, लेकिन हाँ यूएन को रिपोर्टिंग करी जाती है and India is also the founding member. Answer क्या हो जाएगा, सी। IAEA की जो रिपोर्ट होती है एनुअली वो यूएनजीए के पास जाती है और यूएनएससी के पास जाती है regarding states non compliance with safeguard obligation, क्योंकि इसका काम क्या है, एक इंस्पेक्टर, एक इंस्पेक्शन ऑफिसर के तौर पे ये काम करता है और जो जो सेफगार्ड्स को फॉलो नहीं कर रहा है, जो कंट्रीज कंप्लायंसेस नहीं कर रही हैं, उसको लेकर जानकारी इकट्ठी करी जाती है और वो सप्लाई भी करी जाती है। चलिए चलते हैं यहाँ से आगे बढ़ते हुए आई ए ई ए से नेक्स्ट टॉपिक को देखते हैं, which is question number 4, जो कि आकाश मिसाइल को लेकर है। पूछा गया आकाश मिसाइल को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन यहाँ पर आकाश मिसाइल को लेकर आपका सही हो जाता है। पहली स्टेटमेंट कहती है these are air to air missile जो कि न्यूक्लियर वॉरहेड को कैरी कर सकती है, हो सकता है। इसे डेवलप किया गया है आई जी एम डी पी के under, so it is developed as a part of integrated missile development programme. 10 second का जो टाइम है वो शुरू कर देता हूँ। एक न्यू वर्जन जो आकाश मिसाइल का है जिसका नाम है आकाश प्राइम, इसको लेकर आया गया है।
इसे सक्सेसफुली टेस्ट फायर भी किया गया डीआरडीओ के द्वारा, ध्यान रखिएगा। जो आपकी आकाश मिसाइल है ये एक medium range mobile surface to air, ना कि air to air, surface to air आपकी मिसाइल है जिसे कि डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया है। न्यूक्लियर केपेबल है, दैट्स फॉर श्योर, और यहाँ पे मैक 2.5 इसकी स्पीड रहती है। आकाश मिसाइल सिस्टम जो है, यस, इसे डिजाइन एंड डेवलप किया गया है इंडिया का जो 30 साल पुराना integrated guided missile development programme है उसके अंतर्गत। आपको करेक्ट आंसर ही बताना था, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, बी। तो यहाँ पे आईजीएमडीपी के अंदर आपको दूसरी मिसाइल जैसे कि त्रिशूल है, पृथ्वी है, नाग है, अग्नि है, वो भी मिल जाएगी। ठीक है, चलिए B will be the correct answer. चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हुए चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। तो आकाश प्राइम के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को देख लेते हैं जो कि बात कर रहा है which of the following is correct regarding Trachycarpus takil, a species endemic to Uttarakhand. इसे रिसेंटली न्यूज में मेंशन किया गया था। किस वजह से इसे न्यूज में मेंशन किया गया था, ये आखिर है क्या? कोई इन्वेजिव प्लांट स्पीसीज है and its extract is widely used in cosmetics, it is the only palm species that can survive sub zero temperature, या फिर नन ऑफ द अबव। देखिए उत्तराखंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है डेडिकेटेड नॉर्थ इंडिया बिगेस्ट जो आपका पामेटम है उसे सिटीजन्स को डेडिकेट किया है। कुछ दिन पहले भी हमने उत्तराखंड को लेकर न्यूज पढ़ी थी कि यहाँ पे एक ओपन एयर फर्नरी जो है उसको लॉन्च किया गया है। टकील पाम जो है it is endemic to Uttarakhand and is the only palm species that can survive sub zero temperature. ठीक है, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, सी। और न्यूज में क्यों था, क्योंकि पामेटम जो है एक काफी बड़े साइज का वो लोगों को डेडिकेट किया गया, उत्तराखंड में बेसिकली इसे बनाया गया है। It has also been declared as threatened species. जो आपका तकील पाम है इसे क्या कहा गया, ये एक थ्रेटेंड स्पीसीज में आता है और उत्तराखंड के बायोडाइवर्सिटी बोर्ड के द्वारा इसे थ्रेटेंड स्पीसीज जो है उस कैटेगरी के अंदर रखा गया। आंसर क्या हो जाएगा, C will be the correct answer. कुछ इस तरीके से दिखता है, देखिए इसे। चलते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर। उससे पहले जो लोग नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी कर रहे हैं उन स्टूडेंट्स के लिए you can subscribe for crack UPSC exam in 200 days series. ये आपका क्रैश कोर्स रहने वाला है जिसमें आप डे बाय डे तैयारी कर सकते हैं वेरियस कोर्सेज की, और इसके अंदर जो आपके सारे सब्जेक्ट्स हैं यूपीएससी के उसको कवर किया गया है। तो डेली बेसिस पे आप यहाँ पे वीडियो देखेंगे और आपको शेड्यूल जो है वो इसका इनबिल्ट रहेगा। तो डे वन पे जाइएगा, ओपन करिएगा डे वन को, उसमें जो स्पेसिफिक वीडियोज होंगे वो आपको देखने हैं, जो MCQs होंगे वो सोल्व करने हैं, और जो राइटिंग का मॉड्यूल है वो भी इसके अंदर अलग से रखा गया है। तो डे बाय डे आप तैयारी करेंगे, डे वन, डे टू, डे थ्री, इस तरीके से आपको इनबिल्ट शेड्यूल के मैनर में जब तैयारी करेंगे तो जो टाइम वेस्टेज है वो यहाँ पर आपको नहीं देखने को मिलेगा। Exam dot netmock dot com के ऊपर आप इसे चेकआउट कर सकते हैं ताकि एक फॉर्मलाइज मैनर में, एक ऑर्गेनाइज मैनर में आप तैयारी कर सकें। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number six. Question number six बात करता है A D M, A B D M के बारे में। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को लेकर पूछा, बताएं करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, कौन सा कथन इसको लेकर सही है।
पहली स्टेटमेंट कहती है it aims to provide 14 digit का एक यूनिक नंबर जो है वो यहाँ पे एक हेल्थ आईडी के तौर पे दिया जाएगा लोगों को। हो सकता है हेल्थ आईडी जो रहने वाली है वो सभी सिटीजन के लिए मैंडेटरी रहने वाली है अगर उनको आयुष्मान भारत स्कीम के अंतर्गत बेनिफिट्स लेने हैं। जल्दी से सोचिए आंसर के बारे में, क्योंकि प्रधानमंत्री के द्वारा आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के तौर पे डिजिटल हेल्थ आईडी जो है उसको लॉन्च किया गया है ताकि लोगों के हेल्थ रिकॉर्ड्स भी मेंटेन करे जा सके और उनको एक बेहतर सुविधा जो है हेल्थ सेक्टर के अंदर दी जा सके। हेल्थ आईडी जो रहने वाली है यूनिक रहेगी, एक 14 डिजिट का हेल्थ आइडेंटिफिकेशन नंबर रहने वाला है for every citizen that will also work as their health account. जैसे हमारा बैंक अकाउंट होता है, हमारे बैंक से रिलेटेड, फाइनेंस से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन होती है, कहाँ पर हम एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, कहाँ से हम पैसे को अर्न कर रहे हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन हमारे बैंक अकाउंट में रहती है। उसी तरीके से हेल्थ आईडी के अंदर जितने भी हेल्थ रिलेटेड इश्यूज होंगे, हेल्थ रिलेटेड डेटा होगा, रिकॉर्ड्स होंगे, वो यहाँ पर रहने वाले हैं। ठीक है, तो पहली स्टेटमेंट आपकी हो जाती है करेक्ट। लेकिन health ID is free of cost and voluntary, ये कोई मैंडेटरी नहीं है, it is voluntary, it is created by using persons basic detail, mobile number, Aadhaar number जो है वो इसके अंदर रहने वाला है आयुष्मान भारत स्कीम के अंतर्गत सुविधाएं लेने के लिए। सेकंड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, फर्स्ट इज करेक्ट, तो आंसर क्या हो जाएगा, A will be the correct answer. चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। Recently Judima rice, Judima rice wine receive the GI tag. ये कौन से राज्य से आती है जो जुदीमा राइस वाइन है? ये क्या नागालैंड से आती है, छत्तीसगढ़ से, आसाम से या फिर केरला से? सोचिए इसके बारे में। जुदीमा वाइन, दो चीजें यहां पर हैं, एक तो थी राजस्थान की सोजत मेहंदी, इसको जीआई टैग मिला है, ठीक है, और साथ ही साथ आसाम की जो जुदीमा राइस वाइन है इसको भी जीआई टैग का स्टेटस जो मिला है। आसाम जुदीमा वाइन जो है it has become the first beverage जो कि नॉर्थ ईस्ट रीजन से आती है जिसको कि जीआई टैग से नवाजा गया है। ट्रेडिशनल जुदीमा वाइन जो है ये राइस से बनाई जाती है, इसमें काफी सारी हर्ब्स जो होती हैं वो भी रहती हैं, और दिमसा जो ट्राइब है वो इसको काफी ज्यादा यूज करती है। ठीक है, Judima is inseparable from the social and the cultural life of Dimasas, क्योंकि कोई भी कल्चरल फेस्ट होता है, कोई भी सोशल गैदरिंग होती है तो वहां पर इसको कंज्यूम किया जाता है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए C is the correct answer, GI tag मिला है, और जो सोजत मेहंदी है इसको भी ध्यान रखिएगा, ये भी राजस्थान से, इसको पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 8 बात करता है पोचमपल्ली विलेज ऑफ तेलंगाना को लेकर। दो स्टेटमेंट्स दिए, आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन सही है। इसे इकत कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, हो सकता है। Then Acharya Vinoba Bhave started Bhoodan movement, यहीं से उन्होंने ही शुरू किया था। 10 सेकंड का टाइम शुरू कर देता हूं, सोचिए क्या आंसर होगा, फिर करते हैं discussion. Recently union tourism ministry ने निधि 2.0, निधि क्या है? National integrated database of hospitality industry, निधि 2.0, ठीक है। So it is national integrated database of hospitality industry, इसे यहाँ पर लॉन्च किया है। और इसके अंदर बात करी जाए तो पहली स्टेटमेंट को देखते हैं। जो पोचमपल्ली विलेज है, जो पोचमपल्ली विलेज है इसको इकत कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। रीजन इज क्योंकि इकत साड़ीज जो है वो यहाँ की काफी फेमस है, इसे रिच हिस्टोरिक कल्चर सिग्निफिकेंस के लिए भी जाना जाता है। तो पहली स्टेटमेंट हो जाती है ठीक। अगर हम सेकंड स्टेटमेंट की बात करते हैं, जो पोचमपल्ली साड़ी है, पहले इसके बारे में बता देता हूँ थोड़ा सा और। इसको जीआई टैग जो है वो भी मिला हुआ है पोचमपल्ली साड़ी को, ठीक है, इकत साड़ी कह सकते हैं आप इसको, 2005 के अंदर मिल गया था। और यहाँ पर वीविंग क्लस्टर जो है उसे भी एक वर्ल्ड हेरिटेज का जो स्टेटस है उसकी टेंटेटिव लिस्ट में रखा गया। तो वीविंग क्लस्टर जो यहाँ का है उसको tentative list of world heritage site के अंदर रखा गया, ये भी ध्यान रखिएगा। अगर हम हिस्टोरिक फैक्ट की बात करते हैं तो यस, आचार्य विनोबा भावे जो है उन्होंने जो भूदान मूवमेंट जो था जिसमें लैंड को डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू किया गया था वो यहीं से शुरू किया गया था, ठीक है। जिसमें क्या किया गया था, उन्होंने अपनी लैंड को भी दान किया था और जो यहाँ पे वेल्दी लैंड ओनर्स थे उनको भी कहा कि लैंडलेस लोग जो हैं उनको यहाँ पर अपनी लैंड को देना शुरू करें, दान करना शुरू करें, भूदान, लैंड का दान, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर तो हो जाएगा सी। अगर बात करेंगे क्यों पोचमपल्ली न्यूज में था, वैसे देखा जाए तो तीन इंडियन विलेजेस जो है उसे बेस्ट टूरिज्म विलेज की कैटेगरी में यूएनडब्ल्यूटीओ के द्वारा रखा गया, जिसके अंदर पहला है आपका लादपुर खास विलेज, ये आता है मध्य प्रदेश से, ठीक है। एक विलेज आपका मेघालय का है जिसका नाम है कोंगथोंग, कोंगथोंग विलेज, और तीसरा आपका है तेलंगाना का पोचमपल्ली विलेज, इस वजह से भी ये न्यूज में था, ठीक है। चलिए आंसर सी हो जाएगा, दोनों स्टेटमेंट्स ठीक है आपकी। चलते हैं यहाँ से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर और देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पर किस चीज की बात कर रहा है। Question number 9, all India quarterly establishment based employment survey AQIS is release by, किसके द्वारा रिलीज किया जाता है? टाइम पीरियड में शुरू कर देता हूं। चार ऑप्शन, इजी ऑप्शन आपके सामने, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, नीति आयोग है, मोस्पी है that is ministry of stats and programme implementation, ministry of labour and employment. Easy question है, लेकिन फिर भी कई बार कॉमन सेंस धोखा दे जाती है हमें, हमें पता है, लगता है कि एम्प्लॉयमेंट है तो लेबर मंत्रालय ही होगा, but not necessary all the time, क्योंकि नीति आयोग और मोस्पी भी इस तरीके के काम करते रहते हैं। लेकिन हाँ, यहाँ पर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर जो थे उन्होंने रिलीज किया है first quarter of quarterly employment survey अप्रैल से जून का 2021 का all India quarterly establishment based survey जो है वो यहाँ पर दिया गया। In the AQIS is prepared by labour bureau, ताकि क्वार्टरली बेस्ड डेटा जो है, फ्रीक्वेंट डेटा जो है एम्प्लॉयमेंट को लेके वो हमें मिल सके। ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर कितनी एम्प्लॉयमेंट है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर कितनी है, किस सेक्टर के अंदर एम्प्लॉयमेंट ज्यादा है, किस सेक्टर के अंदर कम है। 9 सिलेक्टेड सेक्टर्स जैसे कि manufacturing, construction, trade, transportation, accommodation, restaurant, IT, BPO, education and health जो है अलोंग विद फाइनेंशियल सर्विसेज, उनको यहाँ पर कंसीडर किया गया डेटा को बनाने के लिए। तो वैसे ही इसे लेकर किसके द्वारा आया गया, डी के द्वारा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 से आगे बढ़ते हुए आज के लास्ट क्वेश्चन के ऊपर।
चलिए लास्ट क्वेश्चन जो मैप रिलेटेड क्वेश्चन देखिए, minimum states to pass by when travelling from Uttarakhand to Gujarat excluding source and destination. Source और डेस्टिनेशन को छोड़कर कितने स्टेट से आपको होकर गुजरना पड़ेगा जब आप उत्तराखंड से गुजरात के लिए ट्रैवल कर रहे हैं। सोचिए, आप विजुअलाइज करके उत्तराखंड कहाँ पर लोकेट करता है, आपका डेस्टिनेशन गुजरात कहाँ पर है और फिर कितने राज्य उसके अंदर आते हैं। आपको उत्तराखंड और गुजरात को काउंट नहीं करना है। चलिए एक बार यहाँ पर मैप के ऊपर भी देख लीजिए, चीज़ें आसान हो जाएंगी। अगर आप देखेंगे सो दिस इज उत्तराखंड। अगर आप मिनिमम स्टेट्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आप हरियाणा पे आएंगे पहले, फिर आपको राजस्थान पे आना पड़ेगा, फिर आप गुजरात पे आ सकते हैं। या फिर आप दूसरा रास्ता ले सकते हैं कि आप पहले यूपी पे आएँ, मध्य प्रदेश पे आएँ और फिर आप गुजरात में जाएं। ये भी आप एक रास्ता अपना सकते हैं। तो ये दो ही मेजरली आपको रास्ते दिखते हैं जिसके अंदर मिनिमम दो स्टेट्स तो आपके बीच में आ ही रहे हैं। या फिर आप यूपी के अंदर आ सकते हैं, यहाँ से राजस्थान में आ सकते हैं और फिर गुजरात में आ सकते हैं, what ever way you like. लेकिन हाँ, मिनिमम जो दो स्टेट्स हैं यहाँ पर वो आपको पास करने पड़ेंगे। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, A will be the correct answer. ठीक है, चलिए ध्यान रखिएगा इसके बारे में, यहाँ पे ए होगा। The first question talks about if the government makes discrimination in the matter of providing aid to any education institution on the ground that it is under the management of a minority, religious or linguistic, which of the following article will be violated? तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि अगर भारत सरकार किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन करती है किसी भी तरीके की फैसिलिटी प्रोवाइड करने में एक ऐसे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को जो रिलीजियस या लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी के तौर पर कैटेगराइज किया गया है, तो कौन सा आर्टिकल वायलेट होता है। 10 सेकंड में आपके शुरू कर देता हूँ। रीसेंट सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया था, उसी से ये रिलेट करता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि जो गवर्नमेंट सहायता देती है, ठीक है, getting aid from the government, वो हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है। Article 30 of the constitution states that right of minorities to establish and administer education institution. और आर्टिकल 30 सब आर्टिकल 1 कहता है कि जितने भी माइनॉरिटीज हैं, all the minorities whether based on religion और लैंग्वेज शैल हैव द राइट, उनके पास राइट होना चाहिए कि वो अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को बना सकें, एडमिनिस्टर कर सकें जिस तरीके से वो चाहते हैं। और आर्टिकल 30 सब आर्टिकल 2 कहता है कि गवर्नमेंट जो है उनको डिस्क्रिमिनेट नहीं करना है किसी भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के अगेंस्ट में on the ground that it is under the management of minority. तो यहाँ पे दोबारा से सुने, आर्टिकल 30 सब आर्टिकल 2 क्या कहता है कि government should not discriminate against any education institution, किस ग्राउंड पे, सिर्फ इस ग्राउंड पे कि वो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है या फिर उसकी जो मैनेजमेंट है वो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन के तौर पे करी जाती है। जब सहायता दी जानी है उस टाइम पर आप ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। आंसर क्या होगा, C will be the correct answer. ठीक है, चलिए चलते हैं यहाँ से आगे बढ़ते हैं, क्योंकि रीसेंट सुप्रीम कोर्ट की ये एक वर्डिक्ट थी, एक स्टेटमेंट जो है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दी गई है, तभी इस तरीके के क्वेश्चन जो है स्टैटिक पोर्शन से आ सकते हैं। अदरवाइज देखिए आर्टिकल 30 क्या है, ये तो आपका स्टैटिक पोर्शन में आता है, लेकिन हाँ क्योंकि करंट अफेयर्स में इसका जिक्र किया गया तो ये स्टैटिक का पोर्शन इंपॉर्टेंट हो जाता है। सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं। Second question talks about PM Kusum scheme. PM Kusum scheme को लेकर पूछा है, बताएं कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो आपको करना क्या है, जो पीएम कुसुम है, जो टॉपिक है उसको करना है अंडरलाइन, करेक्ट या इनकरेक्ट जो पूछा है उसको डालिए सर्कल में। आप देखिए one by one statement.
Setting up decentralised grid connected renewable energy power plants on barren land, इसके अंदर क्या इस चीज का फैक्टर है या फिर इस चीज का एक कंपोनेंट रखा गया कि हमें क्या करना पड़ेगा, डिसेंट्रलाइज ग्रिड को सेटअप करना पड़ेगा और फिर यहाँ पर उसे कनेक्ट करना पड़ेगा रिन्यूएबल एनर्जी पावर प्लांट से। हो सकता है कि ये एक फैक्टर के तौर पर लेकर आया गया हो। Installation of stand alone solar agriculture pump, solar agriculture pumps जो है उनको इंस्टॉल करना पड़ेगा। Solarisation of grid connected agriculture pumps. तो तीन चीजें आपको दी है यहाँ पर और आप सोचिए इसमें से कौन कौन से कंपोनेंट्स के तौर पे रखा गया पीएम कुसुम स्कीम। तो यूनियन मिनिस्टर ऑफ पावर जो है, union minister of power new and renewable energy, उन्होंने रिसेंटली रिव्यू किया इस स्कीम को, पीएम कुसुम स्कीम को, और रीअफर्म किया कि गवर्नमेंट का जो कमिटमेंट है वो सोलर पंप अडॉप्शन को लेकर पूरी तरह से है। तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट दिखाया जो हमारे यहाँ पे मंत्री थे उन्होंने। तो यस, इसके अंदर stand alone solar agriculture pump को डालने की बात करी गई थी और साथ ही साथ ग्रिड से भी कनेक्ट करने की बात करी गई थी। इससे होगा क्या, बेसिकली एक ऑल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी जो है वो फार्मर्स को मिलेगा। ठीक है, पीएम कुसुम स्कीम को दो हज़ार उन्नीस के अंदर लॉन्च किया गया था। ठीक है, और एम क्या था, एम यही था कि फार्मर्स को एक्सेस मिले reliable day time solar power का, इरिगेशन का पावर सब्सिडीज जो है उनको रिड्यूस करना किया जा सके और साथ ही साथ एग्रीकल्चर को डीकार्बनाइज किया जा सके, क्योंकि इसके थ्रू उनको क्या मिल रहा है, इनके थ्रू उनको रिन्यूएबल एनर्जी मिल रही है और उनको एक डिसेंट्रलाइज ग्रिड जो है वो यहाँ पे सेटअप करने के लिए प्रावधान बनाए जा रहे हैं। ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर for setting up ten thousand megawatt of decentralised grid connected to renewable energy power plant on barren land, ये कंपोनेंट रखा गया था कि इसमें दस हजार मेगावाट का एक डिसेंट्रलाइज ग्रिड बनाया जाएगा। और यहाँ पर यह भी कहा गया था कि जो stand alone solar agriculture pumps हैं अराउंड सत्रह लाख साढ़े सत्रह लाख के आसपास उसको इंस्टॉल किया जाएगा और then ten lakh grid connected agriculture pumps जो है वो भी लेकर आए जाएंगे। तो तीनों स्टेटमेंट ठीक होने की वजह से आंसर क्या हो जाएगा, D will be the correct answer. अभी इसको रिव्यू किया गया, दो हज़ार उन्नीस की स्कीम है, वैसे तो कोई नई स्कीम नहीं है, लेकिन हाँ न्यूज में क्यों थी, क्योंकि अभी पावर मिनिस्टर के द्वारा इसे रिव्यू किया गया है और अपने कमिटमेंट को रीअफर्म किया गया है। चलिए चलते हैं थर्ड क्वेश्चन के ऊपर, जो कि पूसा बासमती नाइनटीन सेवेंटी नाइन, पूसा बासमती नाइनटीन एटी फाइव को लेकर है। तो यहाँ पे एक स्पेसिफिक टाइप दी है बासमती की और उसे पूछा है कि क्या ये जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस है, हर्बिसाइड टॉलरेंट राइस है, फोर्टिफाइड राइस है या फिर नन ऑफ द अबव. आपको बेस्ट आंसर चूज करना है यहाँ पर। सोचिए दस सेकंड का टाइम आपके पास है, क्या आंसर होगा, फिर करते हैं एक डिस्कशन इसको लेकर। चलिए time period is almost over. तो यहाँ पर हुआ क्या है, I A R I, I A R I क्या है, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट ने डेवलप किया है इंडिया का पहला, India's first ever non GM, genetically modified नहीं है, नॉन जीएम है, हर्बिसाइड टॉलरेंट राइस वैरायटी। वैसे यूजुअली अगर आप देखेंगे जितने भी इस तरीके की चीज़ें पैदा करी जाती हैं, चाहे वो हर्बिसाइड टॉलरेंट हो या फिर अगर कम भी पानी होगा तो भी अच्छे से फसल आप उगा सकेंगे, ये सब चीज़ें आपको जेनेटिकली मॉडिफाइड चीज़ों में ही या फिर प्रोडक्ट्स में ही मिलती हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है जेनेटिकली मॉडिफाइड की, अपनी अलग से प्रॉब्लम्स हैं कि उनको किसी ना किसी तरीके से जो फर्टिलिटी होती है सोइल की वो काफ़ी कम कर देते हैं। तो शॉर्ट टर्म के लिए जीएम क्रॉप अच्छी है, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं है। इसी वजह से non GM is a better option, जो कि हमारे यहाँ पे जो इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट है इन्होंने करके दिखाया है, क्योंकि हर्बिसाइड टॉलरेंट राइस वेराइटी इनके द्वारा पैदा करी गई है। Pusa Basmati 1979, Pusa Basmati 1985 are the two new rice varieties that contain mutated acetolactate synthesis. क्या है? एएलएस। इसमें क्या है? एएलएस है, एसीटोलैक्टेट सिंथेसिस। ये एक जीन है that makes it possible for the farmers, जिससे क्या होगा, जिससे आप हर्बिसाइड टॉलरेंट राइस वेराइटी जो है इसको पैदा कर पाएंगे, वो भी बिना जीएम के। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? B will be the correct answer. चलते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए, जो आपकी चावल की नई वेराइटी आई है उससे आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 को देखते हैं। What is the main purpose of Sentinel two satellites and Landsat satellites, जिसको रिसेंटली न्यूज में देखा गया है। टाइम पीरियड मैं शुरू कर देता हूं। क्या इसका पर्पस कम्युनिकेशन है, कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स हैं, ये क्या रिकॉनेसेंस सैटेलाइट है, सिक्योरिटी एजेंसी के लिए लेकर आई गई है, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स हैं, या फिर नन ऑफ द अबव। देखिए बहुत बार ऐसा हो सकता है कि सैटेलाइट के मल्टीपल पर्पस हों, लेकिन मेन पर्पस क्या है, तभी कहते हैं यूपीएससी के अंदर कई बार इस तरीके के ऑप्शंस होते हैं जहां पर आपको बेस्ट आंसर चूज करना होता है, इवन दो बेटर आंसर भी आपका ऑप्शन में होता है और गुड आंसर भी आपका ऑप्शन में होता है, लेकिन आपको चूज क्या करना है, आपको बेस्ट आंसर चूज करना है। लैंडसेट 9 एक नासा का सैटेलाइट है जिसे सक्सेसफुली लॉन्च किया गया अभी कैलिफोर्निया बेस से, और Landsat satellites are the earth monitoring satellites. ठीक है, विद द फर्स्ट जो इसमें लॉन्च किया गया था वो 1972 में लॉन्च किया गया था। They have collected images of our planet. तो हमारे यहाँ पे हमारी जो धरती है उसके ऊपर लैंड यूसेज कैसा है, लैंड यूसेज चेंज कैसे हो रहा है, फॉरेस्ट पहले कितना हुआ करता था, अब फॉरेस्ट कितना है, ठीक है, ये सब डेटा जो है, ये सब इन्फॉर्मेशन जो है वो इनके द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है। So these are the earth observation satellites. Answer क्या हो जाएगा? C will be the correct answer. ठीक है, तो यहाँ पे पर्पस ऑफ सैटेलाइट जो है वो कई बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि ये किस चीज के लिए ये सैटेलाइट लेकर आया गया है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ बात करता है air space map of India को लेकर। बताएं कौन सी स्टेटमेंट इसको लेकर करेक्ट है, कौन सा कथन सही है air space map of India को लेकर। नाउ पहली स्टेटमेंट कहती है ये अलाउ करता है सिविलियंस को कि वो ड्रोन्स जो है ऑपरेट कर सकें और साथ ही साथ नो फ्लाई जोन को डिमार्केट करता है। हो सकता है। It is developed by NIC, national informatics centre हमारा जो है उसके द्वारा मीटी के साथ मिलकर इसे बनाया गया है। 10 सेकंड का टाइम मैं शुरू कर देता हूं आपका, सोचिए इसके बारे में क्या आंसर होगा। Recently air space map of India जो है इसे लेकर आया गया ताकि ड्रोन्स का ऑपरेशन हमारी कंट्री में सही तरीके से किया जा सके। आप जानते हैं कि बीच में ड्रोन्स को लेकर काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस थी और वो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा इंपोज करी गई थी and for the right reasons. लेकिन जैसे जैसे हम चीज़ों को मैनेज करते जा रहे हैं उसी तरीके से हम यहाँ पर जो ये ड्रोन्स का एरिया है इसे भी थोड़ा सा लिबरलाइज करते जा रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा लॉन्च किया गया air space map of India ताकि ड्रोन्स के ऑपरेशंस करे जा सके।
Air space map of India जो है ये अलाउ करेगा सिविलियन ड्रोन ऑपरेटर्स को ताकि वो नो फ्लाइंग जोन जो है उसको डिमार्केट कर सके, चेक कर सके, ताकि वहां पर वो एंट्री ना करें। यहाँ पर तीन एरियाज में इसको डिवाइड किया है। आपका एरिया है रेड, आपका एरिया है येलो, आपका एरिया है ग्रीन। इन तीन एरियाज के अंदर इसे डिवाइड किया गया है। ग्रीन जोन जो है ये ऑफकोर्स जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पर आप बिना किसी परमिशन के जा सकते हैं, और इसी तरीके से रेड जो है वो टोटली मना किया हुआ है। येल-, येलो के अंदर आपको परमिशन जो है वो कुछ एजेंसी से लेनी पड़ती है, ठीक है। तो इस तरीके से तीन एरियाज को डिमार्केट किया है। बट हाँ, अगर आप स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट चलेंगे तो यहाँ पे जो पहली स्टेटमेंट है वो तो इनकरेक्ट हो जाती है। क्या एयर स्पेस मैप ऑफ इंडिया जो है ये किसके द्वारा लेकर आया गया है? यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा एयर स्पेस मैप ऑफ इंडिया को लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर एनआईसी वाली स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है, लेकिन हाँ, पहली जो स्टेटमेंट है वो आपकी करेक्ट हो जाती है। आंसर क्या होगा यहाँ पर? A will be the correct answer. जो आपका मैप है इसे वैसे डेवलप तो map my India and IT services के द्वारा किया गया है, इसमें डीजीसीए का भी रोल है और फाइनली सिविल एविएशन के द्वारा इसे लॉन्च कर दिया गया है, ठीक है। डेवलप किसके द्वारा किया गया है? Map my India and IT services के द्वारा। करेक्ट आंसर क्या होगा? ए। जो आज छह बजे हमारा लेक्चर होगा, जो हमारा करंट अफेयर्स का बैच चल रहा है, ये जो MCQs हैं इसकी फर्दर एक्सप्लेनेशन जो होगी, जैसे कि रेड जोन क्या होता है, येलो जोन क्या होता है, ग्रीन जोन क्या होता है, ये हम वहां पर करने वाले हैं, ठीक है। तो MCQs जो है आप अटेम्प्ट करें, यहाँ पर आपको बेसिक आइडिया चीज़ों के बारे में लग जाएगा। फॉर फर्दर एक्सप्लेनेशन हम लोग करंट अफेयर्स के अंदर तो डेफिनेटली पूरी तफसील से जो डेढ़ घंटे का हमारा लेक्चर रहता है वहां पर इसे डिस्कस करते ही हैं। चलिए चलते हैं यहाँ से आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर। उससे पहले आप लोग हंड्रेड डेज की जो सीरीज है वो सब्सक्राइब कर सकते हैं। This is for the students जो कि दो हज़ार बाईस के लिए तैयारी कर रहे हैं, और अगर आपको बेसिक आइडिया है अपनी प्रिपरेशन को लेकर then you can go for crack UPSC exam in hundred days. Hundred days के अंदर आप जो वेरियस एरियाज होते हैं स्टैटिक पोर्शन के उसको कवर कर सकते हैं। करंट अफेयर्स तो हम कवर कर ही रहे हैं। So this is the crash course for the student जो कि नेक्स्ट ईयर एग्जाम देना चाहते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपको बिल्कुल भी एग्जाम के बारे में आइडिया नहीं है, आप बिल्कुल बेसिक से शुरू करना चाहते हैं, then you can go for mission UPSC 2022। चलिए चलते हैं यहाँ से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। In which of the following states is Bassi wildlife sanctuary situated. तो बस्सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो कहाँ पर सिचुएट करती है, कहाँ पर लोकेट करती है? चार राज्यों के नाम आपको दिए हैं, गुजरात के अंदर, महाराष्ट्र, कर्नाटका या फिर राजस्थान। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने रिफ्यूज किया है अभी to vacate its order prohibiting mining operation within ten kilometre of Bassi wildlife sanctuary, Chittorgarh Rajasthan के अंदर है। तो यहाँ पे एनजीटी जो इस तरीके की डिसीजन लेने लेती रहती है कि कहाँ पर माइनिंग करनी है, कहाँ पर माइनिंग को रोकना है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी एनजीटी ने अपनी जो डिसीजन था उसको विड्रॉ करने से मना किया है और इस सेंचुरी को बचाने की कोशिश जो है वो करी गई है। कहाँ पर लोकेट करती है? चित्तौड़गढ़ राजस्थान में है। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर यहाँ पर हो जाएगा। बस्सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है चित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट में राजस्थान में, एंड ये लोकेट करती है जो बस्सी फोर्ट पैलेस है उससे सिर्फ पांच किलोमीटर की दूरी पे। 1988 में इसे एस्टैब्लिश किया गया था on the western border of Vindhyachal range, और इसके अंदर बस्सी एंड ओराई डैम, दो डैम जो है वो भी इंक्लूड करते हैं। तो वैसे भी ये काफ़ी सेंसिटिव एरिया हो जाता है क्योंकि डैम्स भी यहाँ पर अवेलेबल है। यहाँ पर अगर आप फ्लोरा फोना की बात करेंगे तो आपको wild boar, panther, mongoose, migratory birds, antelope, ये सभी जीव जो है मिल जाएंगे। Correct answer will be D. चलते हैं यहाँ से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 7। Question number 7 जो है वो ई एस जेड के बारे में है, इको सेंसिटिव जोन के बारे में पूछा गया है कि बताएं कौन सी स्टेटमेंट इको सेंसिटिव जोन को लेकर करेक्ट है, क्योंकि आप जानते हैं आपके प्रीलिम्स एग्जाम के अंदर जो एनवायरमेंट इकोलॉजी है वहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दो स्टेटमेंट्स यहाँ पे दिए हैं। An area of 10 square kilometre around the protected area, उसे कंपलसरी हम ई एस जेड मानते हैं। हो सकता है E S Zs are finalized by state government on the recommendation of National Board for Wildlife. तो किसके द्वारा रिकमेंडेशन दी जाती है, किसके द्वारा डिसीजन लिया जाता है, वो भी यहाँ पर दिया। सोचिए इसके बारे में। एनजीटी को लेकर ही ये क्वेश्चन बनाया गया क्योंकि आप जानते हैं कि जो बस्सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी चित्तौड़गढ़ राजस्थान में है, इसके आसपास के एरियाज के अंदर माइनिंग ऑपरेशन जो है वो मना किए गए थे, तभी ये क्वेश्चन जो है यहाँ पर बनाया गया। अब आते हैं यहाँ पे इकोलॉजिकल सेंसिटिव जोन। एक चीज ध्यान रखिएगा, इकोलॉजिकल सेंसिटिव जोन को इकोलॉजिकल फ्रेजाइल एरिया भी कहा जाता है। तो एग्जाम के अंदर दोनों में से कोई भी टर्मिनोलॉजी यूज करी जा सकती है। It is basically the area in India notified by Ministry of Environment, Forest and Climate Change around the protected area. ठीक है, जैसे कि नेशनल पार्क्स हो गए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हो गई। जो ई एस जेड का कॉन्सेप्ट है ये 2002 में आया था, कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, और 2002 में इसे लेकर आया गया और उसके बाद इसे इंप्लीमेंट किया गया। It adopted a strategy that held that area जो है 10 किलोमीटर रेडियस के अंदर, ठीक है, 10 kilometre radius of the protected area should be declared as ecological fragile zone and activities जो होगी वो यहाँ पर रेगुलेटेड तरीके से करी जाएगी। मतलब फ्री फ्लो रही, नहीं रहेगा एक्टिविटीज का, क्या रहेंगी एक्टिविटीज जो है वो रेगुलेटेड तरीके से करी जाएंगी। ठीक है, so this is not the 10 square kilometre area around the protected area, rather 10 kilometre की रेडियस की बात करी जाती है। और इसमें जो रेंज रखी गई थी, मान लीजिए कि कोई प्रोटेक्टेड एरिया है तो जीरो से टेन, जीरो से 10 किलोमीटर तक रेडियस में हम उस एरिया को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपकी कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या नेशनल पार्क है, ठीक है, तो इसकी रेडियस जो होगी उसमें 10 किलोमीटर तक, 0 टू 10 किलोमीटर तक एरिया को आप बचा सकते हैं। आप 5 भी कर सकते हैं, आप 10 भी कर सकते हैं, and in certain exceptional cases even 10 के बियॉन्ड 20 किलोमीटर या फिर ज्यादा किलोमीटर तक भी जा सकते हैं। ठीक है, सो ध्यान रखिएगा यहाँ पर पहली स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाती है because we are not talking about 10 square kilometre, we are talking about the radius जो कि 0 टू 10 तक वेरी कर सकती है, and in certain exceptional circumstances it can even go beyond 10 kilometre. कुछ सर्कमस्टेंसेस के अंदर 10 किलोमीटर की रेडियस के बियॉन्ड भी ये जा सकती है।
अगर हम सेकंड स्टेटमेंट की बात करते हैं, इकोलॉजिकल सेंसिटिव जोन या इकोलॉजिकल फ्रेजाइल एरिया जो होता है ये प्रोटेक्टेड एरिया है जिसे फाइनलाइज किया जाता है एक एक्सपर्ट कमेटी के द्वारा जो कि ministry of environment forest climate change की द्वारा बनाई जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखिएगा, national board for wild life का यहाँ पे रोल नहीं है। और यहाँ पर ये जो ministry of environment forest climate change की एक्सपर्ट कमेटी होती है ये प्रेजेंट करती है अपने प्रपोजल को स्टेट गवर्नमेंट को और फिर उसे फाइन ट्यून किया जाता है। दोनों स्टेटमेंट गलत होने की वजह से आंसर क्या हो जाएगा, D will be the correct answer. ठीक है, यहाँ पर मैं आपके ऊपर मैंने आपको दिखाए हुए हैं जो इंपॉर्टेंट हमारे एरियाज। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 के ऊपर जो कि ट्रॉपिकल साइक्लोन्स को लेकर पूछ रहे हैं। बताएं कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। सेंटर ऑफ द साइक्लोन, सबसे पहले तो अंडरलाइन करें, centre of the cyclone is stormy with a very high air pressure. तो जो सेंटर ऑफ द साइक्लोन होता है वहां पर काफी ज्यादा प्रेशर होता है और काफी स्टॉर्मी होता है, हो सकता है। Then the cyclone wind system circulates in an anti clockwise direction in the northern hemisphere और clockwise in the southern hemisphere. Basic question है बिल्कुल, क्योंकि आजकल आप जानते हैं कि साइक्लोन्स काफी न्यूज में है, साइक्लोन गुलाब जो था वो भी काफी न्यूज में था और ये बेसिक क्वेश्चन आपका NCERT से बनाया गया है क्योंकि करंट अफेयर्स को लेके जो क्वेश्चन होगा वो स्टैटिक में से ही पूछा जाएगा अगर इस तरीके का टॉपिक है तो। इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने कहा है कि जो साइक्लोन गुलाब है वो अभी वीकन हो रहा है, ठीक है, लो प्रेशर में, and will bring heavy rainfall in several states. तो यहाँ पे हमने देखा पीछे भी काफी सारे राज्यों के अंदर, इवन ईस्टर्न कोस्ट के ऊपर, वेस्टर्न कोस्ट के ऊपर, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल के अंदर काफी ज्यादा बारिश होती है, वो साइक्लोन गुलाब की वजह से देखने को मिली। सेंटर ऑफ द साइक्लोन जो होता है, जहां पर साइक्लोन की आई होती है, जिसे कहा जाता है आई ऑफ द साइक्लोन, वो सबसे काम एरिया होता है, ठीक है, वहां पे लो प्रेशर होता है और सबसे काम एरिया होता है। तो पहली स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाते हैं। Basic NCERT text book question था ये तो। साइक्लोन विंड सिस्टम जो है बिल्कुल ठीक है, अगर आप देखेंगे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये एंटी क्लॉकवाइज घूमता है और सदर्न हेमिस्फीयर में ये क्लॉकवाइज घूमता है, तो सेकंड स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी, आंसर विल बी बी। अब यहाँ पर ज्योग्राफी के जो लेक्चर्स हैं exam dot netmock dot com पे, वहां पर मैंने इन चीज़ों के बारे में एक्सप्लेन किया है। तो क्वेश्चन नंबर 8 जो है वो भी हमारा कंप्लीट होता है। अभी दो मैप के क्वेश्चन मैं आपको देने वाला हूँ, so be ready for that. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 9। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 जो है बात कर रहा है कि बताएं कौन सा पेयर आपके यहाँ पर करेक्टली मैच करता है। आप जानते हैं ब्लू जो हमारी बीचेज है, ब्लू ब्लू फ्लैग्स बीचेस जो है उसका नंबर अभी इंक्रीज हुआ है और जो एफ डबल ई के द्वारा सर्टिफाइड किया जाता है, सर्टिफिकेशन दिया जाता है, उसके तहत आपने कुछ नई बीचेस को भी एंटर किया है। तो यहाँ पर कुछ बीचेस के नाम दिए और उनकी लोकेशंस के नाम दिए, आपको बताना है कि कौन सा करेक्टली मैच कर रहा है। फिर मैं आपको भारत के अंदर जितनी बीचेस अवेलेबल हैं, क्योंकि पहले एक्स अमाउंट ऑफ बीचेस थी और दो अभी नई ऐड हुई हैं, पहले कितनी थी बताइए मुझे कॉमेंट सेक्शन के अंदर, उनके नाम मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे ईडन बीच क्या पुदुचेरी से है, एक बार देखिए यहाँ पर सारी बीचेस जो है आपको एक बार मैं इस इन्फोग्राफिक में जो गवर्नमेंट का इन्फोग्राफिक है ministry environment forest climate change का, गोगला बीच आपकी दीव में है, शिवराजपुर बीच गुजरात में, देन कासरगोड बीच है आपकी कर्नाटका में, देन आपका पुदुबिद्री है कर्नाटका में, कपड़ बीच अभी ऐड करी गई थी केरला के अंदर है, और इवन जो आपकी ईडन बीच है इसको भी अभी ऐड किया गया, कोवलम बीच तमिलनाडु की है, गोल्डन उड़ीसा की, एंड देन रुद्रनगर है अंडमान निकोबार की, ऋषिकोंडा फ्रॉम आंध्र प्रदेश। ठीक है, तो ये कुछ बीचेज हैं हमारे पास, अभी 10 बीचेज यहाँ पर अवेलेबल है।
तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे, क्योंकि तीनों ही करेक्टली मैच कर रहे हैं, बिल्कुल सही लोकेशन दी है, D will be the correct answer. आपको सारी बीचेस की लोकेशन पता होनी चाहिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है, रटे हुए नाम ना हो तो भी चलेगा, लेकिन हाँ एटलीस्ट ये जरूर हो कि अगर एग्जाम में आता है तो आप उसको आइडेंटिफाई कर पाए। लास्ट क्वेश्चन पूछता है अरावली कहाँ से पास करता है? दिल्ली से, हरियाणा से, गुजरात से। दस सेकंड का टाइम शुरू कर देता हूँ। राजस्थान से करता है, ये तो सभी को पता है, ये तो हम जब स्कूल में थे तब से मैप के ऊपर ड्रॉ करते आ रहे हैं अरावली को, लेकिन वैसे और कौन कौन से राज्यों में से होकर जाता है ये आपको बताना है। So basically it starts from Delhi, Haryana से होते हुए गुजरात और राजस्थान में तीनों चारों जगहों से रादर ये जाता है। ठीक है, एक बार मैप के ऊपर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो शुरुआत होती है इसकी दिल्ली हरियाणा से और फिर राजस्थान से होता हुआ गुजरात में ये खत्म होता है। तो अरावली जो रेंज है आपकी वो इन्हीं राज्यों के है, सारों राज्यों के अंदर। तो यहाँ पे दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान से होते हुए गुजरात तक। ठीक है, चलिए
Provincial schools of architecture, provincial schools of architecture को लेकर तीन स्टेटमेंट्स आपके सामने हैं और पूछा कि बताएं इसको लेकर करेक्ट स्टेटमेंट आपकी कौन सी है। The Bengal school of architecture was characterised in its use of bricks and black marble. Bengal school of architecture जो था उसके अंदर ब्रिक और ब्लैक मार्बल का जो इस्तेमाल है वो किया जाता था, हो सकता है। The cities of Dhar and Mandu in the Malwa plateau became prominent seats of architecture. तो यहाँ पे धार और मांडू लोकेशन दे रखी है मालवा के अंदर, जो कि इसकी प्रोमिनेंट सीट्स बनी, ये भी हो सकता है। थर्ड है मालवा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर को हाइब्रिड स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर भी कहा जाता था। देखिए तीनों स्टेटमेंट्स प्रोविंशियल स्कूल्स को लेकर दे रखी है, वन बाय वन रीड करें और फिर देखेंगे इसके बारे में करेक्ट आंसर हमारा क्या है। चलिए तो बंगाल स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर के बारे में जानते हैं। सबसे पहले इट वाज कैरेक्टराइज्ड, क्योंकि यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता था ब्रिक्स का और ब्लैक मार्बल का, तो ये स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल करेक्ट हो जाती है। बंगाल स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर के अंदर ब्रिक और ब्लैक मार्बल का इस्तेमाल सबसे ज्यादा किया जाता था। मालवा स्कूल पे चलते हैं। मालवा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर जो है इसे हाइब्रिड स्कूल नहीं कहा जाता था, रादर इसे पठान स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर कहा जाता था। मालवा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर को पठान स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर भी कहा जाता था। हेंस थर्ड स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाती है, और जैसी थर्ड स्टेटमेंट अगर आप एलिमिनेट कर देते तो सीधा ही आप ए पे पहुंच जाते। Cities of Dhar and Mandu जो है मालवा प्लेटू के अंदर वो प्रोमिनेंट सीट्स हैं आर्किटेक्चर की, ये भी बात बिल्कुल ठीक हो जाती है। आंसर आपका हो जाएगा ए। कुछ यहाँ पे आप देख सकते हैं, this is Kadam Rasul mosque, Gaur West Bengal के अंदर है। मालवा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर को पठान स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर कहा जाता था। It is also one of the finest specimen of environmental adaptation. तो मालवा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर के अंदर एनवायरमेंटल अडेप्टेशन की काफी सारी चीजें आपको मिल जाती हैं। लार्ज विंडोज यूज करी जाती थी वेंटिलेशन के लिए, लाइटली आर्च रहती थी, आर्टिफिशियल रिजर्वायर को भी रखा जाता था, एंड लोकली अवेलेबल मटेरियल का इस्तेमाल करके पूरा कंस्ट्रक्शन इसके अंदर किया जाता था। रानी रूपमती पवेलियन जो है वो भी आपका काफी फेमस है, जो कि आज यहाँ पे आप पिक्चर के अंदर देख सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which of the following school was patronise largely by Sharqi rulers? Sharqi rulers के द्वारा कौन सा स्कूल, चार स्कूल आपको सामने दिए, किसको फाइनेंस किया गया था, किसको पैट्रोनाइज किया गया था? क्या मालवा स्कूल को किया गया था, जौनपुर स्कूल को किया गया था, बीजापुर को किया गया था, या फिर पठान मालवा स्कूल को किया गया था? सोचिए, फिर करते हैं डिस्कशन।
चलिए देखिए यहाँ पर वैसे मैंने आपको बोलते हुए बता ही दिया ही, लेकिन आपको यहाँ पर दिमाग लगाना है क्योंकि देखिए मालवा को ही पठान कहा जाता है, तो ये दोनों तो आंसर हो ही नहीं सकते, दोनों में से एक ही होता आंसर, तो, तो इसको आप सीधा ही एलिमिनेट कर दीजिए। अब जो आपको डिसाइड करना है वो जौनपुर और बीजापुर के बीच में ही करना है, क्योंकि अगर उन्होंने मालवा स्कूल को पैटर्नाइज किया होता तो डी में ऑप्शन पठान ना दिया था, क्योंकि एक ही स्कूल के दो अलग अलग नाम है। तो आंसर हमारा हो जाता है जौनपुर स्कूल को उनके द्वारा पैटर्नाइज किया गया था। This style of architecture also come to be known as Sharqi style, क्योंकि शर्की के द्वारा फाइनेंस किया गया था, पैटर्नाइज किया गया था, हेंस शर्की स्टाइल भी कहा जाता है। And also avoided the use of minars, minars का इस्तेमाल नहीं किया जाता था इसके अंदर, ठीक है। चलिए एक यहाँ पे बी इसका आंसर हो जाएगा। इसका एक इंस्टेंस जो है वो देख सकते हैं आप, अटाला मॉस्क जौनपुर के अंदर। तो मीनार्स आपको यहाँ पे कहीं पे भी नहीं दिख रही होंगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is concerning Adil Shah को लेकर पूछा है कि आदिल शाह ने कौन से स्कूल को पैटर्नाइज किया था, मुगल स्कूल को, बीजापुर स्कूल को, मालवा स्कूल को, या फिर नन ऑफ द अबव। सोचिए। चलिए बीजापुर स्टाइल या फिर जिसको डेक्कन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर भी कहा जाता था, इसकी डेवलपमेंट हुई थी under the ruler Adil Shah. Adil Shah के अंडर में इसका पूरा डेवलपमेंट जो था वो देखा गया था। तो बीजापुर और the Deccan style of architecture, he constructed a number of mosques. तो काफी सारी मॉस्क जो थी वो उनके द्वारा बनाई गई थी, काफी सारी टूम्स जो थी वो भी उनके द्वारा बनवाई गई थी, एंड पैलेसेस, पैलेसेस जो थे वो भी उनके द्वारा बनाए गए थे। These were the unique features जो कि थे। और खास तौर पे एक और इंपॉर्टेंट फीचर था वो था use of three arched facade and bulbous dome. अब क्या होता है ये बल्बस डोम मैं दिखाऊंगा आपको, और थ्री आर्च्ड फैसेड जो है वो इसका एक यूनिक फीचर था। और यहाँ पे बनाया क्या क्या गया था, मॉस्क से लेके टूम्स तक पैलेसेस जो थे वो बनाए गए थे। B is the correct answer. अब इसमें बल्बस डोम क्या है, डोम कुछ इस तरीके से होता था, बिल्कुल गोलाकार आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, गोल गुंबज कहा जाता है इसे बीजापुर का। Special feature of Bijapur school was the treatment of its ceilings which were without any apparent support. Iron clamps and a strong plaster of mortar were used to give strength to its building. तो इसके अंदर जो सपोर्ट दिया गया था, पहली बात तो ये ध्यान दीजिएगा कि जो यहाँ पे सीलिंग्स है उनके साथ एक अलग ही तरीके का ट्रीटमेंट किया गया था, क्योंकि कोई भी जो सीलिंग्स होती थी उस पर कोई अलग से सपोर्ट नहीं होता था, लेकिन प्लास्टर जो होता था वो इतना स्ट्रांगली उसके ऊपर लगाया जाता था कि वो अपने आप ही स्ट्रांग हो जाए, ठीक है। तो आयरन क्लैंप्स जो आजकल यूज किए जाते हैं काफी जगह पे, उस तरीके से कोई भी जो आपका सपोर्ट है वो छतों के ऊपर नहीं यूज किया जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे छतों को सपोर्ट किससे दिया जाता था, जो प्लास्टर लगाया जाता था, जो मोटा यूज किए जाते थे वो काफी अच्छे से यूज किए जाते थे ताकि ये जो आपकी सीलिंग्स हो वो गिरे ना, ठीक है, ध्यान रखिएगा। Now this is a unique feature जो कि पहले के टाइम में आपको, अ, बीजापुर स्कूल के अंदर देखने को मिलेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which of the following pair या पेयर्स is और आर करेक्ट, कौन सी जोड़ी यहाँ पे सही है? बाबर मॉस्क इन पानीपत उन्होंने बनवाया था, हुमायूं सिटी दीनपना, शेरशाह किलाए कुना। सोचिए, फिट करते हैं डिस्कशन।
चलिए, तो यहाँ पे जो तीनों आपके पेयर्स दिए गए हैं तीनों ही करेक्टली मैच करें। बाबर के टाइम में मॉस्क इन पानीपत, हुमायूं के टाइम में सिटी दीनपनाह, शेरशाह के बारे में कुलाए कुना। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जब हुमायूं रूल कर रहे थे, हुमायूं का रीन चल रहा था, that period is marked with constant power struggle with Sher Shah Suri. Humayun एक तरफ थे और शेरशाह सूरी दूसरी तरफ, ठीक है। और इन्हीं कॉन्फ्लिक्ट की वजह से हुमायूं जो थे वो ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाए थे किस चीज़ के ऊपर, वो ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाए थे किसी भी तरीके की आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट के ऊपर। And he led to the foundation of Din Panah. Din Panah की शुरुआत तो खैर उन्होंने कर दी थी यहाँ पे, बट उसको फिनिश वो नहीं कर पाए थे, ठीक है। पर्शियन स्टाइल इस दौरान काफ़ी ज़्यादा फला फूला और इस पीरियड के अंदर ज़्यादा उस पर ध्यान दिया गया। हालांकि तीनों पेयर्स यहाँ पे करेक्ट है, तो आंसर आपका सी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number five, जो कि शेरशाह के बारे में ही अभी इन्हीं का जिक्र हो रहा था। शेरशाह के बारे में बताएं कौन सी स्टेटमेंट इनको लेकर करेक्ट दे रखी है। He undertook the reconstruction and extension of old Mauryan route and renamed it as Sadak e Azam. तो उन्होंने क्या किया था, एक पुराना जो मौर्यन रूट हुआ करता था उसको उठाया, उसको रिकंस्ट्रक्ट किया और उसको नाम क्या दे दिया, सड़क ए आजम दे दिया। हो सकता है। He ensured adequate presence of sarais and trees for travellers. तो जो यहाँ पे राहगीर होते थे, ट्रैवलर्स होते थे, उनके लिए इन्होंने इंश्योर किया कि सराइज बनाए जाए, ट्रीज बनाए जाए, जो उनके रुकने के लिए अगर वो ट्रीज के नीचे छांव में बैठना चाहते तो बैठ पाए। सराइज भी यहाँ पर बनाए गए, पानी पीने की जगह भी बनाई गई। सो पॉसिबल है। Sher Shah Suri's tomb was built at his birth place Old Delhi. Old Delhi के अंदर आपको उनका जो टूम्ब है, उनकी जो आपकी कब्र है वो मिल जाती है। सोचिए, फिर करते हैं डिस्कशन। चलिए, तो यहाँ पे जो सड़क आजम है वो बिल्कुल करेक्ट दिया है। मौर्यन रूट हुआ करता था एक पुराना, जिसको एक्सटेंड करके उसको सही तरीके से बना के रिकंस्ट्रक्ट करके सड़क आजम का रूप जो था वो शेरशाह सूरी के द्वारा दिया गया था। काफी सारे सराइज और ट्रीज भी उनके द्वारा बनाए गए थे ट्रैवलर्स के लिए। एट द सेम टाइम उनकी जो टूम्ब है, उनका जो मकबरा है वो सासाराम बिहार के अंदर लोकेट करता है, जो उनका बर्थ प्लेस भी है। It is not Old Delhi. तो आंसर क्या हो जाएगा, A will be the correct answer. ध्यान रखिएगा शेरशाह सूरी के बारे में सड़क आजम जो है वो काफी इंपॉर्टेंट अचीवमेंट थी उनकी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर। Which of the following statement is or are correct about architecture during Akbar reign. Akbar की रीन के दौरान आर्किटेक्चर को लेकर पूछा है कि बताएं करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, कौन सा कथन आपका सही है। The principal feature of construction during Akbar reign was the use of white sandstone. तो अकबर की जब रूल था तो उस वक्त व्हाइट सैंडस्टोन का जो इस्तेमाल था वो ज्यादा किया जाता था, वो प्रिंसिपल फीचर था कंस्ट्रक्शन का, हो सकता है। उन्होंने ट्यूडर आर्च जो थी उसको इंट्रोड्यूस किया था, फोर सेंटर्ड आर्च इसको कहा जाता था। He introduce the use of Tudor arch. सोचिए, फिर करते हैं डिस्कशन।
चलिए सबसे पहले तो ये चीज ध्यान रखिएगा, the principal feature of the construction during Akbar reigns, जब अकबर रूल कर रहे थे उनके टाइम में जो प्रिंसिपल फीचर था कंस्ट्रक्शन का वो था रेड सैंडस्टोन का इस्तेमाल किया जाता था, ना कि व्हाइट सैंडस्टोन का। Hence the first statement is incorrect. और जैसी ही पहली स्टेटमेंट इनकरेक्ट हुई, ए और सी को आपने कर दिया एलिमिनेट, मतलब आंसर या तो बी होगा या डी होगा। तो यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट को अगर हम देखते हैं, ट्यूडर आर्च का इंट्रोडक्शन उन्होंने किया था, तो यस इसे centred arch, four centred arch भी कहा जाता था। अभी मैं आपको एक पिक्चर के अंदर दिखाऊंगा, तो ये स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है। सो सेकंड स्टेटमेंट ठीक होने की वजह से आंसर आपका बी हो जाएगा। After Akbar ascended to the throne in Delhi in 1556, in 1556, the golden period of Mughal art and architecture जो था वो स्टार्ट हो गया था। तो बाबर के बाद आए हुमायूं, जो कि शेरशाह सूरी के साथ ही कॉन्फ्लिक्ट में क-, कह सकते हैं कि मसरूफ रहे, तो उनको ज़्यादा टाइम नहीं मिला। और हुमायूं के बाद जब अकबर आए तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम आर्किटेक्चर के एरिया में किया और तभी इसे golden period of Mughal art भी कहा जाता है। ट्यूडर आर्च देख लीजिए किस तरीके से होती है, तो ये आप देख सकते हैं फोर टाइप्स की जो आर्च थी। So this is the first one, then आपको ये बाहर दूसरी दिख रही है, second, third and this one the fourth. तो ये ट्यूडर आर्च की बात जो है वो करी जा रही थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 7, which of the following statement is और are incorrect about Agra fort. Agra fort के बारे में कौन सी स्टेटमेंट आपकी गलत है? पहली स्टेटमेंट कहती है the gardens inside the fort are built using the Charbagh style. Agra fort के अंदर जो गार्डन्स है वो चारबाग स्टाइल के हैं, हो सकता है। Most of the structures present inside the fort were done during the reign of Shahjahan. जो ये ज्यादातर स्ट्रक्चर्स जो बनाए गए थे फोर्ट के अंदर वो शाहजहां के टाइम पर बनाए गए थे। सोचिए फिर करते हैं डिस्कशन। चलिए, तो यहां पर जो आपकी पहली जो स्टेटमेंट है कि जो आगरा फोर्ट है वहां पर आपको क्या मिलता है, आपको चारबाग स्टाइल मिलता है। आप जानते हैं, हमने पढ़ा है आपका जो ताजमहल है उसके सामने भी आपको इसी स्टाइल में जो पार्क्स है वो मिल जाते हैं, जिसमें पूरा एरिया को इस तरीके से डिवाइड किया जाता है। ये जो सड़क होती है चलने का एक रास्ता होता है और इसके अंदर से पानी भी जा रहा होता है। एक बाग आपका यहाँ होता है, दूसरा बाग आपका यहाँ होता है, तीसरा बाग आपका यहाँ होता है, चौथा बाग आपका यहाँ होता है। So this is the Charbagh style. तो ये स्टेटमेंट आपकी ठीक है, रेड फोर्ट के अंदर भी आपको ये देखने को मिलता है। और ज़्यादातर जो स्ट्रक्चर्स थे जो कि फोर्ट के अंदर थे वो शाहजहां के टाइम पर ही बनाए गए थे। ये स्टेटमेंट भी आपकी ठीक है। तो आपसे पूछा गया था इनकरेक्ट कौन सी है, तो इनकरेक्ट तो कोई भी नहीं है, तो आंसर क्या हो जाएगा, D will be the correct answer. चलिए, so this is the Agra fort. ये देख सकते हैं, ये, ये सड़क चलने के लिए ये रास्ता है और ये आपको एक का, एक गार्डन दिख रहा होगा, एक गार्डन आपको ये दिख रहा है। इसी तरीके से आगे बढ़ेंगे तो ये आगे बढ़ती बढ़ती सड़क यहाँ तक आएगी और एक सड़क इस तरीके से जाएगी। एक पार्क तो आपको ये नंबर 1 दिख ही रहा है, so this is like this first park. ये आपको नंबर 2 पार्क दिख रहा है, so this is the second park. ऐसे ही यहाँ पे क्रॉस होगा, फिर तीसरा पार्क भी शुरू हो जाएगा और फिर चौथा पार्क भी शुरू हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। The following buildings were inside which city. ये चार बिल्डिंग्स के नाम दिए और आपसे पूछा है कि ये किस सिटी के अंदर है। बुलंद दरवाजा, पंचमहल, इबादत खाना एंड हिरान मीनार। ये चारों क्या भोपाल के अंदर एग्जिस्ट करते हैं, वाराणसी में है, आगरा में है या फतेहपुर सीकरी के अंदर है? सोचिए फिर करते हैं एक डिस्कशन।
चलिए देखिए, हिरन मीनार जो है it was built in the memory of Akbar's favourite elephant. जो अकबर द ग्रेट थे उनके फेवरेट एलिफेंट हुआ करते थे जिसका नाम था हिरान, ठीक है, उनकी याद में ये बनाया गया था हिरान मीनार, ध्यान रखिएगा हिरन मीनार कह सकते हैं। It also served as light house for travellers, जो ट्रैवलर्स होते थे उनके लिए लाइट हाउस का काम करता था। And it is uniquely designed and its exterior wall contains tusk like spikes. इसकी जो बाहर की वॉल है उसके अंदर जो हाथी के दांत होते हैं ना, उस तरीके से एक पैटर्न जो है स्पाइक्स जो है वो बने हुए हैं, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, ये सारे एग्जिस्ट करते हैं फतेहपुर सीकरी के अंदर, चाहे बुलंद दरवाजा हो, पंच महल हो, इबादत खाना हो या फिर हिरान मीनार हो। चलिए, सो यहाँ पे बुलंद दरवाजा आपके सामने है। बुलंद दरवाजा था imposing 40 metres red sandstone structure. तो ये आपका रेड सैंडस्टोन से बना है, 40 मीटर का स्ट्रक्चर है। ये 1576 एडी के अंदर बनाया गया था to commemorate Akbar's victory over Gujarat. जो अकबर ने गुजरात के अंदर अपनी जीत हासिल करी थी उसकी याद के अंदर ये बनाया गया है। It is the largest gateway of the world, largest gateway of the world भी इसे कहा जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 9। The following statement is और आर करेक्ट अबाउट जहांगीर। तो आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट जहांगीर को लेकर, तीन स्टेटमेंट्स दिए हैं, कौन सी स्टेटमेंट जहांगीर को लेकर करेक्ट है। He developed a number of gardens during his reign, example Shalimar Bagh in Kashmir. तो उन्होंने शालीमार बाग कश्मीर के अंदर एस्टैब्लिश किया था, डेवलप किया था, जहांगीर की बात हो रही है, ठीक है। Second, he also built the Moti Masjid at Bhopal. तो मोती मस्जिद जो भोपाल के अंदर बनी है वो भी उसके द्वारा बनाई गई है। And he also built his own tomb at Lahore. Lahore के अंदर अपनी टूम भी उसके द्वारा बनाई गई थी। सोचिए, फिर करते हैं एक डिस्कशन। चलिए, तो यहाँ पे अगर हम जहांगीर के बारे में बात करें तो yes, he developed the number of gardens during his reign and Shalimar Bagh in Kashmir was one such instances. तो उन्होंने शालीमार बाग कश्मीर के अंदर बनाया था और उनके टाइम पर काफी सारे गार्डन्स जो थे वो भी बनाए गए थे। तो पहली जो स्टेटमेंट है वो आपकी ठीक हो जाती है। उन्होंने अपनी टूम्ब लाहौर में बनाई थी, ये बात भी ठीक हो जाती है। यहाँ पर अगर बात करी जाए मोटी मस्जिद की, तो मोटी मस्जिद जो थी वो बनाई गई थी लाहौर के अंदर, ना कि भोपाल के अंदर। इवन दो भोपाल के अंदर भी आपको मिल जाएगी एक मोती मस्जिद नाम से, लेकिन यहाँ पे जहांगीर की बात हो रही है, so that was constructed in Lahore, hence the second statement आपकी इनकरेक्ट हो जाती है, आंसर आपका हो जाएगा सी। चलिए, तो यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है दिस इज द टूम्ब और टूम्ब ऑफ इत्मादे दौला आगरा के अंदर एग्जिस्ट करती है। और ये जो है जहांगीर की वाइफ नूर जहां ने बनाई थी। उन्होंने मेजर कंस्ट्रक्शन वर्क जो थे कुछ प्रोजेक्ट्स अपने हाथों में लिए थे। और यहाँ पर इत्मादुद्दौला की टूम जो है बनाई है, who was the father of Noor Jahan, ठीक है। During the reign of Jahangir उनकी वाइफ ने भी यहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क किया और tomb of Itmaduddaula father of Noor Jahan है जो आपको यहाँ पे सामने दिखाई दे रही है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर और आज का लास्ट क्वेश्चन है ये, तो कोशिश करिएगा करेक्ट करने की। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, आपको बताना है कि अबव स्टेटमेंट्स जो है वो किसको रेफर कर रही हैं, तो किस यहाँ पे बिल्डिंग की बात करी जा रही है। It was constructed in the memory of Arjumand Bano Begum. Arjumand Bano Begum की मेमोरी के लिए और मेमोरी के रूप में ये पर्टिकुलर बिल्डिंग को बनाया गया था। It had all the features of Mughal architecture including the use of calligraphy, Pietra Dura works. तो इसमें कैलीग्राफी, पेट्राडूरा वर्क आपको देखने को मिल जाता है। चारबाग स्टाइल गार्डन्स जो हैं वो भी आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं। क्या हम लाल किले की बात कर रहे हैं, कुतुब मीनार की बात कर रहे हैं, ताजमहल की बात कर रहे हैं या फिर मोती मस्जिद की बात कर रहे हैं? सोचिए, फिर करते हैं डिस्कशन। चलिए, तो यहाँ पे देखिए, अगर मैं लिखता मुमताज महल तो आपके लिए आंसर करना इजी हो जाता, लेकिन मुमताज महल का ही एक और नाम था जिसका नाम है आरजुमान बानो बेगम। तो मुमताज महल को ही आरजुमान बानो बेगम कहा जाता था। हेंस थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया क्वेश्चन और यूपीएससी ऐसे ही कोशिश करेगा आपसे क्वेश्चन पूछने की। So it was constructed in the memories of Arjumand Bano Begum, जिसको मुमताज महल भी कहा जाता था। और यहाँ पे कैलीग्राफी, पेट्राडूरा वर्क मिल जाएगा आपको, चारबाग स्टाइल मिल जाएंगे। और जैसे ही मुमताज महल आपको यहाँ पे पता चलता तो आप सीधा ही आ सकते थे ताजमहल के ऊपर। C would have been the correct answer for you. थोड़ा सा ईजी हो जाता आपके लिए। चारबाग स्टाइल कैसे, देखिए यहाँ पर भी बीच में यहाँ पे चलने का रास्ता है, बीच में मैंने आपको कहा था कुछ जगह पे पानी भी होता है, तो इस तरीके से एक प्लस का साइन बना होगा। एक पार्क आपको यहाँ दिखेगा, एक यहाँ दिखेगा, फिर एक यहाँ दिखेगा, एक यहाँ दिखेगा, चार टोटल इसके अंदर चार बाग स्टाइल से ये बना हुआ है।
Anglo Afghan war, first Afghan war के बारे में पूछा कि the first Anglo Afghan war was fought on the soil of Sindh. जो पहली एंग्लो अफगान वॉर थी वो सिंध की सॉइल पे, मतलब सिंध की ज़मीन पे लड़ी गई थी। हो सकता है English suffered terribly at the hands of Afghan. इसके अंदर अंग्रेज जो थे उनकी हार हुई थी अफगान से। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर हम इसको डिस्कस करें। चलिए, तो जो फर्स्ट अफगान वॉर थी वो हुई थी अमीर्स की ज़मीन पे, सिंध रीजन के अंदर। अमीर्स जो थे वो नहीं चाहते थे कि उनकी ज़मीन पे ये वॉर हो, लेकिन उनकी मर्ज़ी के बिना ये वॉर जो थी वहाँ पर कंडक्ट करी गई थी। तो पहली स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। इसके अंदर अंग्रेज़ों की हार हुई थी, तो ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। दोनों स्टेटमेंट ठीक होने की वजह से हो जाएगा आंसर सी। तो पहले तो जो अमीर्स थे सिंध के वो चाहते ही नहीं थे कि उनकी ज़मीन पे वॉर हो। दूसरा, जब वॉर हो भी गई तो दे वर नॉट रिवॉर्डेड, उनको किसी भी तरीके का अपनी लैंड के ऊपर ये वॉर कराने के लिए रिवॉर्ड दिया गया, ना ही इवन उनको thanks कहा गया उनकी सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए। तो इसी वजह से उनका जो डिसअफेक्शन था ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए वो फर्दर राइज हो गया था। तो हमारा फिलहाल यहाँ पे आंसर सी है। चलते हैं हम अभी नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है पूछ रहा है which of the following statement is और आर करेक्ट। अब यहाँ पे पूछा गया, दो स्टेटमेंट दी गई है बंदा बहादुर के बारे में, दो स्टेटमेंट है। पहली स्टेटमेंट कहती है Banda Bahadur took over after the death of Guru Gobind Singh. तो गुरु गोबिंद सिंह जी की डेथ के बाद बंदा बहादुर ने टेक ओवर किया था। हो सकता है बंदा बहादुर डिफीटेड फारूक सियर, बंदा बहादुर ने फारूक सियर को डिफीट कर दिया था। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर इसको डिस्कस करते हैं।
चलिए, तो गुरु गोबिंद सिंह को जाना जाता है जो हमारा सिख है, सिख को जो एक मिलिट्री सेक्ट के अंदर कन्वर्ट करने के लिए, और यहाँ पे इनका जो आप कह सकते हैं दारोमदार था वो लिया था बंदा बहादुर ने। तो यहाँ पे बंदा बहादुर सक्सीडेड गुरु गोबिंद सिंह, तो ये बिल्कुल स्टेटमेंट पहली ठीक है। लेकिन Banda Bahadur was defeated by Farrukhsiyar, not Banda Bahadur defeated Farrukhsiyar. तो फारूक सियार ने बंदा बहादुर को हराया था, इसी वजह से सेकंड स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाती है। हमारा आंसर हो जाएगा ए। कुछ और चीज़ें भी इसके बारे में हम आगे आने वाले क्वेश्चंस में देखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। पूछा गया which of the following statement is और आर करेक्ट, कौन सा कथन दोनों स्टेटमेंट्स के बारे में सही है। पहली स्टेटमेंट मिसल के बारे में है। मिसल के बारे में हम पहले भी काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं पिछले लेक्चर्स के अंदर। यहाँ पे पूछा गया मिसल का मतलब होता है एक साम्राज्य, एक राज्य, स्टेट हो सकता है। Bhangi is a type of misl, Bhangi एक टाइप की मिसल है। मैंने आपको बताया था कि बारह टाइप्स की मिसल है, वो कौन कौन सी है वो भी हम देखेंगे, बट फिलहाल यहाँ पे सोचिए क्या आंसर होगा। चलिए देखिए, मिसल जो है, misl is an Arabic word जिसका मतलब है इक्वल या अलाइक, और इसका दूसरा मतलब है स्टेट। तो पहली स्टेटमेंट इसी वजह से ठीक हो जाती है, तो क्योंकि यहाँ पे सिख जो है वो बारह मिसल में मतलब बारह स्टेट्स के अंदर डिवाइडेड था, ठीक है। और सत्रह सौ तिरसठ से सत्रह सौ तिहत्तर तक काफ़ी सारे यहाँ पे जो मिसल थी वो अपने अपने रीजन्स में एक्टिव हो रही थी सिख चीफ्टेंस के अंडर। जैसे कि ईस्ट की बात करें तो सहारनपुर में भी इनकी एक मिसल थी। अगर यहाँ पे वेस्ट की बात करें तो एटॉक एक रीजन है, वहाँ पर भी इनकी मिसल थी। साउथ में जाते तो मुल्तान तक ये जो मिसल्स थी इनका दबदबा फैला हुआ था। भंगी क्या एक टाइप की मिसल है, तो सेकंड स्टेटमेंट भी हमारी ठीक है, भंगी भी एक टाइप की मिसल है, आंसर हमारा हो जाएगा सी। और दूसरी कौन कौन सी टाइप्स की मिसल्स हैं बारह मिसल्स में, वो हम देखेंगे अभी। ये वो रीजन है जो आप देख रहे हैं, ये हाईलाइटेड रीजन, जहाँ पे सिख्स जो थे यहाँ पे ईस्ट से लेके वेस्ट तक और साउथ में मुल्तान तक लेकर जो कि सिख एम्पायर फैली हुई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। उससे पहले हम एक बार बारह मिसल्स देख लेते हैं कौन कौन सी हैं। तो यहाँ पे हमारी पहले है आलूवालिया, बंगी जो हमारे क्वेश्चन में थी, दालेवालिया, देन है फैजलपुरिया, कन्हैया, करोरा सिंघिया, नकाई, निशानिया, फुलकिया, रामगढ़िया, शुक्राचार्य, शाहिद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, which is question number four, six के बारे में ही है। Which of the following statement is और are correct about six. Six के बारे में कौन सी स्टेटमेंट ठीक है। पहली कहती है Mahan Singh was son of Ranjit Singh. Mahan Singh जो थे वो रंजीत सिंह के सन थे, हो सकता है। Ranjit Singh showed an early acumen of political affairs. तो रंजीत सिंह जो थे ये पॉलिटिकल अफेयर्स में उनका एक्यूमन था, वो काफ़ी इंटेलिजेंट थे इस एरिया के अंदर, ये भी हो सकता है। All the important misls were in state of disintegration. जितनी भी मिसल थी, बारह मिसल्स थी, वो एक डिसइंटीग्रेशन के स्टेट में थी, ये भी हो सकता है। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, अगर आपको याद हो पिछले वीडियोस की हमने एक्सप्लेनेशन में जब हम सिख के बारे में थोड़ा बहुत हमने पढ़ा था, जब हम ब्रिटिशर्स के बारे में पढ़ रहे थे, तो हमने देखा था कि महान सिंह के बेटे थे रंजीत सिंह, ना कि रंजीत सिंह के बेटे थे महान सिंह। तो इसी वजह से पहली स्टेटमेंट हो जाती है गलत। और बात करी जाए डिसइंटीग्रेशन की, तो यस, ग्यारह बारह में से ग्यारह मिसल्स ऐसी थी जो कि डिसइंटीग्रेशन की स्टेज में थी, लेकिन एक ऐसी मिसल थी सुकचरिया,
मिसल, जो कि डिसइंटीग्रेशन की स्टेज में नहीं थी, इसको हेड कर रहे थे रंजीत सिंह के पिता महान सिंह। तो यहाँ पे तीसरी स्टेटमेंट भी आपकी गलत हो जाती है। Ranjit Singh showed an early acumen of political affairs, yes second statement हमारी ठीक है। पॉलिटिकल अफेयर्स में उनका एक्यूमेन काफ़ी अच्छा था, काफ़ी अच्छे से वो डील करते थे पॉलिटिकल चीज़ों को। तो हमारा यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा सी, क्योंकि सिर्फ सेकंड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 5। Who was appointed as governor of Lahore by Zaman Shah? Zaman Shah ने इन चारों में से किसको लाहौर का गवर्नर जो था वो अपॉइंट किया था? क्या वो शाइस्ता खान को किया था, वॉरेन हेस्टिंग को, महान सिंह को या रंजीत सिंह को? सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, क्योंकि ज़मन शाह जो थे वो एक अफगान रूलर थे, ठीक है, और लाहौर जो रीजन था पंजाब वाला रीजन था, तो डेफिनेटली किसी पंजाब के रूलर को ही देंगे, तो वॉरेन हेस्टिंग, शाइस्ता खान यहाँ से एलिमिनेट हो जाते हैं। यहाँ पे जो गवर्नर बनाया गया था वो रंजीत सिंह को बनाया गया था, because Ranjit Singh उस टाइम पे उन्होंने जो सेंट्रल पंजाब वाला रीजन था वो कार्व आउट कर लिया था सिख एम्पायर के लिए। ये 1799 के आसपास टाइम था और इसी टाइम पर ही उनको लाहौर का गवर्नर बनाया गया। फिर धीरे धीरे उन्होंने काफ़ी सारी टेरिटरीज को कैप्चर करना शुरू किया, जैसे कि 1805 के अंदर उन्होंने जम्मू एंड अमृतसर इसको एक्वायर किया। Then जो पॉलिटिकल कैपिटल थी, लाहौर को पॉलिटिकल कैपिटल माना जाता था, उसको यहाँ पे एक्वायर किया। फिर रिलीजियस कैपिटल जो कि अमृतसर को माना जाता था उसको यहाँ पे एक्वायर किया। धीरे धीरे जो पूरा पंजाब रीजन है वो रंजीत सिंह के अंडर आ गया था। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा डी, क्योंकि गवर्नर ऑफ लाहौर ज़मन शाह ने किसको बनाया था, रंजीत सिंह को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो क्वेश्चन नंबर 6 है। ट्रीटी ऑफ अमृतसर के बारे में पूछ रहा है कि ट्रीटी ऑफ अमृतसर जो थी वो किस किस के बीच में साइन करी गई? क्या ब्रिटिश और महान सिंह के बीच में, मुगल्स और रंजीत सिंह के बीच में, मराठास और रंजीत सिंह के बीच में, या ब्रिटिश और रंजीत सिंह के बीच में? सोचिए क्या आंसर होगा, फिर इसको हम डिस्कस करेंगे। चलिए, तो 1809 के अंदर ट्रीटी ऑफ अमृतसर जो थी वो साइन करी गई थी ब्रिटिश और रंजीत सिंह जी के बीच में। और यहाँ पे हुआ क्या था, बेसिकली जो नेपोलियन था, तो नेपोलियनिक डेंजर जो था 1809 तक वो रिसीड कर चुका था, मतलब उसका कोई खतरा नहीं था। नेपोलियन का खतरा पूरे तरीके से जो आपका नॉर्थ वेस्टर्न रीजन है हमारा वहाँ से जा चुका था और अंग्रेज़ों ने अपने आप को असर्ट करना शुरू कर दिया था और अपनी पावर को दिखाते हुए यहाँ पर जो ट्रीटी ऑफ अमृतसर थी वो साइन करवाई गई रंजीत सिंह जी से। तो आंसर हमारा हो जाएगा डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि ट्रीटी ऑफ अमृतसर के बारे में ही है। पूछा गया कि ट्रीटी ऑफ अमृतसर के बारे में जो टर्म्स दे रखी है उसमें से कौन सी स्टेटमेंट ठीक है। पहली, It checked one of the most cherished ambitions of Ranjit Singh to extend his rule over the entire Sikh nation. तो जो रंजीत सिंह थे वो पूरे सिख नेशन के ऊपर जो अपना रूल को एक्सटेंड करना चाहते थे वो इसके थ्रू चेक हो गया, मतलब रुक गया ट्रीटी ऑफ अमृतसर के थ्रू। हो सकता है Ranjit Singh was compelled by political compulsion to sign the tripartite treaty. तो ये जो ट्राइपार्टाइट ट्रीटी थी ये साइन करने के लिए रंजीत सिंह को कंपेल किया गया था कोई पॉलिटिकल कंपल्शन के थ्रू। हो सकता है he allowed to give passage to the British army through his territories to attack Dost Mohammad. Dost Mohammad को अटैक करने के लिए उन्हें एक पैसेज जो था वो ब्रिटिश आर्मी को देना पड़ा, ये भी हो सकता है। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर इसको डिस्कस करते हैं।
चलिए, तो यहाँ पे बात करी जाए तो रंजीत सिंह जो थे अपने रूल को एक्सटेंड करना चाहते थे कि पूरे सिख नेशन के अंदर उनका रूल जो है वो एक्सटेंड हो जाए, लेकिन इस चीज़ को रोक दिया गया थ्रू ट्रीटी ऑफ अमृतसर, क्योंकि अंग्रेज़ अपने आप को असर्ट करने लगे थे। ये जो ट्रीटी थी पॉलिटिकल कंपल्शन की वजह से रंजीत सिंह को साइन करनी पड़ी, अदरवाइज वो ये ट्रीटी को कभी साइन नहीं करते और जो उनका ड्रीम था पूरा सिख नेशन के ऊपर रूल करने का, वो ड्रीम जो था रियलाइज हो जाता। लेकिन इस ट्रीटी को साइन करने के बावजूद भी जो पैसेज था अंग्रेज़ों को नहीं प्रोवाइड किया गया दोस्त मोहम्मद को अटैक करने के लिए। So he refuse to give passage to the British army through his territory कि आप हमारे रीजन से जाकर दोस्त मोहम्मद पे अटैक नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा आंसर जो होगा वो होगा बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 8, जो कि बात कर रहा है वेरियस स्टेटमेंट्स के बारे में और काफ़ी फैक्ट्स दिए हुए हैं इसके अंदर। पहला है Kharak Singh was the son of Ranjit Singh. तो रंजीत सिंह किसके बेटे थे? महान सिंह के। और ऐसा इनका कहना है कि रंजीत सिंह के बेटे का नाम था खड़क सिंह, हो सकता है। He was a capable ruler, तो खड़क सिंह एक केपेबल रूलर थे, ये भी हो सकता है। Navnihal Singh was the son of Kharak Singh, तो नवनिहाल सिंह जो थे वो खड़क सिंह के बेटे थे, ये भी हो सकता है। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, ये तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, महान सिंह के बेटे थे रंजीत सिंह। देखिए आपको लीनेज के बारे में जो है ना वो पता होना चाहिए, क्योंकि इससे आपको हिस्ट्री को समझने में काफ़ी आसानी हो जाती है। आपको पता है कि महान सिंह आए, उनके बाद रंजीत सिंह आए, उनके बाद खड़क सिंह आए, किस रूलर ने क्या चीज़ इंट्रोड्यूस करी और किस रूलर के टाइम में सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट हुई। तो यहाँ पे बात करी जाए Kharak Singh was the son of Ranjit Singh, तो ये बिल्कुल ठीक है, इनके बेटे थे ये, तो पहली स्टेटमेंट हो जाती है ठीक। और नवनिहाल सिंह जो थे वो खड़क सिंह के बेटे थे, तो तीसरी स्टेटमेंट भी हो जाती है ठीक। सेकंड स्टेटमेंट में पूछा गया कि क्या खड़क सिंह केपेबल रूलर थे, तो no, he was not capable at all. Reason अगर इसका आप यहीं से देख सकते हैं, क्योंकि सिख एम्पायर जो थी वो रंजीत सिंह के टाइम तक ही फ्लोरिश करी और उसके बाद ज़्यादा फ्लोरिश नहीं कर पाई, क्योंकि जो रूलर थे वो इतने केपेबल नहीं थे। तो आंसर हमारा हो जाएगा ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि सिख सक्सेशन के बारे में ही है। पूछा गया सिख सक्सेशन के बारे में कौन सी स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। Sher Singh was the son of Ranjit Singh, तो अगेन वही महान सिंह, रंजीत सिंह। बार बार इसको करके देखेंगे तो चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। बार बार मैं महान सिंह इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए कि महान सिंह के बेटे थे रंजीत सिंह, और यहाँ कहा गया कि शेर सिंह जो थे वो रंजीत सिंह के बेटे थे, हो सकता है। शेर सिंह सक्सीडेड नवनिहाल सिंह, तो आपको पता है शेर सिंह के, अगर शेर सिंह रंजीत सिंह के बेटे थे, रंजीत सिंह के बेटे थे खड़क सिंह भी, और खड़क सिंह के बेटे थे नवनिहाल सिंह। तो ऐसा कहा गया कि शेर सिंह जो थे उन्होंने नवनिहाल सिंह को सक्सीड किया, हो सकता है। Dilip was the son of Navnihal Singh, Navnihal Singh के बेटे थे दिलीप सिंह, ये भी हो सकता है। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो लीनेज पे क्वेश्चन है, तो महान सिंह के बेटे थे रंजीत सिंह, रंजीत सिंह के दो बेटे थे खड़क सिंह एंड दूसरे थे कौन, शेर सिंह। आपको पता है जो खड़क सिंह थे वो केपेबल रूलर नहीं थे, पहले तो इन्होंने ही रूल किया था, अपने फादर की गद्दी जो थी वो खड़क सिंह ने संभाली थी, ये केपेबल रूलर नहीं थे। और इनके बाद जो थे इनके बेटे नवनिहाल सिंह को जो पूरा का पूरा साम्राज्य था वो चला गया। लेकिन नवनिहाल सिंह की डेथ के बाद दूसरे भाई शेर सिंह ने सोचा कि क्यों ना मैं इस साम्राज्य को चलाऊँ, तो यहाँ पे शेर सिंह सक्सीडेड नवनिहाल सिंह, ये स्टेटमेंट ठीक है, पहली स्टेटमेंट भी आपकी ठीक है। अब बात करते हैं दिलीप सिंह की, क्या दिलीप सिंह जो थे वो नवनिहाल सिंह के बेटे थे, तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो है इनकरेक्ट।
दिलीप सिंह जो थे ये रंजीत सिंह के तीसरे बेटे थे और ये माइनर थे, ठीक है। तो जब शेर सिंह की यहाँ पे डेथ हुई तो तीसरे भाई ने सोचा कि क्यों ना गद्दी को मैं संभालूं, बिकॉज देखा जाए तो उनका उत्तराधिकारी जो है, तो यहाँ पे रंजीत सिंह जो थे उनका बेसिकली उत्तराधिकारी तो कौन बनेगा, दिलीप सिंह ही बनेंगे। तो यहाँ पे दिलीप सिंह क्योंकि माइनर थे उन्होंने किसके थ्रू रूल किया, अब उनको किसी ना किसी सपोर्ट की ज़रूरत थी, तो वहाँ पे एक महाराजा विद रानी जिंदान थी, रानी जिंदान के थ्रू, और उनके एक वज़ीर थे जिनका नाम था हीरा सिंह डोगरा, उनके थ्रू रूल करना शुरू किया। तो हमारा आंसर जो होगा वो होगा बी, क्योंकि दिलीप सिंह नवनिहाल सिंह के बेटे नहीं थे, वो रंजीत सिंह के बेटे ही थे। ये जो लीनेज है ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। एक बार नवनिहाल सिंह देख लेते हैं, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 10, जो कि फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर के बारे में बात कर रहा है, पूछ रहा है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। Sikh army crossing the river of Sutlej, basically इन्होंने कॉजेज के बारे में पूछा कि क्या ऐसे कारण थे जिसकी वजह से फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर हुई। सिख लोगों ने, जो सिख आर्मी थी उन्होंने क्या किया, सतलुज रिवर को क्रॉस किया, हो सकता है। Anarchy in the Lahore kingdom following the death of Maharaja Ranjit Singh, तो महाराजा रंजीत सिंह की जब डेथ हुई उसके बाद लाहौर के अंदर अनार्की जैसी सिचुएशन हो गई, इस वजह से फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर हुई, हो सकता है। Suspicions amongst the Sikh army arising from English military campaigns, अंग्रेज जो थे काफ़ी सारे मिलिट्री के कैंपेन्स कर रहे थे और सिख आर्मी जो थी उनको लगा कि ये चीज़ फ्यूचर में प्रॉब्लम कर सकती है, इस वजह से भी फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर हुई। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, कुछ सिचुएशन इंडिया चाइना जैसी ही है, जैसे ही क्या होता है इंडिया चाइना का जो एल ए सी का बॉर्डर है, ठीक है, यहाँ पे चाइनीज ट्रूप्स जब इकट्ठा होने लग जाते हैं तो हमें समझ में आ जाता है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है और हम भी अपने ट्रूप्स को एल ए सी के पास भेज देते हैं, राइट। इस टाइम पर भी ऐसा हुआ था, जो इंग्लिश ट्रूप्स थे उनकी संख्या जो थी वो लाहौर के पास बॉर्डर के पास काफ़ी इंक्रीज हो गई थी। तो समझ में आ गया था सिख आर्मी को कि अंग्रेज़ जो हैं कुछ बड़ा स्टेप करने वाले हैं, लेने वाले हैं, इस वजह से भी फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर जो का सस्पिशन, पहले तो सस्पिशन अराइज हुआ और उसके बाद it led to first Anglo Sikh war. तो तीसरी स्टेटमेंट हमारे यहाँ पे ठीक हो जाती है। महाराजा रंजीत सिंह के बाद डेफिनेटली क्योंकि खड़क सिंह आए थे तो उस वक्त सिख एम्पायर जो थी वो उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थी, वीक एम्पायर थी और अंग्रेज़ों के पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी थी उसे टेक ओवर करने के लिए। तो यहाँ पर यह भी एक एंग्लो सिख वॉर का कारण बना। देन सिख आर्मी जो थी उसने सतलुज रिवर को क्रॉस किया, अंग्रेज़ों को ये चीज़ पसंद नहीं आई और ये भी एक रीज़न बना, एक तरीके से ये पॉइंट दिया गया अंग्रेज़ों को कि अब आप अटैक कर सकते हैं। तो हमारा जो आंसर होगा यहाँ पे होगा डी। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं ट्रीटी ऑफ लाहौर के बारे में। पूछे गए which of the following statement या स्टेटमेंट्स इज और are correct about treaty of Lahore. Treaty of Lahore के बारे में कौन सा कथन सही है? पहली स्टेटमेंट कहती है war indemnity of more than 1 crore of rupee was to be given to English. तो ब्रिटिशर्स को यहाँ पे 1 करोड़ रुपए का जो वॉर का हर्जाना था, इंडेमनिटी थी, जो कॉम्पनसेशन के लिए पैसा दिया जाना था, वो इसमें बात करी गई। British resident established under Henry Lawrence, एक ब्रिटिश रेजिडेंट को हेनरी लॉरेंस के अंदर एस्टैब्लिश किया गया, ये भी हो सकता है। Naunihal Singh was recognise as ruler under Rani Jindan, तो नवनिहाल सिंह जो थे वो रूलर रिकॉग्नाइज करे गए अंडर रानी जिंदान। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर इसको डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, ट्रीटी ऑफ लाहौर जो साइन करी गई थी it was signed after first Anglo Sikh war. पहली एंग्लो सिख वॉर के बाद ये ट्रीटी साइन करी गई थी। It was a very humiliating treaty अगर सिख्स के लिए बात करी जाए तो, क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसे लोग थे, जैसे कि नाम बता दूं मैं, लाल सिंह,
एंड तेजा सिंह। इनकी वजह से सिख एम्पायर जो थी वो हारी, उनको कंसेक्यूटिवली 5 बार डिफीट्स मिली ब्रिटिशर्स की वजह से, क्योंकि इन लोगों ने अपने ही लोगों को यहाँ पे धोखा दिया। यहाँ पे इनकी ट्रेचरी की वजह से सिख्स हारे, अदरवाइज सिख्स जो थे काफ़ी पावरफुल एक एम्पायर थी। बात करी जाए सोल्जर्स कितने थे, देखिए अराउंड 25,000 सोल्जर्स जो थे वो ब्रिटिश की साइड थे और ऑलमोस्ट डबल सोल्जर्स जो थे वो किस साइड थे, वो सिख की साइड थे। तो यहाँ पे सिख्स का जीतना ऑलमोस्ट यहाँ पे डिसाइड हो चुका था। लेकिन आपको पता है ब्रिटिश जो लोग हैं वो अपनी ट्रेचरी और डिप्लोमेसी के लिए जाने जाते हैं और उसी चीज़ को यूज़ करते हुए उन्होंने इन दो लोगों को अपनी साइड किया और सिख्स को कंसेक्यूटिव डिफीट यहाँ पे दी और बाद में ट्रीटी ऑफ लाहौर को साइन किया गया। इसके अंदर 1 करोड़ रुपए की वॉर कॉम्पनसेशन जो थी उसकी मांग करी गई। साथ में ही ब्रिटिश रेजिडेंट जो थे, जो आपको पता था कि ये बेसिकली मीडिएटर होते थे, सारी इन्फॉर्मेशन जो थी जिस भी राज्य में ये रेजिडेंट बनते थे सारी इन्फॉर्मेशन ब्रिटिशर्स को प्रोवाइड करते रहते थे। तो यहाँ पे ये दोनों स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। नवनिहाल सिंह को रिकग्नाइज नहीं किया गया था रानी जिंदान के अंदर, rather it was Dalip Singh. Dalip Singh को यहाँ पे रिकग्नाइज किया गया था। कैसे? Recognise as a ruler under Rani Jindan. तो यहाँ पे तीसरी स्टेटमेंट गलत हो जाती है, आंसर आपका हो जाएगा बी, क्योंकि पहली दो स्टेटमेंट्स आपकी ठीक हैं। चलिए, तो ये हेनरी लॉरेंस के अंदर में नए रेजिडेंट को एस्टेब्लिश किया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, जो ट्रीटी ऑफ भैरोवाल की बात कर रहा है। ट्रीटी ऑफ भैरोवाल के बारे में पूछा गया कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ट्रीटी ऑफ भैरोवाल के बारे में कौन सा कथन आपका सही है। पहला, Rani Jindan was removed as regent, तो रानी जिंदान को हटा दिया गया था एक रीजेंट के तौर पर। The council consisted of 8 Sikh sardars presided over by the English resident. यहाँ पे एक काउंसिल हुआ करती थी, एक काउंसिल बनाई जानी थी जिसमें 8 सिख सरदार्स थे, जिनको कौन हेड करेगा, उनको एक इंग्लिश रेजिडेंट जो है वो प्रिसाइड करेंगे। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो ट्रीटी ऑफ भैरोवाल के अंदर ये चीज़ कही गई थी कि रानी जिंदान जो रीजेंट के तौर पे काम कर रही थी उसे रिमूव कर दिया जाएगा। तो पहली स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल ठीक है। और साथ में ही एक काउंसिल होगी जिसमें 8 सिख सरदार्स होंगे, जिसको हेड कौन करेगा, उसको हेड करेंगे इंग्लिश रेजिडेंट। तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपकी करेक्ट है। इसमें हमारा जो आंसर हो जाएगा वो होगा सी। एक बार ये देख लेते हैं जो इनकी काउंसिल थी वो किस तरीके से दिखती थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Next question is question number 3। हमने फर्स्ट एंग्लो सिख वार के बारे में पढ़ा था, तो पूछा जा सकता है तब कौन सी ट्रीटी साइन करी गई थी। हमने पढ़ा ट्रीटी ऑफ लाहौर को साइन किया गया था, राइट। अब आता है नेक्स्ट ट्रीटी के ऊपर, which of the following cause is और are correct about second Anglo Sikh war. तो सेकंड एंग्लो सिख वॉर के कॉजेज क्या थे, फिर ट्रीटी के बारे में भी पढ़ेंगे। क्या ये कॉज था कि Mulraj the governor of Multan was replace by a new Sikh governor. एक नए सिख गवर्नर ने मूलराज जो कि मुल्तान के गवर्नर हुआ करते थे उसको रिप्लेस कर दिया। ये कारण बना सेकंड एंग्लो सिख वॉर का, हो सकता है। Mulraj revolted and murdered 2 English officers accompanying the new governor. Mulraj ने रिवोल्ट किया और मर्डर कर दिया 2 अंग्रेज ऑफिसर का, और किसका साथ देते हुए, एक न्यू गवर्नर का साथ देते हुए। Sher Singh successfully suppress the revolt, और यहाँ पे जो रिवोल्ट हुआ उसे शेर सिंह ने सक्सेसफुली रिप्रेस कर दिया। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं।
चलिए देखिए, सेकंड एंग्लो सिख वॉर के कॉजेस के अंदर डेफिनेटली एक तो ट्रीटी ऑफ लाहौर साइन करी गई थी, इसके बाद एक ट्रीटी और हमने जो पढ़ी है that was treaty of Bhairowal. ठीक है, ये काफ़ी ह्यूमिलेटिंग ट्रीटीज़ थी क्योंकि इसके अंदर ऐसी टर्म्स रखी गई थी जो कि सिख्स के लिए एक्सेप्टेबल नहीं थी। यहाँ पर इन्हीं चीज़ों से फ्रस्ट्रेट होते हुए जो इनह्यूमन ट्रीटमेंट दिया गया रानी जिंदान को, उसको रीजन के तौर पे हटा दिया गया और बाद में उसे एज अ पेंशनर बनारस के अंदर सेटल कर दिया गया। ये सब चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं थी। यहाँ पे एक रीज़न और भी था, that was Mool, Mool Raj, the governor of Multan, उनको एक नए सिख गवर्नर ने रिप्लेस किया, तो ये बिल्कुल स्टेटमेंट ठीक है। मूल राज ने यहाँ पे रिवोल्ट किया और दो अंग्रेज़ों को मार दिया, ये स्टेटमेंट भी ठीक है। और ये जो रिवोल्ट किया गया था इसको सप्रेस करने के लिए शेर सिंह को भेजा गया, लेकिन शेर सिंह ने इसे सक्सेसफुली सप्रेस नहीं किया, रादर शेर सिंह ने मूल राज को ही ज्वाइन कर लिया और उसका साथ देना शुरू कर दिया। तो आंसर हमारा हो जाएगा डी, क्योंकि पहली दो स्टेटमेंट ठीक है, तीसरी स्टेटमेंट हमारी इनकरेक्ट है। तो this was about second Anglo Sikh war. अब बात करेंगे कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में कि सेकंड एंग्लो सिख वॉर के हमने क्या देखे अभी। अभी हमने देखे कॉजेस क्या थे। जो ट्रीटी साइन करी गई थी वो ह्यूमिलेटिंग ट्रीटीज थी सिख्स के लिए, इसी वजह से सेकंड एंग्लो सिख वॉर जो थी वो हुई थी। लेकिन अब इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए, अब सेकंड एंग्लो सिख वॉर के कॉन्सिक्वेंसेस आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट इसमें से ठीक है। First, surrender of Sikh army and Sher Singh in 1849, इसके अंदर सरेंडर कर दिया सिख आर्मी ने और शेर, शेर सिंह ने, हो सकता है। Warren Hasting became the first chief commissioner, यहाँ पे वॉरेन हेस्टिंग को फर्स्ट चीफ कमिश्नर बना दिया गया, हो सकता है। In 1853 the board was nullified and Punjab was placed under a chief commissioner. तो पंजाब को जो पहले की एक बोर्ड के अंदर में होता था उसे चीफ कमिश्नर के अंडर में डाल दिया गया। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं। तो सेकंड एंग्लो सिख वॉर के अंदर भी जो सिख्स थे उनकी डिफीट हुई, तो डेफिनेटली यहाँ पर उनको कुछ ना कुछ गिव अप करना पड़ेगा। तो सरेंडर किया गया सिख आर्मी द्वारा, और जो शेर सिंह थे जिन्होंने रिवोल्ट किया था और दो अंग्रेज ऑफिसर को मारा था, उनको भी यहाँ पे सरेंडर करना पड़ा। तो पहली स्टेटमेंट है ठीक। और यहाँ पे ये डिसाइड किया गया कि अब बोर्ड के अंडर में नहीं, एक चीफ कमिश्नर के अंडर में पंजाब को रखा जाएगा। 1853 में ऐसा डिसीजन लिया गया, तो बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पे जो फर्स्ट कमिश्नर इसके बने थे उनका नाम था जॉन लॉरेंस, ठीक है। तो it was not Warren Hastings, Warren Hastings नहीं थे, वो थे जॉन लॉरेंस। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर होगा वो होगा बी, फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट्स हमारी करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो रिंग फेंस पॉलिसी के बारे में है। मेंस के हिसाब से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। रिंग फेंस पॉलिसी के बारे में क्वेश्चन आ सकता है। यहाँ पे पूछा गया प्रीलिम्स के लिए ring fence policy was given by, कौन लेके आया था इस रिंग फेंस पॉलिसी को, ये थी क्या वो भी देखेंगे, बट पहले क्या लॉर्ड डलहौजी लेके आए थे, थॉमस कुक, जॉन लॉरेंस या वॉरेन हेस्टिंग्स। सोचिए क्या आंसर होगा। चलिए तो रिंग फेंस पॉलिसी के बारे में डिस्कशन करते हैं। तो अंग्रेज करते क्या थे बेसिकली, उन्होंने वेरियस बफर जोन्स जो थे वो बनाना शुरू कर दिए थे और रिंग फेंस पॉलिसी को यूज़ किया उन्होंने मैसूर के अगेंस्ट में और साथ में ही मराठास के अगेंस्ट में। तो यहाँ पे हुआ क्या, उन्होंने कुछ कुछ अपने एलाइज बनाने शुरू करे और उनको सब्सिडरी अलायंस साइन करवाना शुरू किया ताकि जो उनका दूसरा स्टेट होता था उसके अगेंस्ट में एक बफर क्रिएट किया जा सके। जैसे कि अंग्रेजों ने जो मराठा थे उनको यहाँ पे अपनी साइड किया और मैसूर के अगेंस्ट में उनको as a buffer zone use किया। सिमिलरली यहाँ पे हैदराबाद को भी इस तरीके से यूज़ किया गया और ऊपर के रीजन के अंदर अवध को भी यूज़ किया गया एज ए बफर जोन। तो अंग्रेज जो थे अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने आसपास जो थे बफर्स क्रिएट कर देते थे ताकि बाहर की ताकतें उनको किसी भी तरीके का नुकसान ना पहुंचा पाए। This was called the ring fence policy जो कि वॉरेन हेस्टिंग्स लेके आए थे। अगर बात करी जाए सब्सिडरी अलायंस की, सब्सिडरी अलायंस कौन लेके आया था? It was by Wellesley, तो ध्यान रखिएगा। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कौन लेके आया था? डलहौजी। तो ये क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं तो आपको पता होने चाहिए। तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो है डी से ही स्टार्ट हो रहा है, डलहौजी भी डी से है, तो ये तो याद करना आपके लिए वैसे ही आसान हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो पूछ रहा है वो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, which of the following statement is or are correct about policy of ring fence. Policy of ring fence के बारे में दो स्टेटमेंट्स दे रखी हैं, अब तो क्योंकि हम डिस्कशन कर चुके हैं आंसर करना आपके लिए आसान हो जाएगा। Warren Hastings followed a policy of ring fence which aimed at creating buffer zones. तो यहाँ पे जो वॉरेन हेस्टिंग्स थे उन्होंने पॉलिसी ऑफ रिंग फेंस को इंट्रोड्यूस किया जिसका मेन टारगेट था बफर जोन्स को क्रिएट करना। हो सकता है the policy of Warren Hastings was reflected in his war against Marathas and Mysore. तो मराठास और मैसूर के अगेंस्ट में जो उन्होंने वॉर छेड़ रखी थी, किसने? ब्रिटिशर्स ने, वहां पे इसको यूज किया गया। सोचिए क्या आंसर होगा, ऑलरेडी वैसे डिस्कस कर चुके हैं, ईजी हो जाता है क्वेश्चन अब। चलिए, तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे अंग्रेज़ हैं सेंटर में और ये अपने चारों तरफ बफर्स क्रिएट करते हैं, ठीक है, ताकि दूसरी जो ताकतें हैं इनको परेशान ना कर पाएँ। तो यहाँ पे बफर जोन क्रिएट किए जाते हैं और मैंने ये भी आपको बताया था मैसूर, मराठा, अवध, हैदराबाद, इन केसेस के अंदर ये पॉलिसी को यूज़ किया गया था। तो हमारा जो आंसर हो जाता है वो होगा सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि सब्सिडरी अलायंस को लेके है। Who introduce the system of subsidiary alliance. अभी पीछे हमने देखा था सब्सिडरी अलायंस किसने इंट्रोड्यूस किया था। अगर आपने ध्यान से देखा है वो क्वेश्चन को और उसकी एक्सप्लेनेशन को ध्यान से सुना है तो इसको आंसर करना आसान हो जाएगा। सोचिए क्या आंसर है इसका। चलिए, तो ये गवर्नर जनरल राइट है 1798 से 1805 तक, इनका नाम था लॉर्ड वेलेजली। इन्होंने क्या कहा था कि एक एम्पायर बिल्डिंग प्रोसेस जो है वो इंडिया में स्टार्ट किया जाएगा and under the system of subsidiary alliance उन्होंने ऐसा किया भी सही। The allying Indian state rulers, उनको कंपेल किया गया कि वो परमानेंटली स्टेशन करें ब्रिटिश फोर्सेस को। तो मान लीजिए यहाँ पे मराठास हैं और ये सब्सिडी अलायंस को एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे परमानेंट ब्रिटिश फोर्सेस जो हैं वो रहेंगी और इनका जो खर्चा होगा वो मराठास उठाएंगे। तो बेसिकली फोर्सेस ब्रिटिश की जो यहाँ पे ऑर्डर्स फॉलो किए जाएंगे वो ब्रिटिश के किए जाएंगे, लेकिन पैसा कौन दे रहा है इनको, इनके मेंटेनेंस के लिए मराठास दे रहे हैं। सिमिलरली मैसूर के अंदर भी इस चीज़ को फॉलो किया गया, अवध के अंदर भी किया गया, हैदराबाद के साथ भी किया गया, तंजोर के साथ भी किया गया, जहाँ पर ब्रिटिश फोर्सेज जो थी वो बहुत ज़्यादा फैल रही थी, लेकिन उनके सैलरी के एक्सपेंडिचर, दूसरे एक्सपेंडिचर जो थे वो वहाँ की जो रूलर्स हुआ करते थे वो उठा रहे थे। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर ऑफकोर्स बी है, लॉर्ड वेलेजली का ये पूरा कॉन्सेप्ट था, काफ़ी वाइल्ड कॉन्सेप्ट था, लेकिन काफ़ी सक्सेसफुल रहा ऑफकोर्स ब्रिटिशर्स के लिए। कौन कौन से एरियाज को सब्सिडी अलायंस में लिया गया, तो आप देख रहे हैं हैदराबाद को सत्रह सौ अठानवे में, अवध को अठारह सौ एक में, सेवनटीन नाइनटी नाइन में जब टीपू सुल्तान की डेथ हुई तब मैसूर को भी ले लिया गया और तंजोर को भी सेवनटीन नाइनटी नाइन के अंदर ले लिया गया। और यहाँ पे ब्रिटिश इंडिया जो है इसका मेजर चंक जो था, जो दूसरे प्रिंसली स्टेट का था, उनको धीरे धीरे सब्सिडी अलायंस साइन करवा के अपने कब्जे में करते गए अंग्रेज। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि पूछ रहा है which of the following statement is और आर करेक्ट, कौन सा कथन सही है। दो स्टेटमेंट्स दे रखी है, वन बाय वन देखते हैं। The first Indian state to fall into the subsidiary alliance was Hyderabad. पहला स्टेट जो सब्सिडरी अलायंस के जाल में फंसा वो था हैदराबाद, हो सकता है। It was 1787 that the company first insisted that the subsidiary state should not have foreign relation. 1787 में सब्सिडरी अलायंस के साथ जो स्टेट से अभी तक तो ये कहा जाता था कि आपने सब्सिडरी अलायंस साइन किया है अगर, तो हमारे यहाँ के जो ब्रिटिश ट्रूप्स हैं वो आपके यहाँ रहेंगे और उनका जो मेंटेनेंस के चार्जेस हैं वो आप देंगे। लेकिन क्या 1787 के अंदर ऐसा भी इंसिस्ट किया गया कि सब्सिडरी स्टेट जो है वो फॉरेन रिलेशन जो है वो नहीं रखेंगे? ये भी हो सकता है। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो जो आइडिया है वो वेलिजली का है, काफ़ी जीनियस आइडिया कहा गया था इसे। इसके अंदर नेगोशिएट किया जाता था, मान लीजिए किसी भी स्टेट को हरा दिया अंग्रेज़ों ने, उसके बाद कहते थे कि ठीक है हम आपकी जो टेरिटरी है वो नहीं ले रहे हैं, उस पर कोई फुल सॉवरेनिटी नहीं कर रहे हैं, हम नेगोशिएट कर रहे हैं। नेगोशिएशन इस तरीके से किया जाता था कि आप लोग अपने यहाँ पे हमारे ट्रूप्स को रखिए और उसका जो मेंटेनेंस चार्जेस है वो दीजिए। और यहाँ पे सबसे पहला जो स्टेट था इसके अंडर में आने वाला, it was not Hyderabad, it was Awadh. Awadh ने सबसे पहले इसको साइन किया था, पहली स्टेटमेंट गलत हो जाती है, लेकिन फॉरेन रिलेशन नहीं रखे जाएंगे, ये जो पर्टिकुलर क्लॉज था ये भी इंट्रोड्यूस किया गया, it was in 1787। Answer हमारा हो जाएगा बी। इस क्वेश्चन में एक ट्रिविया भी है जो हम डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि काफ़ी बुक्स ऐसी हैं जो कि कहती है कि फर्स्ट स्टेट जिसने सब्सिडी अलायंस को साइन किया था that was Hyderabad. तो कुछ बुक्स में आपको इवन कुछ ऑनलाइन वेबसाइट्स के ऊपर आपको हैदराबाद भी मिल जाएगा। इवन जो हमने यहाँ पे इमेज लगाई थी इसके अंदर भी 1798 हैदराबाद के सामने दिया गया है, लेकिन स्पेक्ट्रम के अंदर जो है अवध का नाम दिया गया है। इसके अलावा भी काफ़ी और जगह पर भी काफ़ी सारी बुक्स के अंदर अवध ही मैंशन किया गया है। तो हम जो है यहाँ पे फर्स्ट स्टेट जिसने ये सब्सिडी अलायंस को साइन किया था अवध ही कंसिडर कर रहे हैं। हालांकि कुछ बुक्स में कुछ वेबसाइट्स पर आपको हैदराबाद का नाम भी देखने को मिलेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 के ऊपर। Which of the following stage या stages is are correct about subsidiary alliance. Subsidiary alliance की मैं आपको बता दूं तीन स्टेजेस थी और यहाँ पे आपको मिलान करना है, बेसिकली पेयर्स को मैच करना है कि कौन सा करेक्ट है। फर्स्ट स्टेज जो थी उसमें कहा गया कि कंपनी यहाँ पे ऑफर करती थी help as a friendly Indian state with its troops. यहाँ पे जो इंडियन रूलर्स होते थे उनको अंग्रेज कहते थे आप हमारे ट्रूप्स को यूज़ करिए अगर आपको यूज़ करना है तो एज अ फ्रेंडली मेजर हो सकता है। Second stage, making a common cause with the Indian state. Second stage में कहते थे देखिए मराठास को कहते थे देखिए आपको मैसूर के अगेंस्ट में ट्रूप्स यूज़ करने हैं तो मैसूर तो हमारा दुश्मन भी है, तो आप हमारे ट्रूप्स भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आप हमारे दुश्मन के अगेंस्ट तो कर रहे हैं ना। तो ये सेकंड स्टेज थी, हो सकता है। Third stage, Indian ally was asked for army man. Third stage में इंडियन जो रूलर्स होते थे उनको कहा जाता था कि आप अपने फौजियों को, आप अपने आर्मी मैन को हमें दीजिए। क्या ये था? सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं।
चलिए देखिए एक बार स्टेजेस देख लेते हैं। फर्स्ट स्टेज में क्या होता था, कंपनी ऑफर करती थी कि आप हमारी हेल्प लीजिए, आप हमारे ट्रूप्स लीजिए, अगर आपको किसी पे अटैक करना है कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेकंड में कॉमन कोज को लिया जाता था, जैसे मराठास को अपनी साइड कर लिया ब्रिटिशर्स ने और मैसूर के अगेंस्ट में, ठीक है, तो ये भी बिल्कुल ठीक है। थर्ड स्टेज में Indian ally was asked not for man but for money. तीसरी स्टेज में कहा जाता था देखिए हम आपको अपने ट्रूप्स दे रहे हैं मैसूर के अगेंस्ट में, तो आप इसके बदले हमें क्या दीजिए, आप इसके बदले हमें पैसे दीजिए, ठीक है। और फोर्थ स्टेज थी इसकी कि अगर आप पैसे नहीं दे पाते हैं तब हम आपकी टेरिटरी को कैप्चर कर लेंगे, ठीक है। तो ये पूरा इनका प्लान हुआ करता था। तो यहाँ पे पहली जो दो स्टेजेस थी वो बिल्कुल ठीक थी, तीसरी स्टेज हमारी बिल्कुल गलत है, आंसर हो जाएगा बी। तीसरी स्टेज में यहाँ पे पैसे मांगे जाते थे, आर्मी मैन नहीं मांगे जाते थे। तो यहाँ पे हमारे नौ क्वेश्चन हो गए। लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आज के, जो कि सब्सिडी अलायंस के बारे में। Which of the following state accepted subsidiary alliance. तो सब्सिडरी अलायंस क्या निजाम ऑफ हैदराबाद ने एक्सेप्ट किया था, मैसूर रूलर ने किया था, अवध के नवाब ने किया था। ये जो चीज़ें हैं आपको आसान हो जाएगा आंसर करना अगर आपने पीछे के क्वेश्चंस अच्छे से देखे हैं। चलिए एक बार टाइमलाइन देख लेते हैं, और जो हमारा हैदराबाद और अवध का जो कॉन्फ्लिक्ट है कि पहले किसने साइन किया था, इसको भी हम इस क्वेश्चन के अंदर सॉल्व कर देंगे। देखिए नवाब ऑफ अवध जो थे इन्होंने बैटल ऑफ बक्सर 1764 के बाद ही सब्सिडरी अलायंस का जो सिस्टम था उसे ज्वाइन कर लिया था, ठीक है। तो 1764 में ही अवध के जो रूलर थे वो सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट कर चुके थे, लेकिन तब तक ये जो सिस्टम था सब्सिडरी अलायंस का सिस्टम जो था ये एक फॉर्मल वेल स्ट्रक्चर्ड सिस्टम नहीं था, तब तक ये वेल स्ट्रक्चर्ड नहीं बना था। तो बेसिकली इनफॉर्मल तरीके से चीज़ें करी जाती थी, लेकिन बाद में धीरे धीरे जब इसको एक वेल फॉर्मलाइज सिस्टम बनाया गया तब यहाँ पे हैदराबाद ने इसे 1800 में, मतलब नवाब ऑफ अवध से पहले जो था साइन कर लिया गया था। तो वैसे अगर देखा जाए क्रोनोलॉजिकली तो अवध ने पहले साइन किया, लेकिन जब ये पूरा अच्छे से एक सिस्टम के तौर पर डेवलप हो गया सब्सिडरी अलायंस सिस्टम, तब इसे हैदराबाद ने अवध से भी पहले साइन किया। हालांकि ट्रिविया अभी भी बना हुआ है कि पहले किसने साइन किया, तो ऑफकोर्स अगर यूपीएससी इस तरीके से क्वेश्चन पूछती है तो अब ये यूपीएससी पे ही डिपेंड करता है कि वो अवध को पहले मानेगी या हैदराबाद को पहले मानेगी। मेरे हिसाब से दोनों को ही कंसीडर किया जा सकता है और इसमें मार्क्स दोनों ही केसेस के अंदर दिए जाने चाहिए। तो यहाँ पे हैदराबाद में 1798 से 1800 में इसे साइन किया, 1801 में अवध ने, 1799 में मैसूर भी इसे साइन कर चुका था और तांजोर भी कर चुका था, जैसे हम पीछे देख चुके हैं। 1801 में पेशवास ने इसको कर दिया, 3 में भोसले ने कर दिया, सिंधियास ने 1804 में किया और यहाँ पे 1818 में राजपूत ने किया है और ऊपर होलकर्स ने किया है। तो यहाँ पे ये क्रोनोलॉजी है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए पूछा जा सकता है। अगर हम अवध और हैदराबाद के कॉन्फ्लिक्ट को हटा भी देते हैं, नेवरदलेस पूछा जा सकता है कि पेशवा ने पहले किया या फिर मैसूर ने पहले किया। ये सब चीज़ें काफ़ी क्लियर है और आपको पता होनी चाहिए। अब आंसर पे आते हैं तो तीनों ही नवाब ऑफ अवध हो, मैसूर के रूलर हो, हैदराबाद हो, ये जो है इन्होंने ये अलायंसेस जो थी वहाँ पर साइन करी थी। और अगर क्रोनोलॉजी की बात करी जाए तो ऑफकोर्स यहाँ पे पहले हैदराबाद ने करी, फिर मैसूर ने करी, फिर अवध ने करी, मतलब ये 1798, 1799, 1800, ठीक है। अगर हम फॉर्मलाइज्ड मतलब well structured subsidiary alliance system की बात करते हैं तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा डी।
पूछा गया है consider the following statement about Kushan rulers. Kushan rulers के ऊपर दो स्टेटमेंट्स हैं, आप बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन सही है।
तो पहली स्टेटमेंट कहती है statues of Kushan rulers have been found installed in a shrine at Math near Mathura. तो जो कुषाण शासक हुआ करते थे उनके जो स्टैचू है वो मथुरा के आसपास भी पाए गए हैं। हो सकता है many Kushan rulers also adopted the title Devaputra और सन ऑफ गॉड। तो काफी सारे कुषाण रूलर्स ऐसे हैं जिनको देवपुत्रा का जो टाइटल था वो भी दिया हुआ था। सोचिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो कुषाण रूलर्स की बात करें तो यस, यहां पर अगर मथुरा के आसपास देखेंगे वहां पे काफी सारे रूलर्स के जो स्टैचूज हैं वो पाए गए हैं और उसका रीजन ये है कि उनकी जो एम्पायर थी काफी ज्यादा एक्सपेंडेड थी। अभी मैं आपके ऊपर भी मैं आपको दिखाऊंगा तो समझ में आएगा आपको। सेकंड, जो कुषाण रूलर्स थे वो अपने आप को देवपुत्रा कहना भी कहलाया करते थे। उन्होंने जो देवपुत्रा का जो टाइटल था वो भी अडॉप्ट किया हुआ था, जिसे कहते थे वो सन ऑफ गॉड। चलिए, तो आंसर क्या हो जाएगा? C will be the correct answer. अब मथुरा में कैसे इनके स्टैचूज मिले, क्योंकि इनकी एम्पायर का एक्सपेंशन आप देख सकते हैं यहां पर, ये पूरा आपका जो चाइना वाला रीजन है वो भी इसके अंदर आपका ऊपर से आ जाएगा। Then यहाँ पे पाकिस्तान वाला रीजन है, अफगानिस्तान वाला रीजन है, देन इंडिया यहाँ पर कवर हो रहा है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। पूछा गया Prayag Prashasti is also known as, Prayag Prashasti को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? क्या इसे वाराणसी पिलर इंस्क्रिप्शन कहा जाता था, बनारस पिलर इंस्क्रिप्शन कहा जाता था, इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन या फिर नन ऑफ द अबव? सोचिए। चलिए देखिए, आप जानते हैं कि इलाहाबाद का ही नाम प्रयाग है। अगर इस फैक्ट को आपको पता है तो आंसर करना काफी इजी हो जाता है यहाँ पर। तो सी इसका करेक्ट आंसर है, प्रयाग प्रशस्ति, जिसे इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन भी कहा जाता है। इसमें कंपोज करे गए हैं, जो पूरे की पूरी प्रशस्ति कंपोज करी गई है संस्कृत के अंदर करी गई है और ये करी गई है हरिसेना के द्वारा। पूछा जा सकता है प्रयाग प्रशस्ति किसके द्वारा कंपोज करी गई है, किस भाषा में कंपोज करी गई, तो संस्कृत में करी गई है हरिसेना के द्वारा, ध्यान रखिएगा। हरिसेना कौन थे ये भी पूछा जा सकता है। So Harisena was a court poet. उस वक्त आपको पता होगा जो किंग्स होते थे अपने जो कोर्ट होती थी उसमें काफी सारे म्यूजिशियंस को, पोएट्स को जरूर रखा करते थे। तो समुद्रगुप्त जो थे उनकी कोर्ट में पोएट हुआ करते थे हरिसेना, उन्होंने प्रयाग प्रशस्ति लिखी थी संस्कृत के अंदर। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा समुद्रगुप्त को मोस्ट पावरफुल गुप्ता रूलर के तौर पे भी जाना जाता है। आंसर क्या हो जाएगा? C is the correct answer. So Prayag Prashasti में बेसिकली होता क्या है, जो आपके पिलर्स हुआ करते थे इनके ऊपर आप देख रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा फोटो के अंदर इस तरीके से इंस्क्रिप्शंस लिखी जाती थी। यूजुअली क्या होता था, किंग्स इसके ऊपर अपने बारे में ही लिखवाते थे, अपनी विक्ट्रीज के बारे में लिखवाते थे। या फिर जैसे अगर अशोका की बात करें, अशोका ने इनके ऊपर क्या लिखवाया था, जो वो धर्म का या फिर धर्म का संदेश देना चाहते थे, उन तरीके की, उस तरीके की चीजों को इस तरीके के जो पिलर्स होते थे उन इंस्क्रिप्शन के अंदर डाला गया था। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Next question talks about what is Agrahara. Agrahara क्या है? क्या ये कोई एक लैंड हुआ करती थी जो कि स्कूल्स को दी जाती थी? क्या ये लैंड टेम्पल्स को दी जाती थी? क्या ये लैंड फार्मर्स को दी जाती थी? या फिर ये ब्राह्मण्स को दी जाती थी? This is farmers. चलिए सोचिए।
अगर आपको थोड़ा सा हिंट दूं, आपको याद होगा हमने पहले भी जो सिक्स सेवंथ एट्थ क्लास की NCERTs थी वहां पर भी देखा था ब्रह्मदेय, आपको याद आ रहा होगा, पल्ली छंदम याद आ रहा होगा, हमने किया था पल्ली छंदम जो जैन्स को दी जाती है, ब्रह्मदेय, देवदेय याद आ रहा है आपको। इस तरीके की हमने अलग अलग टर्मिनोलॉजीज पढ़ी थी, कुछ उस तरीके से ये टर्मिनोलॉजी ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी के अंदर दी थी। सोचिए क्या आंसर हो सकता है। चलिए, अग्रहारा एक ऐसी लैंड होती है जो कि ब्राह्मण्स को ग्रांट करी जाती है, who is usually exempted from paying land revenue and other dues to the king. तो यहाँ पे एग्जम्पशन दी जाती है ब्राह्मण्स को, ये लैंड ब्राह्मण्स को दी जाती है और एग्जम्पशन दी जाती है कि लैंड रेवेन्यू उनको नहीं देना है या किसी भी तरीके का ड्यू जो है वो राजा को या किंग को नहीं देना है। चलिए, तो आंसर क्या हो जाएगा? Land granted to Brahmans. D is the correct answer. Question number fourth बात करता है पाटलिपुत्रा को लेकर। पूछा गया पाटलिपुत्रा को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। पहली स्टेटमेंट कहती है started as a village known as Pataligram. तो पाटलिपुत्रा जो था पाटलिग्राम के विलेज के नाम से शुरू हुआ था। हो सकता है इसका पुराना नाम पाटलिग्राम हो। मगध रूलर्स ने डिसाइड किया था कि वो अपनी कैपिटल को शिफ्ट करेंगे कहां से, पाटलिपुत्रा से राजगृह में। सोचिए, चलिए देखिए यहां पे नाम में ही ग्राम है, ग्राम मतलब गांव, गांव मतलब विलेज। तो यस, पहले इसका नाम पाटलिपुत्रा का नाम पाटलिपुत्रा सिटी तो बाद में बनी, एक अर्बन सेंटर तो बाद में बना, पहले ये पाटलिग्राम हुआ करता था। ठीक है, ध्यान रखिएगा, पहले इसका नाम पाटलिग्राम हुआ करता था और बाद में चल के इसका नाम पाटलिपुत्र हुआ। तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी हो जाती है करेक्ट। सेकंड स्टेटमेंट, क्या मगध रूलर्स ने अपनी कैपिटल को शिफ्ट किया था? यस, अगर स्टेटमेंट यहां तक होती तो बिल्कुल ठीक होती, लेकिन ये शिफ्ट हुआ था राजगृह से पाटलिपुत्र में, ठीक है, ना कि अदर वे अराउंड। तो वो आर से पी की तरफ गए थे, ना कि पी से आर की तरफ, ध्यान रखिएगा। तो राजगृह पहले कैपिटल हुआ करती थी मगध की और बाद में चल के पाटलिपुत्रा को कैपिटल बनाया गया। तो आंसर क्या हो जाएगा? A will be the correct answer. अब दोनों लोकेशन देख लीजिए। सो दिस इज पाटलिपुत्रा और ये राजगृह यहां पे हुआ करता था, ये शिफ्ट करी थी कैपिटल। ठीक है, आसपास की चीजों को भी जरूर देख लीजिए। वाराणसी कहां पे है, कौशाम्बी, मथुरा, कन्नौज। कन्नौज आप जानते हैं हमने पढ़ा था शुरुआती दौर में, सारी किंगडम से होती थी अलग अलग, इसको लेकर फाइट करती रहती थी एक दूसरे से। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पूछता है successful merchants were called. Successful merchants पुराने टाइम में उनको अलग अलग नाम से जाना जाता था अलग अलग भाषाओं में, और ये बन जाती हैं आपके लिए टर्मिनोलॉजीज। और टर्मिनोलॉजीज यूपीएससी का है फेवरेट एरिया क्वेश्चन पूछने के लिए। तो पहला है मासतुवन। तो मासतुवन जो है तमिल में सक्सेसफुल मर्चेंट्स को कहा जाता था, हो सकता है। देन सातावास प्राकृत के अंदर कहा जाता था। देन सैतीस संस्कृत में कहा जाता था। सोचिए,
चलिए देखिए, पुरानी सभ्यताओं के बारे में जब हम पढ़ते हैं, पुरानी सिविलाइजेशंस के बारे में पढ़ते हैं, तो हमने ये देखा है काफी जगहों से सील्स जो है वो मिली है। वही सील्स मेसोपोटामिया में भी मिली है, वही चाइना में भी मिली है, वही हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी मिली है। तो इससे पता चलता है कि ट्रेड जो था वो कहीं ना कहीं इन सभ्यताओं के बीच में इजिप्ट में भी मिली है, आपस में चल रहा था। ठीक है, यहाँ पर जो आपके मर्चेंट्स होते थे वो किस तरीके के प्रोडक्ट्स को ट्रेड करते थे? सोल्ट हुआ, ग्रेन हुआ, इवन जैसे आज के टाइम में होता है क्लोथ्स हुए, मेटल ओर्स हुई, स्टोन, टिम्बर प्रोडक्ट, इन सब चीजों का यूज किया जाता था। इवन मेडिसिनल प्लांट्स को भी एक्सचेंज किया जाता था, जैसे आज के टाइम में मेडिसिन को सेल परचेज किया जाता है। ठीक है, तो उस टाइम पे इन सब चीजों का इस्तेमाल किया जाता था। सक्सेसफुल मर्चेंट्स को डेजिग्नेट किया जाता था मासातुवन के तौर पे तमिल भाषा के अंदर, और उनको सातवाहास और सैंतीस कहा जाता था प्राकृत के अंदर। तो ये भी प्राकृत होगा और नीचे सैंतीस वाला भी प्राकृत होगा। थर्ड जो है संस्कृत नहीं है, आंसर हो जाएगा ए। स्पेशली बात करी जाए स्पाइसेस की, स्पाइसेस में भी खासतौर पे पेपर, अगर याद हो मैंने आपसे शुरुआती दौर में कहा था कि बताएँ ब्लैक गोल्ड किसको कहा जाता है, याद है आपको? वो ब्लैक गोल्ड कहा करते थे किसको? मैंने आपको बताया था ब्लैक कलर का स्पाइस था, क्या था वो? ब्लैक पेपर। तो ये काफी डिमांड में रहता था रोमन एम्पायर के अंदर, इवन दूसरी सभ्यताओं के अंदर भी। तो वहाँ पर टेक्सटाइल से लेकर मेडिसिनल स्पाइसेस ये सब चीजें प्रोवाइड करी जाती थी। इस तरीके से कुछ लोग मर्चेंट्स बनते थे और उनमें से कुछ सक्सेसफुल मर्चेंट्स बनते थे, और उनको किस नाम से बुलाया जाता था वो भी मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है गोल्ड कॉइन्स के बारे में पूछ रहा है, पूछा गया गोल्ड कॉइन सबसे पहले किसने इशू किए थे? राष्ट्रकूटा ने, कुषान्स ने, मुगल्स ने या फिर प्रतिहारास ने? सोचिए। चलिए, तो फर्स्ट सेंचुरी और कॉमन एरा के अंदर, बीसी नहीं है सीई है, ध्यान रखिएगा, कॉमन एरा के अंदर कुषान्स के द्वारा सबसे पहले जो, जो गोल्ड कॉइन्स थे उनको इशू किया गया था। They were virtually identical in weight with those issued by contemporary Roman emperors. तो उसी टाइम पे जो रोमन एम्परर्स ने इशू किए थे बिल्कुल वेट के अंदर उनसे मिलते जुलते थे और बिल्कुल आइडेंटिकल ही लगते थे। And the Parthian rulers of Iran, Parthian rulers Iran से थे, उन्होंने कॉइन्स इशू करे थे और at the same time Romans ने भी इशू करे थे और उनसे मिलते जुलते कॉइन्स जो थे कुषान्स ने गोल्ड कॉइन्स जो थे वो इशू करे थे। और यहाँ पर सेवरल साइट्स की बात करें नॉर्थ इंडिया से सेंट्रल एशिया तक ये कॉइन्स उनके पाए गए हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? कुषाण जो है करेक्ट आंसर है। किस तरीके से उनके सिक्के दिखते थे? कुछ इस तरीके से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो मेंस में आपसे पूछा गया था, numismatics is the study of which area. तो जो न्यूमिस्मैटिक्स है किस एरिया की स्टडी को कहा जाता है? मूर्तियों की स्टडी को, सिक्कों की स्टडी को, इंस्क्रिप्शन की स्टडी को या बरियल्स की स्टडी को? चलिए, numismatics is the study of coins. जब आप सिक्कों के, आपने देखा होगा काफी सारे लोगों को कॉइन्स को कलेक्ट करने का, इवन स्टैम्प्स को कलेक्ट करने का शौक होता है और वो इसके ऊपर स्टडी भी करते हैं, कौन सा सिक्का कब बना था, उसकी हिस्ट्री क्या है, कौन से राजा ने निकाला था, उसका मतलब क्या था, उसका मटेरियल क्या है, इन सब चीजों की जो स्टडी करते हैं उनको यहाँ पर पूरी की पूरी स्टडी को न्यूमिस्मेटिक स्टडी कहा जाता है। वो बेसिकली देखते हैं इंडिविजुअल विजुअल एलिमेंट देखते हैं, स्क्रिप्ट कौन सी लिखी हुई है, मेटलर्जिकल एनालिसिस करते हैं, कैसे उसे बनाया गया होगा, क्या प्रोसेस फॉलो किया गया होगा, ये सब चीजों की स्टडी करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं।
Question number eight, again coins के बारे में पूछा गया। कॉइन्स को लेकर दो स्टेटमेंट दिए, आप बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। Coins were also issued by tribal republics. तो यहाँ पे जैसे हमने कुषान्स के बारे में पढ़ा, रोमन्स के बारे में पढ़ा, ईरान के बारे में पढ़ा, तो ये कहा गया है कि ट्राइबल रिपब्लिक्स जो होती थी उन्होंने भी अपने सिक्के निकाले हुए थे, हो सकता है। देन पूछा गया योधय्यस ऑफ पंजाब एंड हरियाणा, उन्होंने भी कॉइन्स इशू किए थे, हो सकता है ये भी करेक्ट हो। सोचिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो सिक्स्थ सेंचुरी कॉमन एरा से ये पाया गया है कि गोल्ड कॉइन्स जो थे वो धीरे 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 कम होने लग गए थे, ठीक है। और कुछ लोग अलग-अलग हिस्टोरियंस अलग-अलग चीजें इसके ऊपर कहते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि, अ, काफी सारी किंगडम्स जो थी वो गरीब होने लग गई थी, उनका इकोनॉमिक क्राइसिस उनको फेस करना पड़ा था, इस वजह से गोल्ड कॉइन्स जो थे धीरे धीरे कम होने लग गए थे। फिलहाल ये तो आपका एक अलग से मेंस के लिए फैक्ट हो गया। क्वेश्चन पे वापस आते हुए, क्या ट्राइबल रिपब्लिक्स जो थी उनके भी सिक्के थे? तो यस, उनके भी सिक्के थे, और पंजाब हरियाणा से जो योधायस थे उन्होंने भी अपने सिक्के इश्यू करे हुए थे। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट एरिया है सिक्कों का, कौन कौन लेके आया कौन कौन नहीं लेके आया। कई बार लग सकता है हमें क्योंकि ट्राइबल कल्चर इतना ज्यादा एडवांस नहीं था तो हो सकता है उनके सिक्के ना हो, बट ऐसा नहीं है, उनके भी सिक्के थे। यहाँ पर कुछ इस तरीके से दिखते थे, उतने ज्यादा रिफाइंड नहीं थे जैसे आपने कुषान्स के देखे हो, but still their coins were also there. Question number nine को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ तीन स्टेटमेंट देके पूछ रहा है कि बताएं कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। इनकरेक्ट नहीं पूछा है, आपसे करेक्ट पूछा है। Most scripts used to write modern Indian language are derived from Brahmi. जो भी ज्यादातर स्क्रिप्ट्स हमारे यहाँ लिखी जाती है मॉडर्न इंडियन लैंग्वेजेस के अंदर, उसका जो ओरिजिन होता है वो ब्राह्मी से होता है, ये करेक्ट हो सकता है maybe. Second, Brahmi was mostly used in Ashokan inscription. Ashoka जो थे अपनी इंस्क्रिप्शन पिलर्स के ऊपर काफी सारी चीजें लिखवाया करते थे। आपको पता है उनको अपनी विक्ट्रीज के बारे में शुरुआती दौर में लिखवाने में और बाद में धर्म के बारे में लिखवाने में काफी ज्यादा रुचि थी, तो वो ब्राह्मी में लिखवाया करते थे, हो सकता है। James Fraser was able to decipher Ashokan Brahmi in 1838। तो जेम्स फ्रेजर जो थे उन्होंने अशोका की जो ब्राह्मी से लिखी हुई इंस्क्रिप्शन थी उसको डिसाइफर किया था 1838 के अंदर जो उन्होंने लिखवाई थी। तो यहाँ पे देखिए अशोका के साथ ब्राह्मी को जोड़ तो दिया गया है, तो हो सकता है सेकंड स्टेटमेंट के लिए इंडिकेशन दे रहा हूं कि करेक्ट है, लेकिन आपको सोचना पड़ेगा, हो सकता है दोनों ही इनकरेक्ट हो। चलिए, तो क्या ज्यादातर जो स्क्रिप्ट्स मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज में लिखी जाती है वो ब्राह्मी से डिराइव करी गई है? तो यस, बिल्कुल ठीक है, ब्राह्मी से उसे डिराइव किया गया है। इवन अशोकास के पीरियड की जो इंस्क्रिप्शन है ज्यादातर में ब्राह्मी का इस्तेमाल किया गया है, तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपकी करेक्ट हो जाती है। थर्ड स्टेटमेंट में प्रॉब्लम जहां हुई वो ये हुई, थर्ड स्टेटमेंट में it was not James Fraser, James Fraser नहीं थे, रादर कौन थे, जेम्स प्रिंसेप थे, जिन्होंने कुछ संस्कृत पंडित्स की हेल्प से अशोकन ब्राह्मी जो था उसे डिसाइफर करके बताया था। तो तीसरी स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाती है। First and second statement both of them are correct. Answer क्या हो जाएगा, B will be the correct answer. चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन के ऊपर। पूछा गया है खरोष्टी को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है।
The script used in inscription in the north west, तो यहाँ पे जो स्क्रिप्ट यूज करी गई थी इंस्क्रिप्शन के अंदर नॉर्थ वेस्ट के अंदर इसे, इसका इस्तेमाल किया गया था, हो सकता है। Some coins also contain the names of kings written in Kharosthi, तो कुछ ऐसे कॉइन्स हैं जिसके ऊपर जो राजा हैं उनका जो नाम लिखा गया वो खरोष्टी में लिखा गया। सोचिए, चलिए, तो खरोष्टी का इस्तेमाल, यस, जो सिक्के होते थे उनपे जो राजाओं का नाम होता था वहां पर खरोष्टी में लिखा होता था, कुछ इस तरीके से दिखती है खरोष्टी। और जो स्क्रिप्ट्स होती थी जो नॉर्थ वेस्ट के अंदर इंस्क्रिप्शंस थी वहां पर भी खरोष्टी का इस्तेमाल मिला है। तो दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारी हो जाती है करेक्ट। आंसर हो जाएगा हमारा सी।
पावर ऑफ द पार्लियामेंट को लेके पूछा गया है which of the following pair जो है वो करेक्टली मैच करता है concerning amending power of the parliament. Power जो अमेंडमेंट की होती है वो पार्लियामेंट के पास होती है, बट इसके concerning various cases time to time हुए हैं और आपको इन्हीं पेयर्स को मैच करना है। एक शंकरी प्रसाद केस है, Golaknath case, twenty fourth amendment, Kesavananda Bharati case. I am pretty sure आपने इन केसेस के बारे में जरूर पढ़ा होगा, लेकिन प्रॉब्लम यह आती है कि किस केस के अंदर क्या दिया गया है उसमें कंफ्यूजन हो जाती है जब भी इस तरीके का क्वेश्चन प्रीलिम्स के अंदर पूछा जाता है। तो पहले जो यहाँ पे वो कह रहा है कि शंकरी प्रसाद केस ने कहा था कि फंडामेंटल राइट्स को अमेंड किया जा सकता है, हो सकता है। गोलकनाथ केस ने कहा था कि फंडामेंटल राइट्स को अमेंड नहीं किया जा सकता, यह भी हो सकता है। ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट ने कहा था कि जो फंडामेंटल राइट्स है उसको अमेंड नहीं किया जा सकता। सिमिलरली केशवानंद भारती केस ने कहा था कि फंडामेंटल राइट्स को अमेंड किया जा सकता है। सोचिए, आपने इन केसेस के बारे में जरूर पढ़ा होगा, लेकिन मुझे पता है बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि उनको अभी ये याद नहीं है कि किसके अंदर अमेंडमेंट की पावर दी गई थी और किसके अंदर अमेंडमेंट की पावर को रिवोक कर लिया गया था। उसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, उसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए क्वेश्चन बनाया गया। सोचिए। चलिए, तो मैं आपको बताऊं, जहां पे शंकरी प्रसाद केस की बात आती है तो ये जो केस था इसके अंदर फंडामेंटल राइट्स को अमेंड करने की पावर दी गई थी, तो ये जो पेयर है हमारा करेक्टली मैच कर रहा है, और ये जो पावर थी ले ली गई थी वापस गोलकनाथ केस के अंदर। तो गोलकनाथ केस के अंदर फंडामेंटल राइट्स को अमेंड करने की पावर नहीं प्रोवाइड करी गई थी, तो सेकंड स्टेटमेंट भी हमारा जो सेकंड पेयर है वो भी करेक्ट है। ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के अंदर गोलकनाथ के जो यहाँ पे अमेंडमेंट करी गई थी उसको चेंज करके जो शंकरी प्रसाद वाला हमारा केस था उसी को ही अपहेल्ड किया गया था, मतलब यहाँ पे फंडामेंटल राइट को अमेंड करने की पावर दे दी गई थी और इसी चीज को फर्दर स्ट्रेंथन किया गया था केशवानंद भारती केस में विद द ये स्टार जो लगाया है change in the basic structure. तो यहां पे ये कहा गया था कि एज पर ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट हम जो है फंडामेंटल राइट्स के अंदर अमेंडमेंट कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है, मतलब पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो फंडामेंटल राइट को चेंज कर दे, लेकिन with the exception of basic structure, मतलब बेसिक स्ट्रक्चर में चेंज नहीं किया जाएगा। ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर को हम ऑलरेडी वेरियस लेक्चर्स के अंदर डिस्कस कर चुके हैं, तो ध्यान रखिएगा। अब आपको ये प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए कि किस केस के अंदर ये हमें परमिशन दी गई थी, किसके अंदर नहीं दी गई थी। आंसर हमारा ए है। यहाँ पे एक बार देख सकते हैं शंकरी प्रसाद के अंदर can amend the fundamental right, Golaknath के अंदर इसको उल्टा कर दिया गया। ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में फिर से शंकरी प्रसाद वाली जो यहाँ पे हमने डिसीजन लिया था बेंच ने, उसको कंटिन्यू किया और केशवानंद भारती केस के अंदर सिर्फ एक बेसिक स्ट्रक्चर का जो कॉन्सेप्ट था वो लेके आए। ध्यान रखिएगा इसको, very important question from prelims perspective. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट के ऊपर है। पूछा गया है कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है।
पहली कहती है it amended article 368 and declare there is no limitation on constituent power of the parliament. तो जो आपका फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट थी इसने क्या किया, इसने आर्टिकल 368 को चेंज किया और ये कहा कि जो पावर ऑफ पार्लियामेंट है वहां पे कोई भी लिमिटेशन नहीं रहेगी as per as constituent power is concern. Second, no amendment can be question in any court और any ground including contravention to fundamental right which exist even today. तो इसमें यह कहा गया था कि कोई भी अमेंडमेंट करते हैं तो उसको कोर्ट ऑफ लॉ में क्वेश्चन नहीं किया जाएगा अगर फंडामेंटल राइट्स के अंदर चेंजेस भी करे जाते हैं, अगर फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट में भी चेंजेस करे जाते हैं तो भी यहाँ पर कोर्ट ऑफ लॉ में नहीं जाएगा और ये आज भी एग्जिस्ट करती है। हो सकता है parliament was given the power to amend by addition, variation और repeal of the provision of the constitution. Parliament के पास कौन कौन सी चीज़ों की पावर थी? कोई भी वो एडिशन कर सकते हैं, वेरिएशन कर सकते हैं या किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन को रिपील कर सकते हैं। सोचिए क्या आंसर हो सकता है। चलिए देखिए फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट आपको पता है कि इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। इसमें काफी सारे बदलाव करे गए थे इसके थ्रू कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। तो पहली जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल ठीक है, इसमें 368 को अमेंड किया गया था और जो पावर ऑफ पार्लियामेंट थी ना उसको बहुत ज्यादा इंक्रीज कर दिया गया था। अनब्रिडल्ड पावर जो थी वो पार्लियामेंट को दे दी गई थी और यहाँ पे उसमें ये भी पावर दी गई थी कि अगर कुछ भी फंडामेंटल राइट्स को कॉन्ट्रावीन करता है, फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट में जाता है, तो उसको कोर्ट ऑफ लॉ में क्वेश्चन नहीं किया जाता। तो पार्शियली ये स्टेटमेंट ठीक है यहाँ तक, लेकिन विच एग्जिस्ट इवन टुडे, तो आज के दिन में ये एग्जिस्ट नहीं करती है। तो second statement, second letter part जो ऑफ द स्टेटमेंट है उसके गलत होने की वजह से गलत है। नेवरदलेस पहला पार्ट जो है स्टेटमेंट का कि इसके अंदर फंडामेंटल राइट्स के कॉन्ट्रावेंशन में भी कोर्ट ऑफ लॉ में जाने की इजाजत नहीं थी, ये बिल्कुल सही है। बात आती है थर्ड स्टेटमेंट की कि पार्लियामेंट को एडिशन, वेरिएशन, रिपील के पावर दी गई थी, तो यस ये जो हमारी स्टेटमेंट है ये भी ठीक है, आंसर हमारा हो जाएगा बी। ध्यान रखिएगा फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट को काफी इंपॉर्टेंस दी जाती है जब हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं और रीजन भी अब आपने देख लिया किस वजह से इसको इतनी इंपॉर्टेंस दी जाती है। अब आप मुझे बताएंगे कि जो चीजें फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से ऐड करी गई थी उसमें से कुछ चीजें ऐसी थी जो कि स्ट्राइक ऑफ कर दी गई थी, वो चीजें खत्म कर दी गई थी बिकॉज ऐसा लग रहा था कि बहुत ज्यादा पावर जो है वो पार्लियामेंट को दे दी गई है और वो वापस लेना जरूरी है। तो उसके लिए कौन सी अमेंडमेंट पास करी गई थी जिससे हमने बहुत सारी चीजें जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू ऐड करी थी उसको निरस्त कर दिया था या कहें न्यूट्रलाइज कर दिया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, मिनर्वा मिल केस को भी देख लेते हैं। पीछे हमने पढ़ा था कि जो जुडिशियल रिव्यू की पावर थी शुरू में तो वो नहीं रखी गई थी क्योंकि अगर फंडामेंटल राइट्स का भी कॉन्ट्रावेंशन होता था जुडिशियल रिव्यू को यूज नहीं किया जाता था, लेकिन बाद में मिनर्वा मिल केस के थ्रू जुडिशियल रिव्यू जो था ना इसको बेसिक स्ट्रक्चर माना गया है और इसी वजह से एक आ गया कि देखिए बेसिक स्ट्रक्चर को आप नहीं हटा सकते हो, मतलब जुडिशियल रिव्यू को आप ये नहीं कह सकते हो कि जुडिशियल रिव्यू सर्टेन केसेस में यूज ही नहीं किया जा सकता। मिनर्वा मिल केस 1980 में जो पुराने प्रोविजन थे कि जुडिशियल रिव्यू को यूज नहीं किया जाएगा उसे इनवैलिडेट किया और इसे बेसिक स्ट्रक्चर मानते हुए इसे इंप्लीमेंट किया गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर which is question number 3।
जो कि बात कर रहा है which of the following form of basic structure of constitution as per various judgment of the Supreme Court. क्योंकि आपको पता है कि जो हमारा बेसिक स्ट्रक्चर मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, कहीं पे भी कॉन्स्टिट्यूशन में अलग से मेंशन नहीं है कि ये 10 आइटम्स जो हैं ये बेसिक स्ट्रक्चर को फॉर्म करती है, लेकिन वेरियस सुप्रीम कोर्ट जजमेंट जो टाइम टू टाइम आती रहती है उसके अंदर बेसिक स्ट्रक्चर को डिफाइन किया गया है। जब भी कोई जजमेंट आएगी तो उसमें बता दिया जाएगा कि ये पर्टिकुलर चीज को हम बेसिक स्ट्रक्चर मान रहे हैं। तो इस तरीके से वेरियस जजमेंट जो है सुप्रीम कोर्ट की पिछले काफी सारे सालों में आई हैं और काफी सारी चीजें क्लियर हुई हैं कि क्या बेसिक स्ट्रक्चर है क्या नहीं है। नेवरदलेस कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं मेंशन नहीं है। आप यहाँ देख लेते हैं, क्या जुडिशियल रिव्यू जो है वो बेसिक स्ट्रक्चर है, हो सकता है। क्या फेडरल कैरेक्टर जो है कंट्री का वो एक बेसिक स्ट्रक्चर है, हो सकता है। पार्लियामेंट्री सिस्टम ये भी हो सकता है। Freedom and dignity of individual ये भी हो सकता है। सोचिए। चलिए देखिए, जुडिशियल रिव्यू तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, मिनर्वा मिल केस 1980 में ही बता दिया था कि जुडिशियल रिव्यू जो है वो बेसिक स्ट्रक्चर है। बाकी बाद में बात करी जाए तो फेडरल कैरेक्टर हो कंट्री का, या पार्लियामेंट्री सिस्टम हो, या freedom and dignity of individual हो, ये सभी जो है आपके बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट बनते हैं। तो ये सभी बेसिक स्ट्रक्चर में ही काउंट किए जाएंगे, ध्यान रखिएगा। तो हमारे यहाँ पे आंसर हो जाएगा सी। इसके अलावा और कौन-कौन सी चीजें जो है बेसिक स्ट्रक्चर को फॉर्म करती हैं वो आप यहाँ देख सकते हैं, चाहे वो रूल ऑफ लॉ हो, पार्लियामेंट्री सिस्टम हो, फ्रीडम एंड डिग्निटी, ये हम कर चुके हैं। Harmony and balance between fundamental rights and DPSPs, इसको भी आप बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट मानते हैं। प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी हो, फ्री एंड फेयर इलेक्शन, ये सभी आपके बेसिक स्ट्रक्चर के पार्ट आते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 को डिस्कस करते हैं, जो कि है which of the following is known as fundamental right case. तो किसको फंडामेंटल राइट केस के नाम से भी जाना जाता है? क्या केशवानंद भारती केस है वो, क्या मिनर्वा मिल केस है, शंकरी प्रसाद केस है, या गोलकनाथ केस है? सोचिए, इजी क्वेश्चन है काफी। चलिए, केशवानंद भारती केस को फंडामेंटल राइट केस कहते हैं, क्यों कहते हैं ये आप मुझे बताएंगे, क्योंकि इससे आपको हमेशा याद रहेगा। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि केशवानंद भारती केस को ही फंडामेंटल राइट केस क्यों कहते हैं। इसको अगर आपको नहीं भी पता है गूगल पे सर्च करिए, फिर टाइप करके लिखिए, हमेशा आपको ये चीज याद रहेगी। मैं आपको बता दूंगा तो बाकी सारे फैक्ट्स के साथ ये फैक्ट मिल जाए कहीं और आपको लॉन्ग टर्म के लिए याद ना रहे, लेकिन आप खुद सर्च करके इसे लिखेंगे तो डेफिनेटली आपकी मेमोरी में लंबे टाइम तक ये रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। चलिए, तो हमारे यहाँ part 2 system of government जो है वो स्टार्ट हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। India follows parliamentary form of government which is true concerning this. तो इसमें से कौन सी चीज जो है वो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो हम फॉलो करते हैं उसको लेकर सही है। Article 74 and 75 deal with the parliamentary system at the centre. Article 74 और 75 जो है वो पार्लियामेंट्री सिस्टम जो हम सेंटर में फॉलो करते हैं यूनियन में, उससे रिलेट करता है। आर्टिकल 163 एंड 164 ये किससे डील करता है? ये पार्लियामेंट्री सिस्टम स्टेट्स में जो फॉलो करे जाते हैं उससे डील करता है। Parliamentary system of government is the one in which legislatures are responsible to the executive. इसमें पार्लियामेंट्री सिस्टम में क्या होता है, जो लेजिस्लेचर्स होते हैं वो एग्जीक्यूटिव के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। सोचिए क्या आंसर हो सकता है, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, जहां पे आर्टिकल की बात आती है, आर्टिकल 74, 75 जो है वो यूनियन से कंसर्निंग करते हैं। पार्लियामेंट्री सिस्टम जो हम यूनियन में फॉलो करते हैं उसी तरीके से आर्टिकल 163, 164 स्टेट्स में जो सिस्टम फॉलो करते हैं उससे रिलेट करते हैं। तो पहली दो स्टेटमेंट तो हो गई आपकी ठीक। अब बात करते हैं कि क्या पार्लियामेंट्री सिस्टम में लेजिस्लेचर्स एग्जीक्यूटिव के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो this is wrong because it is just the other way around. Executive जो होते हैं वो लाइबल होते हैं, वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, लेजिस्लेचर्स के लिए। तो ध्यान रखिएगा, पहली दो स्टेटमेंट ठीक होने की वजह से आंसर हमारा हो जाएगा बी। कुछ और चीजें देख लेते हैं। ये मैंने आपको बताई दिया कि executive they are responsible to legislatures, not the other way around. Presidential system भी होता है, उससे आप पार्लियामेंट्री सिस्टम को कंपेयर कर सकते हैं। वहां पे एग्जीक्यूटिव जो होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं और कॉन्स्टिट्यूशनली इंडिपेंडेंट होते हैं। तो यहाँ पे जो डिफरेंस है प्रेसिडेंशियल और पार्लियामेंट्री सिस्टम का वो भी आपको ध्यान में रखना है। पार्लियामेंट्री सिस्टम जो हम फॉलो करते हैं वहां पर एग्जीक्यूटिव रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, टुवर्ड्स लेजिस्लेचर्स, लेकिन प्रेसिडेंशियल सिस्टम में ऐसा नहीं फॉलो किया जाता। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 के ऊपर, जो कि again parliamentary form of government के बारे में पूछ रहा है और पूछा है which of the following terminology हम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के लिए यूज करते हैं। तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को एक तरीके से ये पूछा जा रहा है किस और नाम से जाना जाता है। क्या इसे कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहते हैं? What about responsible government? क्या इसे वेस्टमिंस्टर मॉडल ऑफ गवर्नमेंट भी कहा जाता है? सोचिए कि किन और नामों से पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को जाना जाता है। इसको ध्यान रखिएगा कि वेरियस जो टर्मिनोलॉजीज है वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के लिए भी यूज करी जाती है, तो बिल्कुल ध्यान से दोनों का डिफ्रेंसिएशन आपको पता होना चाहिए। चलिए तो मैं आपको बताऊं पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है ये वेरियस कंट्रीज में फॉलो किया जाता है, जैसे ब्रिटेन हो गया, जापान हो गया, इवन कनाडा के अंदर भी यूज किया जाता है और इंडिया में तो है ही। तो यहाँ पे इसे कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट भी कहा जाता है, तो बिल्कुल ठीक है, पहली जो आपके यहाँ पे ऑप्शन है। रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट भी कहा जाता है। देखिए रिस्पॉन्सिबल क्यों कहा जाता है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि इसमें एग्जीक्यूटिव जो होते हैं वो लेजिस्लेचर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, लेकिन प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। तो वहां पर ये जो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर का रिलेशन है, क्योंकि प्रेसिडेंशियल फॉर्म में नहीं फॉलो किया जाता इसलिए रिस्पॉन्सिबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट उनको नहीं कहा जाता। तो रिस्पॉन्सिबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट किसको कहा जाता है? पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को, क्योंकि एग्जीक्यूटिव्स लाइबल होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं, अकाउंटेबल होते हैं लेजिस्लेचर्स के towards. Westminster model of government भी इसे कहा जाता है, बिल्कुल ठीक है। तो तीनों स्टेटमेंट ठीक हुई, आंसर हो जाएगा ए। वेस्टमिंस्टर मॉडल क्यों कहा जाता है वो मैं एक बार आपको बता देता हूँ। इसे वेस्टमिंस्टर मॉडल कहने का रीजन यही है क्योंकि जहां पे फर्स्ट टाइम ब्रिटिश पार्लियामेंट को यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था और इस मॉडल को यूज किया गया था, उस लोकेशन का नाम जो था वो वेस्टमिंस्टर था। यहाँ पे इसी वजह से इसका नाम भी वेस्टमिंस्टर मॉडल रखा गया। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, question number 7। Question number 7 is talking about presidential form of government. तो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को और किस नाम से जाना जाता है? अब तो क्योंकि आपने प्रेसिडेंशियल फॉर्म से पहले अपने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देख लिया, तो अब आपको पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाएगा, केक वॉक होगा आपके लिए आंसर करना। ध्यान से पढ़िएगा कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को और किस नाम से जाना जाता है। क्या इसे रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट कहते हैं? हो सकता है। नॉन पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट कहते हैं? हो सकता है। फिक्स्ड एग्जीक्यूटिव गवर्नमेंट कहते हैं? ये भी हो सकता है। सोचिए क्या आंसर होगा इसका। चलिए देखिए, क्योंकि प्रेसिडेंशियल है तो नॉन पार्लियामेंट्री तो अपने आप हो गई, तो सेकंड तो बिल्कुल ठीक हो गया। फिक्स्ड एग्जीक्यूटिव भी इसे कहते हैं, क्यों कहते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, तो ये थर्ड भी ठीक है। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया था कि this is not the responsible form of government, क्योंकि वो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है, क्योंकि यहाँ पर आपके एग्जीक्यूटिव्स लेजिस्लेचर्स के लिए लाइबल नहीं होते हैं, रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं, इसलिए इसे non responsible type of government कहा जाता है, रिस्पॉन्सिबल नहीं कहा जाता। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा D, second and third statement they are correct.
इस मॉडल को यूज कहाँ कहाँ किया जाता है वो भी देख लीजिए। यूएसए के अंदर, ब्राजील, रशिया, श्रीलंका, इन कंट्रीज के अंदर प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को यूज किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 के ऊपर। Which of the following feature और features is are available in parliamentary government in India? तो इसमें से कौन कौन से फीचर्स जो हैं वो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में इंडिया के अंदर यूज करे जाते हैं। नॉमिनल एंड रियल एग्जीक्यूटिव्स हो सकता है, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ये भी हो सकता है, पॉलिटिकल होमोजेनिटी ये भी हो सकता है, डबल मेंबरशिप ये भी हो सकता है, सीक्रेसी ये भी हो सकता है। सोचिए क्या आंसर होगा। चलिए आई होप आपने सोच लिया होगा, तो मैं आपको बताऊं आंसर यहाँ पे सी है, क्योंकि ये सभी चीजें जो हैं वो हमारे पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट के अंदर यूज करी जाती है। किस तरीके से, देखिए नॉमिनल हेड होते हैं, रियल एग्जीक्यूटिव भी होती हैं। रियल एग्जीक्यूटिव कौन है यहाँ पे, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है रियल एग्जीक्यूटिव है। नॉमिनल हेड कौन है यहाँ पे, प्रेसिडेंट हमारे नॉमिनल हेड है। तो इस वजह से ये सिस्टम हम, ये कैरेक्टरिस्टिक जो है हमारे सिस्टम के अंदर है। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों है, क्योंकि यहाँ पे हमने, आपने एक फ्रेज जरूर पढ़ी होगी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए, दैट जो आपके यहाँ पे मिनिस्टर्स होते हैं दे और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होते हैं they sink together and they swim together, मतलब वो डूबते हैं तो साथ में ही डूबते हैं, और जब तक तैर रहे होते हैं, मतलब जब तक पावर में होते हैं तो साथ में पावर में होते हैं। तो ये इसी वजह से इसे कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी कहा जाता है। पॉलिटिकल होमोजेनिटी बिकॉज लार्जली यहाँ पे आपकी जो पार्टी इन पावर होती है उसके पास नंबर ज्यादा होता है। देन डबल मेंबरशिप क्यों कहा गया, डबल मेंबरशिप बिकॉज यहाँ पे जो आपके लेजिस्लेचर्स होते हैं उनमें से कुछ लोग मिनिस्टर्स भी होते हैं, तो ये भी ठीक है। सीक्रेसी, ओथ ऑफ सीक्रेसी लेकर ही सभी लोग वहां पर हाउस के अंदर बैठते हैं। तो ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स जो है हमारी पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट के अंदर है। इसके अलावा कुछ और फीचर्स भी हैं, जैसे मेजोरिटी पार्टी रूल होता है, leadership of the prime minister होती है, जो कि आपके यहाँ पे रियल एग्जीक्यूटिव होते हैं, नॉमिनल हेड नहीं होते हैं। तो ध्यान रखिएगा इसके बारे में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पार्लियामेंट्री सिस्टम की मेरिट के बारे में पूछा गया। यहाँ पे डुअल एग्जीक्यूटिव्स प्रेसिडेंशियल सिस्टम की मेरिट होती है, हो सकता है। Fusion of power parliamentary system की मेरिट होती है। अनस्टेबल गवर्नमेंट प्रेसिडेंशियल सिस्टम में पाया जाता है। Government by experts presidential system में पाया जाता है। आपको मैच द फॉलोइंग करना है क्योंकि यहाँ पे पेयर्स दिए गए हैं डिफरेंट, तो सोचिए क्या हो सकता है इसका आंसर। चलिए, तो जो डुअल एग्जीक्यूटिव्स है मैंने आपको बताया था कि मल्टीपल मेंबरशिप जो होती है वो यहाँ पर नहीं होती है प्रेसिडेंशियल में, वो होती है आपकी पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। तो पहली तो हो गई इनकरेक्ट। अब बात करते हैं अनस्टेबल गवर्नमेंट। प्रेसिडेंशियल सिस्टम की जो गवर्नमेंट होती है उसको अनस्टेबल नहीं कहा जाता, rather the that is the stable government. जो हमारी parliament system of the government होती है उसको यहाँ पर अनस्टेबल कहा जाता है, बिकॉज काफी सारी चीजें होती हैं जैसे गवर्नमेंट को हटाया जा सकता है, नो कॉन्फिडेंस मोशन होता है और वेरियस अदर मेजर्स होते हैं अपोजिशन के पास जिससे वो करंट पार्टी को हटा सकती है। अब बात करें फ्यूजन ऑफ पावर। यहाँ फ्यूजन ऑफ पावर में पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, क्योंकि सेपरेशन ऑफ पावर जो होता है वो प्रैक्टिस किया जाता है प्रेसिडेंशियल फॉर्म के अंदर, जिसमें आपके लेजिस्लेचर्स, एग्जीक्यूटिव्स, जुडिशरी बिल्कुल अलग अलग होते हैं, वाटर टाइट कंपार्टमेंटलाइजेशन होता है। लेकिन हमारे पार्लियामेंट्री सिस्टम में ऐसा नहीं होता है, हम सेपरेशन ऑफ पावर को फॉलो तो करते हैं लेकिन स्ट्रिक्ट सेंस में नहीं करते हैं। तो जो फ्यूजन ऑफ पावर है ना वो यहाँ पे देखा जाता है। फ्यूजन आप इस तरीके से भी कह सकते हैं क्योंकि लेजिस्लेचर्स और एग्जीक्यूटिव्स इनकी इंटरमिंगलिंग रहती है। कुछ ऐसे लोग रहते हैं जो लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव दोनों ही होते हैं, तो इंटरमिंगलिंग ऑफ पावर होने की वजह से आप फ्यूजन ऑफ पावर इसको कह सकते हैं। गवर्नमेंट बाय एक्सपर्ट्स हमारे पार्लियामेंट्री सिस्टम में नहीं होता है, बिकॉज जो यहाँ पे हमारे एमपीज होते हैं और साथ में अगर हम, अ, स्टेट लेवल की बात करें एमएलएज होते हैं, they are not expert in their fields, ठीक है। देन गवर्नमेंट बाय एक्सपर्ट्स जो है वो प्रेसिडेंशियल सिस्टम में होता है। रीजन ये होता है जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं उनके पास अपनी कैबिनेट को चूज करने की जो अपॉर्चुनिटी होती है, जो स्कोप होता है, वह काफ़ी कम होता है। लेकिन अगर हम प्रेसिडेंशियल सिस्टम की बात करें, जो प्रेसिडेंट होता है उसके पास अपनी जो कैबिनेट होती है उसको चूज करने की जो स्कोप होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। ये मोर लाइक कॉर्पोरेट वर्ल्ड की तरह काम करता है। चाहे जैसे कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर आप अपनी टीम को खुद चुनते हैं, उसी तरीके से प्रेसिडेंट जो है वो लोगों से नहीं पूछता है, पब्लिक के पास नहीं जाता है कि बताइए कि किसको आप चूज करते हैं उसी को मैं अपनी कैबिनेट में रखूंगा। रादर वो अपने आप इसको चूज करता है और लेजिस्लेचर से उसका अप्रूवल करा लेता है। तो जो यहाँ पे प्रोसेस फॉलो किया जाता है वो काफ़ी ईजी होता है। तो अपनी पसंद के लोग, अपनी एरिया के एक्सपर्ट जो होते हैं वो चुने जाते हैं और प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में आते हैं। इसी वजह से जो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है वो गवर्नमेंट बाय एक्सपर्ट्स कहलाती है, और इसी तरीके से पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो होती है वो गवर्नमेंट बाय एमेचर्स कहलाती है। तो इसको भी ध्यान रखिएगा। अब इसके बारे में कुछ और डिफरेंसेस है वो देख लीजिए। जैसे डुअल एग्जीक्यूटिव्स किसके अंदर है, ये आपका पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है और ये आपका प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। इसको देख लीजिएगा। डुअल एग्जीक्यूटिव्स होते हैं पार्लियामेंट पे, जो मैंने आपको बताई दी है। यहाँ पे सिंगल एग्जीक्यूटिव होते हैं, मेजोरिटी पार्टी रूल होता है पार्लियामेंट के अंदर, और यहाँ प्रेसिडेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में president and legislatures they are elected separately for a fixed term. Political homogeneity देखी जाती है, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी हम डिस्कस कर चुके हैं, डबल मेंबरशिप कर चुके हैं, leadership prime minister, dissolution of lower house हो सकते हैं, फ्यूजन ऑफ पावर होती है। इसके जस्ट अपोजिट नॉन रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। Political homogeneity may not exist, single membership होती है, डोमिनेशन होती है प्रेसिडेंट की इसके अंदर, लोअर हाउस को डिसोल्व नहीं किया जा सकता और पावर सेपरेशन बिल्कुल वाटर टाइट रहता है। आप इसमें जो मेरिट्स और डीमेरिट्स हैं दोनों सिस्टम की वो भी देख सकते हैं। चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, जो कि पूछ रहा है which of the following distinction exist between India and British model. क्योंकि दोनों ही वेस्टमिंस्टर मॉडल को, दोनों ही पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को यूज कर रहे हैं, तो दोनों के अंदर कोई डिफरेंस भी तो होंगे। ऐसा नहीं है कि हमने बिल्कुल एज इट इज उनको एप किया, उनको कॉपी किया। देयर आर सर्टेन डिफरेंसेस, वो देख लेते हैं कौन कौन से। पहला है parliament is supreme in British system. तो ब्रिटिश सिस्टम के अंदर जो पार्लियामेंट है वो सुप्रीम है, हो सकती है। In Britain the prime minister should be a member of the lower house, house of commons of the parliament. तो जो ब्रिटेन के अंदर है जो प्राइम मिनिस्टर है वो लोअर हाउस से ही होना चाहिए, ये भी हो सकता है। Shadow cabinet is a unique institution of the Indian cabinet system. हमारे इंडियन कैबिनेट सिस्टम के अंदर एक यूनिक फीचर है जो ब्रिटेन के सिस्टम में नहीं है, that is what we call shadow cabinet. ये हो सकता है, सोचिए। चलिए देखिए, अगर ब्रिटिश सिस्टम की बात करिए तो यस, पार्लियामेंट जो है उनके लिए बिल्कुल सुप्रीम है, लेकिन हमारे लिए क्या सुप्रीम है? हमारे जो पार्लियामेंट सिस्टम है उसमें कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है, ठीक है। हमारे यहाँ पे पार्लियामेंट सुप्रीम नहीं है, पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से ही चलती है, लेकिन ब्रिटेन के अंदर ब्रिटिशर्स के लिए पार्लियामेंट सुप्रीम है। तो पहली स्टेटमेंट करेक्ट हो गई। ब्रिटेन के जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो लोअर हाउस से आने चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर है वो लोअर और अपर हाउस दोनों में से आ सकते हैं, किसी में से भी उनका सिलेक्शन किया जा सकता है अगर वो कहीं पे भी इलेक्ट होकर आते हैं। अब आप मुझे बताएंगे कॉमेंट सेक्शन के अंदर कि हमारे ऐसे कौन कौन से प्राइम मिनिस्टर हुए हैं जो कि अपर हाउस से हैं, लोअर हाउस से नहीं। लोअर हाउस से तो यहाँ पे हम दे ही रहे हैं, अपर हाउस से कौन कौन से इंडियन प्राइम मिनिस्टर चूज होकर आए हैं वो मुझे बताइएगा। शेडो कैबिनेट की बात करें तो शेडो कैबिनेट जो कॉन्सेप्ट है ये ब्रिटिश कॉन्सेप्ट है, ना कि इंडियन कॉन्सेप्ट। तो थर्ड स्टेटमेंट हमारी इनकरेक्ट हो जाती है, आंसर हो जाएगा आपका B, only first and second statement they are correct, third is wrong.
एक डिफरेंस और है हमारा, वो है प्रेसिडेंट। देखिए हमारे जो प्रेसिडेंट होते हैं वो इलेक्ट होके आते हैं और यहाँ पे ही इज़ द और she is the head of the state. और वहाँ पे हेड ऑफ द स्टेट कौन होते हैं? वहाँ पे जो हेड ऑफ द स्टेट होते हैं वो किंग और क्वीन होते हैं, जो कि एक हेरिडिटरी पोजीशन है, वो इलेक्ट होके नहीं आते, वो अपनी हेरिडिटरी के बेसिस पर उस पोजीशन को होल्ड करते हैं। So these were the basic difference जो कि पार्लियामेंट सिस्टम ऑफ ब्रिटिशर्स और या पार्लियामेंट सिस्टम ऑफ इंडियंस आप देख सकते हैं। The first question is about कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। करेक्ट इनकरेक्ट बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा। पहली स्टेटमेंट कहती है in a unitary government regional government derives power from the national government. जहां यूनिटरी गवर्नमेंट होती है वहां पर रीजनल गवर्नमेंट अपनी पावर कहां से डिराइव करती है? नेशनल गवर्नमेंट से करती है, हो सकता है। Second, in a federation government powers are divided between national government and the regional government by the constitution. अगर कोई फेडरल गवर्नमेंट होती है तो वहां पर पावर कॉन्स्टिट्यूशन नेशनल और फेडरेशन के बीच में, that is states के बीच में, रीजनल गवर्नमेंट्स के बीच में डिवाइड कर देता है। Indian federal system is based on UK model. जो हमारा फेडरल सिस्टम है वो यूके मॉडल पर बेस करता है। तीन स्टेटमेंट है, वन बाय वन रीड करिए, सोचिए क्या इसका आंसर हो सकता है, फिर हम डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए होता क्या है, एक यूनिटरी गवर्नमेंट होती है, एक फेडरल गवर्नमेंट होती है। यूनिटरी गवर्नमेंट में बेसिकली आपकी एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट होगी जिसे आप नेशनल गवर्नमेंट कह रहे हैं, और स्टेट गवर्नमेंट होगी जिसे आप रीजनल गवर्नमेंट कह रहे हैं। जो ज़्यादातर पावर होती है वो नेशनल गवर्नमेंट के पास ही होती है, और रीजनल गवर्नमेंट को भी जो पावर दी जाती है वो नेशनल गवर्नमेंट ही देती है। तो रीजनल गवर्नमेंट अपनी पावर कहाँ से डिराइव करता है? नेशनल गवर्नमेंट से। तो पहली स्टेटमेंट जो आपकी है वो ठीक हो जाती है। लेकिन फेडरल स्ट्रक्चर के अंदर क्या होता है? देखिए फेडरल स्ट्रक्चर के अंदर ये जो पावर है ऑलरेडी डिवाइड होती है किसके द्वारा? कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा। कॉन्स्टिट्यूशन बताता है, ये जैसे फेडरल गवर्नमेंट का कॉन्स्टिट्यूशन है वो बताएगा कि नेशनल गवर्नमेंट के पास इन तीन चीज़ों को लेके पावर है, और जो आपकी रीजनल या फिर स्टेट्स हैं उनके पास इन दो चीज़ों को लेके पावर है या इन चार चीज़ों को लेके पावर है। तो ये कौन बताता है? कॉन्स्टिट्यूशन बताता है। तो हमारी दूसरी स्टेटमेंट भी करेक्ट हो जाती है। अब बात करते हैं इंडियन फेडरल सिस्टम की। इंडियन फेडरल सिस्टम जो है वो बेस्ड करता है कैनेडियन मॉडल पे, यूके मॉडल पे नहीं करता है। तो तीसरी स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाएगी। कनाडा के अंदर जो है, जो बेसिकली इंक्लिनेशन है, ज़्यादा जो एक तरीके से वेटेज दी गई है वो यूनियन को दी गई है। हमारे यहाँ पर भी आप देखेंगे तो यूनियन को ज़्यादा वेटेज दी गई है कंपेयर टू स्टेट्स। तो हमारा जो मॉडल बेस करता है, हमारा जो फेडरल मॉडल बेस करता है वो कैनेडियन मॉडल पर बेस करता है, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो ज़्यादा वेटेज दी गई है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को दी गई है, कम वेटेज हमारे यहाँ पर स्टेट्स गवर्नमेंट को दी गई है। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा यहाँ पे बी हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछ रहा है कि किस कंट्री के अंदर किस तरीके का मॉडल फॉलो किया जाता है। चाइना के अंदर यूनिटरी मॉडल फॉलो किया जाता है, इटली के अंदर यूनिटरी, रशिया के अंदर यूनिटरी, अर्जेंटीना के अंदर फेडरल। सोचिए क्या होगा इसका आंसर, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन जो मैच द फॉलोइंग पेयर्स के बारे में पूछ लिए जाते हैं कि आपको बेसिक जानकारी होनी चाहिए, जो आपकी नेबरिंग कंट्रीज हैं या ऐसी कंट्रीज जो कि न्यूज़ में रहती है वहाँ पे किस तरीके का स्ट्रक्चर फॉलो किया जाता है। सोचिए। चलिए मैं आपको बताऊं कि चाइना के अंदर यूनिटरी मॉडल फॉलो किया जाता है, बिल्कुल सही है। इटली के अंदर भी यूनिटरी मॉडल फॉलो किया जाता है और अर्जेंटीना के अंदर फेडरल मॉडल फॉलो किया जाता है। रशिया के अंदर यूनिटरी नहीं है, रशिया के अंदर भी फेडरल फॉलो किया जाता है। मैंने आपको पीछे भी बताया था कि वहाँ पे क्या कहा जाता है उनको, जो रीजन्स होते हैं, रिपब्लिक्स।
ठीक है, तो रशिया फेडरल ध्यान रखिएगा। कुछ और कंट्रीज में आपको बता दूं जहां पर यूनिटरी मॉडल को ही फॉलो किया जाता है, जैसे ब्रिटेन हो गई, फ्रांस, इवन जापान के अंदर भी, इटली मैंने आपको बता दिया, बेल्जियम भी आपको बता दिया, और जबकि ये जो नॉर्डिक कंट्रीज हैं, नॉर्वे हो गई, स्वीडन हो गई, यहाँ पर भी यूनिटरी मॉडल फॉलो किया जाता है। अब बात करते हैं फेडरल मॉडल की। देखिए यूनाइटेड स्टेट्स तो वैसे ही फेमस है फेडरल मॉडल को फॉलो करने के लिए, इसके अलावा स्विट्जरलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, रशिया हमने पढ़ लिया यहाँ पे, ब्राजील एंड अर्जेंटीना, यहाँ पर आपको फेडरल मॉडल देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर था वो डी था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा अगेन, क्योंकि फेडरल जो स्ट्रक्चर है हम उसी के चैप्टर को पढ़ रहे हैं यहाँ पे और ट्वेंटी लेक्चर को कंप्लीट कर रहे हैं, तो यहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट के बारे में ही पूछा गया कि इसमें से कौन कौन से फीचर्स फेडरल गवर्नमेंट के होते हैं। ठीक है, क्या डुअल गवर्नमेंट इसका एक फीचर होता है? What about unwritten constitution and bicameral legislature? इन तीनों में से कौन कौन सी चीज़ें हैं? तीनों ही हैं, इनमें से दो हैं, एक है। फेडरल फीचर्स कौन कौन से हैं फेडरल गवर्नमेंट के, सोचिए। चलिए आई होप आपने सोच लिया होगा। काफ़ी इजी क्वेश्चन है अगर आपको फेडरेशन का मतलब सही तरीके से समझ आता है, जो हमने पहली पहली स्लाइड के ऊपर पढ़ा था। तो यहाँ पे दोहरी सरकार होती है। दोहरी सरकार का मतलब यही है कि एक आपकी नेशनल गवर्नमेंट है, रीजनल गवर्नमेंट है, दोनों के पास अपनी अपनी पावर्स हैं, तो यहाँ पे डुअल गवर्नमेंट स्ट्रक्चर होता है। पहली स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि इसमें एक कॉन्स्टिट्यूशन होता है, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, जो कि पावर डिवाइड करता है नेशनल गवर्नमेंट और रीजनल गवर्नमेंट के बीच में। अगर अनरिटन होगा तो आप पावर कैसे डिवाइड करोगे, दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट रहेगा नेशनल और रीजनल गवर्नमेंट के बीच में। क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन रिटन होता है, ये चीज़ भी रिटन होती है कि नेशनल गवर्नमेंट इन तीन चीज़ों पर काम करेगी, इन तीन चीज़ों को लेकर इसके पास पावर है, और रीजनल के पास इन चार चीज़ों को लेकर पावर है या इन दो चीज़ों को लेकर पावर है। तो कॉन्स्टिट्यूशन का रिटर्न होना जरूरी है। This is one of the features of federal government. तो सेकंड आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। बाईकैमरल लेजिस्लेचर होता है यहाँ पे, ऑफकोर्स बाईकैमरल लेजिस्लेचर क्यों होगा सोचिए, क्योंकि बाईकैमरल लेजिस्लेचर के अंदर ही रिप्रेजेंटेशन मिलती है स्टेट्स को, और आपको पता है फेडरल गवर्नमेंट में जो स्टेट्स हैं उनको वेटेज ज़्यादा दी जाती है, इसलिए बाईकैमरल लेजिस्लेचर का होना जरूरी है। अगर आप देखिए इंडियन स्ट्रक्चर में देखें, इंडियन स्ट्रक्चर में बाईकैमरल लेजिस्लेचर राज्यसभा लोकसभा तो है, लेकिन क्या स्टेट्स के अंदर ऐसा है? स्टेट्स के अंदर ऐसा नहीं है, उनके लिए ऑप्शनल है ये बनाना। तो यहाँ पे जो आंसर हमारा होगा वो होगा बी, क्योंकि पहला और तीसरा जो यहाँ पे स्टेटमेंट है, ऑप्शन है, वो करेक्ट है। अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होता है इसका, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होता है। यहाँ पे भी मैंने आपको ये दिखा दिया। इसके अलावा कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। एक और फीचर होता है इसका जिसको हम कहते हैं division of power. Division of power क्यों होती है? क्योंकि नेशनल गवर्नमेंट और रीजनल गवर्नमेंट के बीच में डिवीजन होना काफ़ी ज़रूरी है। इसके अंदर सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन भी होती है, क्योंकि जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन होता है वही सुप्रीम होता है और वही पावर को डिवाइड करता है सेंटर और स्टेट के बीच में। ठीक है, इसके अलावा एक रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन होता है। रिजिड होने का रीज़न भी क्यों? रिजिड होने का रीज़न यही है, अगर इसको आसानी से ही चेंज कर लिया जाए तो नेशनल गवर्नमेंट जो है वो सारी पावर जो है रीजनल गवर्नमेंट से फॉरफिट कर लेगी, जो हम नहीं चाहते हैं। फेडरल स्ट्रक्चर के अंदर दोनों की अपनी अपनी लाइन होती है, नेशनल गवर्नमेंट के पास अपनी पावर्स होती हैं और रीजनल गवर्नमेंट के पास अपनी पावर होती है। अगर कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करना आसान होता तो नेशनल गवर्नमेंट सारी की सारी पावर्स अपने पास ले लेती। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हैं जिसके बिना पे फेडरल फीचर, फेडरल स्ट्रक्चर जो है वो काम करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि यूनिटरी गवर्नमेंट के बारे में है। बिकॉज हम फेडरल पढ़ रहे हैं, यूनिटरी भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, दोनों के बीच का कंपेरिजन भी इंपॉर्टेंट है। तो कैरेक्टरिस्टिक्स पूछी गई है यूनिटरी गवर्नमेंट की। पहला है कॉन्स्टिट्यूशन में बी रिटर्न, कॉन्स्टिट्यूशन रिटर्न हो सकता है इसमें। No division of power, power का डिवीजन नहीं होता है इसके अंदर। Constitution must be supreme, constitution जो है वो सुप्रीम होना चाहिए। सोचिए क्या आंसर होगा। चलिए, कॉन्स्टिट्यूशन मे बी रिटर्न, देखिए इसमें कॉन्स्टिट्यूशन लिखा है मे बी रिटर्न, मतलब रिटर्न हो सकता है, रिटर्न हो भी सकता है और इसका ये मतलब है रिटर्न नहीं भी हो सकता। तो पहली स्टेटमेंट ठीक है। क्यों ठीक है वो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि ऐसी कंट्रीज है जो कि यूनिटरी स्ट्रक्चर को फॉलो करती है, वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन रिटर्न है। ठीक है, जैसे कि इंडिया, हम यूनिटरी स्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन रिटर्न है, रिटर्न है ना, ठीक है। अब ऐसी कंट्री जो कि यूनिटरी स्ट्रक्चर को फॉलो करती है जैसे कि ब्रिटेन, लेकिन उनका कॉन्स्टिट्यूशन रिटर्न नहीं है, तो अगेन यूनिटरी स्ट्रक्चर तो वो भी फॉलो कर रही है, तो कॉन्स्टिट्यूशन का लिखा जाना या ना लिखा जाना डिपेंड करता है कंट्री टू कंट्री। तो पहले यहाँ पे जो ऑप्शन है वो ठीक है। नो डिवीजन ऑफ पावर, देखिए पावर का डिवीजन नहीं होता, मैंने आपको पहले ही बताया था, नेशनल गवर्नमेंट होती है, रीजनल गवर्नमेंट होती है, और जो रीजनल गवर्नमेंट्स होती है वो अपनी पावर डिवाइड करती है नेशनल गवर्नमेंट से। तो रीजनल गवर्नमेंट को या स्टेट गवर्नमेंट्स को अलग से कोई पावर नहीं दी गई है, वो पावर नेशनल गवर्नमेंट से डिराइव कर रही है। तो सेकंड जो यहाँ पे नो डिवीजन ऑफ पावर, ये हमारा ठीक है। अब बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन मस्ट बी सुप्रीम। देखिए कॉन्स्टिट्यूशन मस्ट नहीं आएगा यहाँ पे, कॉन्स्टिट्यूशन मे बी सुप्रीम, क्योंकि ऐसी जगह है जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम माना जाता है और ऐसी भी कंट्रीज है जो यूनिटरी स्ट्रक्चर को फॉलो करती है, वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम नहीं है। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊँ, क्या आप कहेंगे कि इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है? बिल्कुल, इंडिया के केस में इंडिया एक यूनिटरी गवर्नमेंट है और हमारे यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है। लेकिन अगर हम ब्रिटेन की बात करें, ब्रिटेन के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम नहीं है, वहाँ पे उनकी पार्लियामेंट सुप्रीम है, इवन दो वो भी यूनिटरी स्ट्रक्चर को फॉलो करती हैं। तो ध्यान रखिएगा, कॉन्स्टिट्यूशन मस्ट बी सुप्रीम गलत हो जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशन मे बी सुप्रीम आएगा यहाँ पे, आंसर हो जाएगा ए। एक बार कुछ फीचर्स देख लीजिए। सिंगल गवर्नमेंट होती है यूनिटरी गवर्नमेंट के अंदर, जैसे डुअल गवर्नमेंट होती है, कहाँ पर डुअल गवर्नमेंट होती है आपकी फेडरेशन स्ट्रक्चर के अंदर, फेडरल स्ट्रक्चर के अंदर। यहाँ पे सिंगल गवर्नमेंट है, एक आपकी नेशनल गवर्नमेंट है, which may create regional government, जो कि रीजनल गवर्नमेंट को चाहे तो क्रिएट कर लें। Then constitution may be written, written हो सकता है जैसे फ्रांस के केस में है, इंडिया के केस में कॉन्स्टिट्यूशन को रिटर्न किया गया है। अनरिटन हो सकता है जैसे ब्रिटेन के केस में है। नो डिवीजन ऑफ पावर मैंने आपको बता ही दिया था, सारी पावर्स किसके पास रहती है, नेशनल गवर्नमेंट के पास रहती है, और नेशनल गवर्नमेंट से ही आपकी जो रीजनल गवर्नमेंट्स होती है वो पावर को डिराइव करती हैं। Constitution may be supreme, constitution supreme हो सकता है जैसे जापान के केस में, और may not be supreme Britain के केस में। तो कॉन्स्टिट्यूशन मे बी सुप्रीम जैसे जापान के केस में, इंडिया के केस में भी कॉन्स्टिट्यूशन को सुप्रीम माना जाता है, लेकिन मे नॉट बी सुप्रीम जैसे कि ब्रिटेन के केस में, क्योंकि यहाँ पे पार्लियामेंट को सुप्रीम माना जाता है। Then constitution may be rigid, जैसे फ्रांस के केस में कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो रिजिड है, फ्लेक्सिबल भी हो सकता है ब्रिटेन के केस में। तो आप देख रहे हैं यूनिटरी गवर्नमेंट जो है काफ़ी फ्लेक्सिबल है, वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन कुछ ऐसी कंट्रीज हैं जो सुप्रीम मानते हैं, कुछ नहीं मानती हैं, कॉन्स्टिट्यूशन किसी कंट्री का रिजिड है, किसी का नहीं है, तो ये यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी है। जुडिशरी मे बी इंडिपेंडेंट और मे नॉट बी इंडिपेंडेंट, ये भी एक फीचर है यूनिटरी गवर्नमेंट का। साथ में लेजिस्लेचर मे बी बाइकैमरल, जैसे कि ब्रिटेन के अंदर बाइकैमरल है, या फिर जैसे यूनिकैमरल जैसे कि चाइना के अंदर है। तो यहाँ पर भी जो आपकी यूनिटरी गवर्नमेंट है वो एक फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती है, आप चाहें तो अपना बाइकैमरल सिस्टम एस्टैब्लिश करें या फिर यूनिकैमरल करें। लेकिन जब हमने फेडरेशन या फेडरल स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा था तो वहां पर बाइकैमरल की बात करी गई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव के ऊपर।
जो कि पूछ रहा है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। अगेन फेडरेशन के ऊपर तीन स्टेटमेंट दी गई है। पहली कहती है federation can be formed by way of integration और बाय वे ऑफ डिसइंटीग्रेशन। जो फेडरल स्ट्रक्चर है या फेडरेशन है किसी भी जगह को फेडरेशन बनाने के लिए या हम इंटीग्रेशन का स्ट्रक्चर यूज करते हैं या डिसइंटीग्रेशन का। क्या मतलब है देखेंगे इसको। A big unitary state is converted into federation by granting autonomy to the provinces to promote regional interest. एक बिग स्टेट को आप फेडरेशन में कन्वर्ट कर सकते हैं, कैसे? ऑटोनॉमी देकर हो सकता है। The US is the first and the oldest federation in the world. जो यूएस है वो पहला और सबसे पुराना फेडरेशन है। सोचिए क्या आंसर होगा। चलिए देखिए दो तरीके होते हैं फेडरेशन बनाने के, एक होता है इंटीग्रेशन स्ट्रक्चर, एक होता है डिसइंटीग्रेशन स्ट्रक्चर। और यहाँ पे जो नीचे आप पढ़ने वाले this is the disintegration structure. इसमें क्या है, एक बहुत बड़ी यूनिट है, यूनिटरी स्टेट है, वो अपनी पावर को छोटे छोटे स्टेट्स को दे रहा है, ठीक है, बेसिकली डिसेंट्रलाइज कर रहा है पावर को और उनको ऑटोनॉमी दे रहा है वेरियस स्टेट्स को। मान लीजिए ये regional power one, regional power two, regional power three, so on up to regional power seven और एट, ठीक है। तो यहाँ पे पावर जो है वो डिसेंट्रलाइज करी जा रही है, ऑटोनॉमी दी जा रही है वेरियस प्रोविंसेस को ताकि वो अपने रीजनल इंटरेस्ट के बारे में सोच सकें, ठीक है। तो यहाँ पे पहली और दूसरी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है। इसको इंटीग्रेशन तरीके से भी किया जा सकता है, डिसइंटीग्रेशन से भी किया जा सकता है। थर्ड आता है the US is the first and the oldest federation of the world. ये स्टेटमेंट भी ठीक है, यूएस सबसे पुराना फेडरेशन है और सबसे पहला फेडरेशन है दुनिया का। तो तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगी, हमारा आंसर हो जाएगा ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर, जो कि बात करता है इंडिया की। अब हम इंडिया पे आ जाते हैं। पहली स्टेटमेंट कहती है our constitution provides federal system of the government. हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फेडरल स्ट्रक्चर को प्रोवाइड करता है। Federal system ensures efficiency in the government. तो इसमें फेडरल सिस्टम जो होता है, फेडरेशन जो होता है, फेडरल स्ट्रक्चर जो होता है, वो गवर्नेंस के अंदर एफिशिएंसी को इन्फ्यूज करता है। Third, the term federation is nowhere mention in the constitution. जो टर्म है फेडरेशन ये कहीं पर भी मेंशन नहीं करी गई है पूरे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। सोचिए क्या आंसर होगा। चलिए देखिए मैं आपको बताऊं, फेडरल सिस्टम जो होता है वो आपको पहले तो एफिशिएंसी देता है, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है आप पावर को डिसेंट्रलाइज कर रहे हैं, हर स्टेट अपने आप को अपने तरीके से चलाए, उनको ऑटोनॉमी दे रहे हैं, तो इसलिए हर बार उनको यूनिटरी स्ट्रक्चर को, that is यहाँ पे रीजन जो है उनको यूनिटरी जो पावर है दैट इज़ रीजन को नेशनल पावर से पूछने की जरूरत नहीं है हर चीज़ के लिए, वो ऑटोनॉमी के तरीके से अपने आप को चला सकते हैं और एक ऑटोनॉमस वे में अपने आप को चला सकते हैं। तो रीजनल ऑटोनॉमी भी यहाँ पर रहती है। तो ये कुछ ऐसे फीचर्स हैं, आप देखें तो ऑटोनॉमी की वजह से ही एफिशिएंसी उनके पूरे कार्यप्रणाली में आ जाती है। तो अब पहली से यहाँ पे स्टेटमेंट को देखते हैं, our constitution provides federal system of the government, बिल्कुल ठीक है, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फेडरल सिस्टम की ही बात करता है। ऑल्दो हम ये कह सकते हैं कि हमारा टिंज जो है, हमारा इंक्लिनेशन जो है वो यूनिटरी की तरफ जाता है, लेकिन federal system of the government is what is said by the constitution. हमारे यहाँ पे जो फेडरल सिस्टम है उससे एफिशिएंसी इन द गवर्नेंस आती है, कहीं पर भी होगा फेडरल सिस्टम वो एफिशिएंसी को लेके आता है। द टर्म फेडरेशन जो है वो कहीं पर भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं करी गई है। तो यहाँ पे पहली जो दो स्टेटमेंट है वो ठीक है और तीसरी भी ठीक है, क्योंकि ये स्टेटमेंट भी यही कह रही है कि federation is nowhere mention in the constitution, बिल्कुल ठीक स्टेटमेंट है, आंसर हो जाएगा हमारा सी। तो यहाँ ध्यान रखिएगा कि हम फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नेंस को फॉलो करते हैं, फेडरेशन इवन दो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पर भी मेंशन नहीं किया गया है। फेडरल सिस्टम जो होता है एक तरीके से ऑटोनॉमी देता है स्टेट्स को और उसी वजह से उनकी कार्यप्रणाली के अंदर एफिशिएंसी आती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन के ऊपर,
जो कि इंडियन स्टेट के बारे में ही बात कर रहा है। पहली स्टेटमेंट कहती है Indian states have territorial integrity rights. Indian states जो हैं उनके पास टेरिटोरियल इंटेग्रिटी राइट्स हैं। Parliament can change the name of any state unilaterally. तो पार्लियामेंट चाहे तो अपने आप ही किसी भी स्टेट का नाम चेंज कर सकती है। Parliament can not change the boundary of any state unilaterally. तो पार्लियामेंट किसी भी स्टेट की बाउंड्री को यहाँ पर अपने आप से चेंज नहीं कर सकती है। सोचिए क्या आंसर होगा। चलिए तो अब बात करें इंडियन स्टेट्स के टेरिटोरियल इंटेग्रिटी राइट्स के, तो ये उनको नहीं दिए गए हैं क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये जो राइट्स होते हैं नेशनल गवर्नमेंट ने अपने पास रखे हुए हैं और कह सकते हैं यूनियन गवर्नमेंट ने अपने पास रखे हुए हैं। पार्लियामेंट चाहे तो यूनिलेटरली इसी राइट्स की वजह से, क्योंकि ये पावर की पूरी की पूरी नेशनल गवर्नमेंट के पास है, चाहे तो वो किसी भी स्टेट का नाम चेंज कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है, और चाहे तो वो किसी भी स्टेट की बाउंड्री चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ लिखा है parliament can not, parliament can, parliament चाहे तो किसी भी स्टेट की बाउंड्री को चेंज कर सकते हैं, किसी भी स्टेट को छोटा बड़ा कर सकती है, मर्ज कर सकती है, अलग कर सकती है, ये सब पावर पार्लियामेंट के पास है। तो जो टेरिटोरियल इंटेग्रिटी है वो स्टेट्स के पास नहीं है, वो किसके पास है? नेशनल गवर्नमेंट के पास। ध्यान रखिएगा, आंसर हमारा हो जाएगा ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट बात करता है कि इनमें से दोनों में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। पहली स्टेटमेंट कहती है the American system follows the principle of equal representation in upper house. जो अमेरिकन सिस्टम है वो अपर हाउस के अंदर इक्वल रिप्रेजेंटेशन के सिस्टम को फॉलो करता है। Indian system is based upon representation on the basis of population in upper house. तो अपर हाउस में हम लोग पॉपुलेशन के बेसिस को जिसके हिसाब से रिप्रेजेंटेशन किया जाता है उसको फॉलो करते हैं। सोचिए। चलिए देखिए दोनों ही स्टेटमेंट ठीक है। अभी हुआ क्या था, मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था जो हमने क्वेश्चंस डिस्कस किए थे कि टू फिफ्टियथ सेशन जो राज्यसभा का अभी रिसेंटली कंडक्ट किया गया था, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है इसी वजह से क्योंकि ये करंट में भी अपीयर हुआ था। तो इसमें राज्यसभा के मेंबर्स ने बात करी थी कि हमारे यहाँ पे पॉपुलेशन के बेस पे लोग आते हैं। जैसे आप देख रहे हैं यूपी की पॉपुलेशन ज़्यादा है तो यहाँ से रिप्रेजेंटेशन ज़्यादा होगा और अरुणाचल प्रदेश की जो रिप्रेजेंटेशन है वो कम होगी क्योंकि वहाँ पे पॉपुलेशन भी कम है। तो यहाँ पे जो मांग करी गई थी वो ये थी कि जस्ट लाइक यूएस, यूएस में क्या है, यूएस में पचास स्टेट्स हैं और हर जगह से दो लोगों की रिप्रेजेंटेशन है, मतलब सौ लोग अपर हाउस में बैठते हैं सेनेट के अंदर। यहाँ पे ऐसा नहीं है इंडिया के अंदर। इंडिया के अंदर यूपी से ज़्यादा लोग आएंगे, आंध्र, आंध्र प्रदेश से उससे कम आएंगे और असम में उससे भी कम आएंगे। तो स्टेट की पॉपुलेशन पे डिपेंड करता है कितने लोगों की रिप्रेजेंटेशन होगी। और यहाँ पे राज्यसभा में मांग यही करी गई थी कि हमें यूएस जैसा सिस्टम फॉलो करना चाहिए और इक्वल रिप्रेजेंटेशन को लेके आना चाहिए। बट एट प्रेजेंट हम जो फॉलो कर रहे हैं वो पॉपुलेशन वाला स्ट्रक्चर ही फॉलो कर रहे हैं। अमेरिका में जो है इक्वल रिप्रेजेंटेशन को फॉलो किया जाता है। आंसर हो जाएगा सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि इमरजेंसी के बारे में है। तीन स्टेटमेंट यहाँ पे दी गई हैं, दो स्टेटमेंट दी गई हैं रादर। पहली कहती है Indian constitution provides three types of emergency. तीन तरीके की इमरजेंसी हमारा सिस्टम प्रोवाइड करता है। अब federal structure is converted into unitary one through an amendment. इसके अंदर एक अमेंडमेंट करके फेडरल स्ट्रक्चर को यूनिटरी में कन्वर्ट किया जा सकता है जब इमरजेंसी होती है। सोचिए। चलिए देखिए तीन तरीके की इमरजेंसी होती है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कौन कौन से वो तीन तरीके हैं, कौन कौन सी तीन इमरजेंसीज हैं जो इंडिया में फॉलो करी जाती हैं। और मुझे आप चाहें तो ये भी बता सकते हैं कि कब कब उनको हमने इंप्लीमेंट किया है। फेडरल स्ट्रक्चर जो होता है यूनिटरी में कन्वर्ट हो जाता है ऑटोमेटिकली।
जब इमरजेंसी लगाई जाती है तो ऑटोमेटिकली आपका फेडरल स्ट्रक्चर यूनिटरी में कन्वर्ट हो जाता है, इसके लिए किसी अमेंडमेंट की जरूरत नहीं पड़ती। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा ए। सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है that becomes most powerful in such scenario, तो काफ़ी ज़्यादा पावर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आ जाती है। तो ए हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर है। आज के लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन हमारा है इंडियन स्ट्रक्चर के बारे में। तीन स्टेटमेंट दी गई हैं, वन बाय वन रीड करेंगे। पहली स्टेटमेंट कहती है इंडियन फॉलोज ड्यूअल पॉलिटी, तो हमारे यहाँ पे डुअल पॉलिटी फॉलो करी जाती है। India unlike Canada follows the system of single citizenship. हम जो है अनलाइक कनाडा, कनाडा में हो सकता है डुअल सिटीजनशिप फॉलो करी जाती है, हम सिंगल फॉलो करते हैं, हो सकता है। Australia and Switzerland have the dual citizenship system, तो ऑस्ट्रेलिया और स्विट्जरलैंड के अंदर डुअल सिटीजनशिप का सिस्टम इंप्लीमेंट किया जा चुका है। सोचिए क्या आंसर होगा इसका। चलिए देखिए, डुअल पॉलिटी हम फॉलो करते हैं, बिल्कुल आप जानते हैं ये दो तरीके की सरकारें होती है, नेशनल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, तो पहली स्टेटमेंट तो बिल्कुल करेक्ट हो जाती है हमारी। अब बात करिए सेकंड स्टेटमेंट की। देखिए latter part of the statement पढ़ते हैं, क्या हमारे यहाँ सिंगल सिटीजनशिप है? आपको पता ही है हमारे यहाँ स्टेट की कोई सिटीजनशिप नहीं होती। कोई ये नहीं कहता है कि मेरे को हरियाणा की सिटीजनशिप मिली हुई है, पंजाब की मिली हुई है, आंध्र प्रदेश की मिली हुई है, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश की मिली हुई है, असम की मिली हुई है, ऐसा कोई भी नहीं कहता है। सभी कहते हैं सिटीजनशिप, सिटीजन ऑफ इंडिया, ठीक है। तो यहाँ पे सिंगल सिटीजनशिप है, ये तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन कनाडा की तरह नहीं। तो इंडिया अनलाइक कनाडा नहीं, इंडिया लाइक कनाडा, क्योंकि कनाडा के अंदर भी हम सिंगल सिटीजनशिप को ही फॉलो करते हैं। तो इसलिए मैं कहता हूँ बिल्कुल एक एक शब्द को बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है, कहीं पर भी आपसे गलती करवाई जा सकती है जो हमें नहीं करनी है, क्योंकि अदरवाइज अगर आप ये सही रीड कर लेते हैं तो क्वेश्चन को आंसर करना काफ़ी आसान है। तो यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट जो है, तो India like Canada follows the system of single citizenship होता तो वो हमारी स्टेटमेंट ठीक होती, लेकिन यहाँ पे India unlike Canada follows the system of single citizenship, ये स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है। Australia and Switzerland have the dual citizenship status, तो ये बिल्कुल ठीक है, दोनों ही कंट्रीज के अंदर डुअल सिटीजनशिप सिस्टम को फॉलो किया जाता है। हमारा जो आंसर होगा वो होगा बी, पहली और तीसरी स्टेटमेंट ठीक है। वेरियस बुक्स अवेलेबल है, उसको आप चेकआउट कर सकते हैं वेबसाइट के ऊपर, और वेरियस प्लेलिस्ट अवेलेबल है जो कि आप यूट्यूब पे देख सकते हैं। कोई भी डाउट है टेलीग्राम पे मुझे अप्रोच कर सकते हैं। You can subscribe this channel, press the bell icon ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Thanks for watching, have a nice day.